हमारी संस्कृती, हमारे संस्कार, सदा रहे हमारे संस्कृत, भारत के महान ग्रंथों और काव्यों का संपोन संकलन, सब्सक्राइब करें, तिलक तेरी शरन में जो भी प्राणी आया, उसका बेडा पार लगाया, गंगा मैया, गंगा मैया, ये गंगा मैया, हर हर गंपि, जै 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 घर हर गंपि, निर्बल का बल, तेरा ये जल, अमरित जैसा सब के लिए, इस में नहा के, तन निर्मल हो, मन पावन हो, जो इसको पिये, दूबे कभी न, उस पारी की नया, जिसकी तू बन जाए खे मैया, गंगा मैया, क्यें हो जै हो जै हो गंपा बैया, जै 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 जै, मैं आश्रों का गुरु होने के नाते ही, छोटी दानी को ये आदेश देता हूं, वो अश्रों के हितों की वेदी पर अपनी ममता की बली चड़ाए और अपने गर्भ को नश्ट कर दी नहीं गुरुदेव, नहीं, मैं अपनी ममता का बलीदान नहीं कर सकती मैं किस पाप का दंड दू अपने निश्पाप पुत्र को अपने दिल को पत्दर कर ना बनाए दीदी आपको अपनी ममता की कसम पास करो कायाधू पास करो कायाधू तुम्हें गुरुदेव के आदेश का पालन करना होगा नहीं दीदी महारानी जी आपका स्वास तो ठीक है ना आप व्याकुल दिखा दे रही है नहीं मैं मैं ठीक हूँ वैदिराजी तो फिर आपने मुझे किस सिवा के लिए भुला भेजा है मैं मैं उसे कठ है के लिए हम आपको तयार कर रही थी आग्याधिब मैं किस तरह से आपकी कठिनाई दूर कर सकता हूँ वैद्यराजी ये कठिनाई केवल मेरी ही नहीं है समस्त असुर लोग की है और और इसे जन्म लेनी से पहले ही नश्ट करना है महारानी आपका संकेत कदाचित महारानी कयाधू के गर्व की ओर है जिससे नाराण का जाब सुनाई दे रहा है आप ठीक समझें वैद्यराजी तो फिर आपनी संकोच आदेश दीजिए परन्तो परन्तो संकोच मुझे कयाधू के प्रती है उसकी ममता का गला घोंटने का आदेश देते हुए मेरा मन व्याकुल हो रहा है यदि नाराण के नाम का जाब करने वाला ये बालक जन्मा तो अनर्थ हो जाएगा अनर्थ इसलिए विश्णू के विश्बीज को तुरंत नश्ट करना होगा इसी में असूर लोक और असूर जाती की भलाई है हाँ हाँ वैदेराजी गुरु शुक्राचारे के भी यही आज्या है आप इस आज्या का पालन करें जो आज्या महाराणी जी परंतु यह ध्यान रहे कि कयादू को कोई कष्ट नहों कोई कष्ट नहीं होगा आप चिंता मत कीजे महाराणी विश्च को विश्च ही नश्ट करता है कि इसलिए मैं विश्णु के विश्च के बीज को हलाहल से नश्ट करूंगा प्रणाव कि यह आप मुझे कौन सी दवा दे रहे हैं वैति राची यह आपके और समस्त असुरों के कल्यान की दवा है असुरों के कल्यान की दवा हाँ लीजिये लीजिये न नहीं मुझे नहीं चाहिए यह दवा मैं नहीं प्यूंगी इसे इसमें वश्यही बिश्मिला हुआ है रा ही कि दो मैं वेध्यराज ओं यामराजए छोआपको दवा के बगले शाहर देकर मार दूंँद ओर नहीं मैं आप से कहा ना मैं यह दवा नहीं प्यूंगी कुछे नहीं पिनी है यह दवा तो क्या आप महाराने सुमुके का आदेश भी नहीं मानेंगी तो क्या दीदी ने कहा है मैं ये दवा पीलू हाँ हाँ उन्हें का आदेश है तो मैं यहां आया हूँ लीजिये लीजिये हाँ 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 मेरा कार ये पूर्ण हुआ अब मुझे आग्या दीजिए प्रणाम महारानी जी अरे वेदेरा जी आईए आईए मैं आपे के प्रतिक्षा करे ही थी प्रणाम बेदेराची प्रणाम बेदेराची प्रणाम बेदेराची दीदी कह रही थी कि आप मुझे स्वास्त के लिए कोई शक्ति वर्दक दवा देने वाले हैं क्या हुआ आपका स्वास्त ठीक है ना ठीक है ठीक है मुझे क्या हुआ तो फिर बैठिये ना वेदेराची मुझे मालूम है कि आप कयादू को दवा पिलाने के लिए उसके कक्ष में गए होंगे और कयादू वाहने ही मिली होगी पेठ तो हुएति महाराणी पर… वेदेराची जैसे आप मेरे कक्ष से चले गए कःादू याम पर आ गई पर अएं पर अन्तु यह कैसे संभाव है राने कयाद्थ तो अपने कक्ष में है मैंगे रानी कयाद्थ को दवा भी पिलाई है यदि रानी कयादू यहाँ है, तो फिर वो कौन थी? वैदे राजी, आप कयादू के लिए दवा लाए हैं ना? तो फिर पिलाईए ना? परंतु वो दवा तो मैंने... क्या हो अस दवा को? कुछ नहीं, कुछ नहीं. वैदे राजी, लगता आपका स्वास्ति ठीक नहीं है. हाँ, ठीक नहीं, ठीक नहीं. तो इसमें उतना विचलित होने के क्या वशक्ता है? यदि आपका स्वास्ति ठीक नहीं है, तो आपका यादू को दवा कर बिला दीजिये. जैसे आपके आगया, जैसे आपके आगया दीदी, ये वैतिराची इतने, घबराय घबराय से क्यों थे पता नहीं, अचानक उन्हें क्या हो गया लगता था जैसे कोई भूत देख लिया हो ये क्या, राने क्यादू तो यहां भी है और वहां भी एक ही समय में दो अलग-अलग स्थानों पर असंभाव, असंभाव प्रणाम महाराने क्यादू वह दिराची, आप, आप फिर आगे, मैं वह दिराची, क्या फिर कोई दवा पिलाने आये हैं प्रणाम महा पिलाने हैं आपके दवा देने के बाद मेरी अंतर से नारायन नारायन की ध्वनी कितनी जूर से सुनाई देने लगी है नारायन देखिये न वे दिराची आप दवा मुझे पिलाते हैं और परिणाम सरूप नारायन नारायन का जब इसके अंतर से सुनाई देता है है न कमाल नारायन रुकियना में तिराची, रुकियना, कहा जा रहे है आप, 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 रुकियना, कहा कि मुझे सब कुछ गुरु शुक्राचार को बताना होगा सब कुछ बताना होगा कि अवश्य कोई भेंगर घटना घटने वाली है असुरश्वर के स्वेम माया भी होते हुए उनके महल में माया का खेल हो रहा है एक साथ तीन तीन कयादु को देखा है मैंने क्या मुझे दृष्ट्री भ्रम हुआ था या फिर मुझे मेरी आंके धोका दे रही थी मुझे मुझे सब कुछ जाकर गुरु शुक्राचार को बताना होगा मैं सब कुछ बता दूंगा सब कुछ बता दूंगा सब कुछ बतातूंगा गुर्णे मेरी रख्षा किजे मेरी रख्षा किजे गुर्णे गुर्णे मुट्य कुछ दिखानी ता गुर्णे मेरी रख्षा अब मैं हाथ पर हाथ धरे बैठा नहीं रहूँगा, तुम असुर शत्रुभालक को मुझसे बचा बचा कर रख रही हो, परन्त मैं उस पेड को ही उखाड फेकूंगा, जिस पर ये अंकुर फूटने लगा है, हाँ, मैं रानी कयाजु को ही समाप्त कर दूँगा, ना करेगी बासुरी, नहीं आलहाद, नहीं, कयादु का वद नहीं, परन्त माताश्री, अब यहीं एक उपाय सेश रह गया है, आलहाद, यदि हम कयादु का वद कर देंगे, तो हम असुरेशन को क्या उत्तर देंगे, इसका उत्तर दाये तो आप मुझ पर छोड़ दीजे महा परतु गुरुदेव, कयादु तो निश्पाप है, उसका वद हम क्यों करेंगे, महा रानी, जिस पात्र में विष होता है, वो पात्र में दूशित हो जाता है, रानी कयादु का पाप यही है, कि वो एक शत्त्रु बालक की मा बनने वाली है, फिर भी, असुरेश्वर का र और उस बालक को मारने का प्रयास किया था, परन्तो अब रानी कयादु का वद किये बिना, यह कार असंभाव है, अब रानी कयादु का जीवित रहना, असुरों के लिए घातक सिद्धोगा, इसलिए मैं युवराज आलाद को यह आदेश देता हूं, कि वो रानी कयादु क आपके आज्या का पालन अवस्य होगा, यशस्त्वी भाव, नहीं गुरुदेव, ऐसा मत कीजिए, अलाद, देवर्शी, हमें कयादु की रक्षा करनी चाहिए, सत्य वचन देवेंद्र, सत्य वचन, गंगा मैया के भी यही इच्छा है कि आप ही कयादु की रक्षा करें, तब तो मैं इसी समय आक्रमन करके कयादु को अश्रों के बीच से छुड़ा लाता हूँ, नहीं देवेंद्र, ये भूल कदापी मत करना, इस समय शुक्राचारी सतर्क है और क्रोध में है, उनसे सिधी टकर लेना, अपने ही विनाश को निमंतरन देना है, तो फिर मैं क्या प्रतीक्षा करो, प्रतीक्षा, मुनीवर, प्रतीक्षा करने तक यदि कयादु का वध हो गया, तो धिर अज रको, देवेंद्र, धिर अज रको, और प्रभू की लीला, देखो प्हुट झाल ुछ देखाई Allan ुराज ुराज सो देखाई Danny ुराज सो दरो ने यूवराज डरने की कोई बात नहीं है ये इन देवताओं की माया है माया इस माया जाल को नस्ट करके आगे बढ़ो यूवराज अपना कारे सफल करो आगे बढ़ो यूवराज पुझे कुछ सिखानी दे रहा है हाँ यूवराज मेरी आखें भी खराब हो गई है यूवराज को डरने की कोई आउशकता नहीं है मैं भी महान माया ली असुरेश्वर हिरने कशब का फुत्र हूँ भै इस माया के खेल को सवाब कर कही होंगा तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा महिया तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा महिया तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा महिया प्राणी आया उसका बेड़ा पार लगाया गंगा मैया निर्बल का बल तेरा ये जल अमर्त जैसा सब के लिए इसमें नहा के तन निर्मल हो मन पावन हो जो इसको पिये दूबे कभी ना उस पाणी की नया जिसकी तू बन जाए के वैया गंगा मैया जेरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया दूब जाए मैए याज्य जै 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 जान जनकिए जै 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 जान हम जै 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 गंगा क्या हुआ वट्स क्या हुआ वट्स क्या हुआ वट्स शुक्रचारे तुमने फिर अपनी माता को पुकारा अब कौन सा कश्टान पड़ा है मुझे अपना पुत्र मत कहो तुम मेरी माता नहीं हो क्योंकि माता कभी अपने पुत्रों को कश्ट नहीं देती तुम तो मुझे कश्ट ही कश्ट दे रही हो कश्ट ही कश्ट सारे देवता मुझे कश्ट दे रहे हैं नहीं पुत्रे तुम्हारे कष्ट तुम्हारी अपनी हटधर्मी की कोक से चन में हैं यदि तुम अपनी हटधर्मी छोड़ दो तो ये सारे कष्ट भी आप ही आप दूर हो जाएंगे भारगव शुक्रचारे तुम ज्यानी हो फिर भी देवी देवतां से टकराने की भूल कर रहे हो भूल मैं नहीं तुम और तुम्हारे सारे देवता कर रहे हैं मुझसे टकराने की भूल मुझसे चुनोहती दी है तुम सबने मुझे और मेरे तपसामरथ को मैं कयाद हूँ और उसके गर्भ को अपने तपसामरथ के बूते पर मारना चाहता था परन तु तुमने उसे बचा लिया मारने बचाने का परम अधिकार तो परमेश्वर का है और तुम हो कि प्रभु की परम भक्त को ही नश्ट करने का प्रयास कर रहे हो प्रतिज्या Jordi Swawa वे यह एक प्रतिज्ज्य और प्रतिज्य का या है पालंग किये जाता है यह अपने प्राणों को समर्पन परम तो यह शुक्नाचार। इंस हो कि तुम ज्यानी होकर अज्यानियों की भाती बाते कर रहे हों कि असुरों के गुरु बनकर असुरों की विनाशकारी प्रवृत्यां तुम में समा गई हैं जिनके प्रभाव से तुम्हारा तप सामर्थ हर पल्ख्षीन होता जा रहा है असंभव मेरा तप सामर्थ सिक्षीन नहीं होगा कदा पी नहीं होगा बलकि मुझसे टकराने वाले देवताओं की शक्ति छीन हो जाएगी चिन भिन करके रख दूँगा मैं देवताओं की शक्ति को चिन भिन कि प्रभू की इच्छा की हुई तुम कुछ भी तुम नहीं कर सकते भारगव क्यों हे अपने परण भगद का जन्म ऑर जन्म का ख्षंट तक कर रखा है ना इस जन्म को कोई रोक सकता है और नाहीं कोई एक ख्षंट को टाल सकता है मैं सादिस्ठान यग्चे करूंगा सादिस्ठान यग्चे देवेंद्र देख रहे हैं आप भार्गों शुक्राचार के स्वादिस्ठान यग्चे प्रभाव को रणाम गंगा मैया कल्यान मस्तु हे गंगा मैया आपकी बड़ी कृपा है जो आज आपने दर्शन देकर मुझे अनुगहित किया है आग्या कीजी मैया मेरे योग्य कोई सेवा वत्स मदुछंदा तुम्हारे हातों से एक माहान अलोके कारिस संपन होने जा रहा है मेरा सवभाग्य है मैया वत्स तुम परमपिता ब्रह्मा जी के मानस पुत्र हो स्रिष्टी की रचना करने के लिए ब्रह्मा जी ने पहले जिन सब्त रिश्यों का निर्मान किया था उन सब्त रिश्यों में तुम्हारा स्थान सर्वस रिष्ट है फत्स सृष्टी की रचना के कार्य को संपूर्ण करने में तुम्हारे योगदान की आवशकता है आग्या दिजे बया मैं सेवा के लिए तयार हूं मातेश्वरी आप तो जानते ही हैं कि स्रिष्टी रचना के इस कार्य को संपूर्ण करने का कारण भग्त प्रहलाद होंगे मैं जानता हूं मातेश्वरी भग्त प्रहलाद का जनम शीगरी होने वाला है परंतु भार्गव शुक्रचारिय इस होनी को अन होनी में बदल देना चाहते हैं भार्गव शुक्रचारिय वह भग्त प्रहलाद की होने वाली माता कयादू के प्राणों की बैरी बन गये हैं इसलिए रानि कयादू को सुरक्षा सहित आपके आश्रम में पहुंचाया जाएगा मेरे आश्रम में प्रभु के परंभक्त की माता मिलकुछ सुरक्षित रहेगी मैया प्रभु के परंभक्त प्रहलाद का जन्म आप ही के आश्रम में होगा ये मेरे लिए गौरफ की बात है मैया, मुझे आशिरवात दीजे, मैं अपने कर्तव्य को भली भाते निभा सकू मैया तथास्तु शुक्रा चारे प्रले मचा देंगे प्रले प्रभु के परम, भक्त, प्रलाद और उनकी माता, रानी, कयादु दोनों के प्राण संकत में पढ़ जाएंगे हम मैसा करापी नहीं होने देंगे परंतु शुक्राचारे और हिरनकश्यक को यग और तबस्या द्वारा न तो शक्ती प्राप्ट करने से कोई रोग सकता है नहीं शक्ती के दूरुपयोग से परंतु शुक्राचारे इस शक्ती के दूरुपयोग से भाक्त प्रढ़ात को जन्म से पहले नश्ट कर देना चाहते हैं परन्तु इससे पहले मैं शुक्राचारे के उस यग को भी ध्वस्त कर दूँगा जिससे वो शक्ति प्राप्ट करने का प्रयास कर रहे हैं हम एक बल भी नश्ट किये बिना इसी समय आक्रमन करेंगे मुझे दीडी से मिलना है मुझे जाने दीजे जाने दीजे मुझे मुझे जाने दीजे मुझे हम एक शमा कर दीजे महारानी हम आपकी आज्या का पालन ना करने पर विवश हैं दीडी दीडी इतने का ठोर मत बनिये केवल एक बार मिझसे मिल लीजे एक बार मेरी बिन्टी सुन लीजे दीडी दीडी आप ही ने तो कहा था कि जब मुझे अपनी मा की याद आए तो मैं आपके पास चलिया हूँ इस समय आप ही मेरी माँ है, मुझे बज्जा लीजिये माता, अपनी बेटी को अपने आचल में छुपा लीजिये, मुझे मत दुख राइए, दीदी मुझे मत दुख राइए, दीदी, दीदी आपने तो हमेशा मेरा भला चाहा है, सदा मुझे आशिरवाद दिया है, अब मुझे श्राप मत दीजिये, कोई माँ अपनी संतान को श्राप नहीं देती, दीदी, मुझे पर दया कीजिये, दीदी, मुझे पर दया कीजिये, दीदी, आप ही मेरा एक मात्र सहारा है, मुझे बे सहारा मत चोड़िये, दीदी मुझे बे सहारा मत चोड़िये, मुझे बे सहारा मत चोड़िये, दीदी, आप आगई, आगई आप, आपने मेरी बिंती सुन ली, दीदी अच्छा हुआ कि आपने हम दोनों के बीच इस तलवार की दीवार को गिरा दिया, अरे पगली, हम दोनों के बीच में ये तलवार की दीवार थोड़ी है, परन्तु तुम्हारे पेट में पलने वाला ये बच्चा हम दोनों की दीवार बन गया है, नहीं दीदी, ये बच्चा सबी असुरों के मन में तलवार की दोकी भांती चुब रहा है क्याधू, दीदी, क्याधू, तुमुझे अपनी माता के समान मानती हो ना, हाँ दीदी, और मैंने तुम्हां अपने पेत में पलने वाले इस अंश को नष्ट करने के आज्या भी दी थी ना? हाँ दीदी, परंदू. कयाधू, तुम मुझे अपनी माता के समान भी मानती हो, और मेरी दी हुई आज्या को ठोकर मार कर मेरा अपमान भी कर रही हो. कयाधू, तुम ने सिफ मेरा ही नहीं, गुरु शुक्राचारी का भी अपमान किया है. नहीं दीदी, मैंने किसी का अपमान नहीं किया. दीदी, आप तर एक मा हैं, मेरी तरह एक नारी है, तिर आप मुझ से एक मा होने का गौरवर समान कैसे चीन सकती है? इसलिए कि तुम्हारे इस बच्चे के कारण हम सबके मन की शांती नश्ठ हो चुकी है. नहीं, नहीं. कयाधू, तुम अभी जवान हो. एक बच्चा नश्ठ हो गया, तो क्या हुआ? तुम फिर से मा बन सकती हो. नहीं. एक बच्चा नश्ठ हो जाने के कारण, तुम्हारी गोध हमेशा के लिए तो सूनी नहीं हो जाएगी, पर उन्तो एक घोर समस्या का अंथ हो जाएगा, कयाधू. नहीं, नहीं. कयाधू, तुम असुरेश्वर की लागी पत्नी हो. असुरेश्वर का सम्मान तुम्हारा सम्मान है, और असुरेश्वर का अपमान तुम्हारा अपमान है. कयाधू, तुम एक पत्नी होकर अपने पती का अपमान करने का दुस्साहस कर रही हो. नहीं. कायादू, असुरेश्वर यह कभी नहीं चाहेंगे कि उनकी पत्नी एक देवता के शड्यांत्र को जन्म दे नहीं दीदी, नहीं कायादू, तुम अपने पती परमेश्वर का अपमान करना चाहती हो नहीं तो फिर यह लो कर नहीं स्टा таन चाहती, आसली आयान चाहती हो कर दो इकभ दीदी rainbow कर दो अप्रा चाहती एक कायादू कर दो आज कर दो नहीं कर दो छूषर एक वर आया कर दोยं कर दो डो कि दोप्रा चाहतीो झालो को प्रस्टा है जालो को अगर शैला दरने की कोई आवशकता नहीं है हिम्मत से काम लो हम इन देवताओं को परास्ट करने में अवस्य सफल होंगे चलो भेवीरो, भावीरो राजबहल की सुरक्षा का तद्काल प्रबंद करो हर तरफ पहरियों को भैला दो चलो देखा कायाधू, देखा तुम्हारे ही कारन देवताओं ने हम पर आक्रमन कर दिया नहीं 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 देवेंद्र ओ, यो व्राज आलहाद आप हमसे युद्ध करने आये हैं मैं तुम्हारे दुस्ताहस का दंड देरे आया हूँ बड़े जोश में लगते हो परन तु पहले इस प्रहार का तु उत्तर दो जाओ युवराज जाओ मैंने तुम्हें जीवन दान दिया युवराज आलहाद अभी तुम बच्चे हो बच्चे तुम में हमारे प्रहार की उत्तर देनी की शक्ती नहीं है जाओ और अपने पिता को भेज दो तपस्या के बहाने वो कायर नाजाने किस एकांते मुझ छुपाये बैठा है यदि असुर राज यहां आ गए तो तुम सबके सब सर पर पैर रखके भागते दिखाई दोगे तुम्हारी यह अकर धरी की धरी रह जाएगी मैं रानी कयादू की सुरक्षा के लिए उनका हरन करने जा रहा हूं तब तक आप सब यह उद्धचारी रखिए जो आग्या देविंद्री घर रहन देविंद्री मैं जो मैं टो आएगी जो मैं आफ Hiskag congregation जो मैं जो मोँविंद्री प्रणाम पिता श्री आप प्रूम ब्रह्मने नमग असुर रोक में हाहकार बच गया है असुर जंदा त्राही त्राही कर रही है और आप यहां पर ओम की जाग कर रहें प्रमाणे नमग यदि असुर रोक ही नश्ट हो गया तो आप यह तपस्या कि जाग किस काम हाएगा इसलिए पिताश्री यह तपस्या छोड़िये और असुर लोग चलिए बहां आपकी अतिशी क्रावशक्ता है आप किवाल आप ही देवताव के प्रगोप से असुर को बचा सकते हैं किवाल आप अब मैं क्या करूं विताश्री का ध्यान तो भंकी नहीं हो रहा अब केवल गुरु शुक्राचार ही असुरों को संकट से बचा सकते हैं केवल गुरु शुक्राचार है अब नहीं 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 वाट्स घबराओं नहीं मैं देवराज इंद्र तुम्हें यहां से बचा कर ले जाने आया है चलो मेरे साथ नहीं मैं तुम्हें बचा कर ले जाने आया हूँ नहीं मैं आपके साथ नहीं आ सकती चलो मेरे साथ चोड़ दो मेरे होते हुए तुम का यादू को हाथ भी नहीं लगा सकते तुम का यादू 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 क्या दूंग, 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 क्या कि दबराओं नहीं मैं तुम्हें बचा कर ले जा रहा हूं दबराओं नहीं वक्त्स पचाहू तेरी जय हो जय हो जय हो गंगा मया तेरी जय हो जय हो गंगा मैया कि दोलशघ मैं नहीं थे जय हो जय हो जह जय हो जय हो जय हो जोगा जय हो जङोआ तेरी जय हो जय हो ये गंगा मैया तेरी शरन में जो भी प्राणी आया उसका बेड़ा पार लगाया गंगा मैया गंगा मैया निर्बल का बल तेरा ये जल अमर्त जैसा सब के लिए इसमें नहा के तन निर्मल हो मन पावन हो जो इसको पिये दूबे कभी ना उस पाड़ी की नया जिसकी तू बन जाए कि वह या गंगा मैया तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया गंगी जै जै जा गंगी जइजए गंगा मैया का खके दो स्टीने थिलोग। दो झाहु दो दो समय का जो Sor樹 ती हरा टीदी बीदी डीदी झेई तीदी झेदी क्लाओट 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 क्लाओट起ं तीदी ढीदीgg तीदी ती गवराओ नहीं मैं तुम्हें बचा कर ले जा रहा हूं बचाओ मैं नहीं जाना जाती गुरुदेव देवताव नियाकरमन करके असुरों के मान समान की धर्जिया उड़ा दिया है गुरुदेव और जो थोड़ा मान बचा हुआ है उसकी रक्षा केवाल आप कर सकते हैं गु अपने अनुष्ठान से जाग जाएए गुरुदेव अपने अनुष्ठान से जाग जाएए गुरुदेव आपने मुझे असुरों के राज किसु रक्षा का उतरदाईतों चापा था परंतु मैं अपने उतरदाईतों का पालन नहीं कर सका यदि आप चाहें तो मुझे पिता श्री अपनी तबस्या में ऐसे लीन है कि उन्हें कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा यदि आपने भी मेरी बात नहीं सुनी तो हो चुका असुरों का कल्यान देव तामिर्भे होकर आप दोनों की अनुबस्थिति का लाब उठा रहें गुरुदेव हमारी रक्षा कीजे गुरुदेव हमारी रक्षा कीजे अब मैं क्या करू गुरुदेव अब मैं क्या करू मुझे छोड़ दीजे, मुझे असुर लोग वापस जाने दीजे, मुझे छोड़ दीजे कयादू, पागल हो गई हो क्या, हम तुम्हें असुरों के चंगुल से छुड़ा लाए हैं और तुम हो कि फिर उनके जाल में फसना चाहती हो परन्त मैं अपने पत्ती परमिशर की आखे की भी न, कहीं नहीं जा सकती कयादू तुम पत्नी का धर्म निभाना चाहती हो, मा की ममता नहीं असुर तुम्हारे होने वाले बालक और सुवयम तुम्हारे प्राणों के शत्रू हो गए हैं तुम्हें अपनी जान की चिंता नहीं, परन्तू अपने होने वाले बालक की तो चिंता करो क्यों उसे मृत्यू की खाई में ढगेलना चाहती हो परन्तू यदि मैं इस तरह चली गई, तो असुरेशर नाराज हो जाएंगे पुत्री का याधू, तुम मा बनने जा रही हो, परन्तू मम्ता क्या होती है यह नहीं जानती, मम्ता का धर्म होता है कि अपनी संतान को सुरक्षा प्रदान करें, इसलिए मैं तुम्हारी मैया होकर, तुम्हें असुरों के बीच संकट में नहीं छोड़ सकती थी, मेरे होते हुए, यदि तुम्हें कुछ हो जाता, तो मुझे मैया कहलाने का अधिकार ही नहीं रह जाता। अब आप जैसा कहेंगी, मैं वैसा ही करूँगी। पुत्री, मैं तुम्हें मदुचंदा के आश्रम में भेजना चाहती हूँ, तुम वह पूर्ण रुप से सुरक्षित रहोगी। रिशी मदुचंदा अगनी के उपासक हैं, महान तपस्वी हैं। उनका तब सामर्थ भारगव शुकरचारे के तब सामर्थ से भी श्रेष्ट है। इसलिए महारगव शुकरचारे उनके आश्रम में तुम्हारा कुछ भी नहीं विगाड़ सकेंगे। तुम निश्चंद होकर जाओ। जैसी आपके आग्या मातेश्वुरी, इंद्र राज। मातेश्वुरी, आप चिंता मत कीजिए। कयाधू को मदोसंदा रिश्ची के आश्रम में सुरक्षित रूप से पहुँचा दिया जाएगा। हम इन देवताओं को छोलेंगे नहीं, चलो इनका पीछा करते हैं। देवराज, असुराबारा पीछा कर रहे हैं। उन्हें रोकना होगा। उनसे युद्ध करना होगा। युद्ध हुआ, तो कयाधू के प्राण संकट में आ जाएगे। सब किये कराय पर पाने फिर जाएगा। अब क्या करें। क्या करें अब। ना रायन, ना रायन, ना रायन, ना रायन, ना रायन। देवर्षी, आप उचित समय पड़ाए हैं। प्रणाम देवर्षी। कल्यान मस्तू। देवे इंद्र, आप असुरों के साथ युद्ध कीजिए। और मैं क यूदु को, दिसीक रेष्ट। मदुचंदा के आश्रम में ले जाता हू। देवर्षी, आप ने तुम मेरे मन की बात कह दिए। ना रायन, ना रायन, ना रायन, ना रायन। ना रायन, ना रायन। ना रायन ना रायन वाँ प्रभू आपकी लीला अगाध है चलो क्या दू ना रायन ना रायन ना रायन चलो क्या दू चलो चैन को जारो तरफ से घेल लो इंडियरताओं को चलो अच्छा ही हुआ कि असुरो ने हमारा पीछा किया अब देखो इस युथ द्वारा मैं कैसे गुरु शुक्र चारे का अनुष्ठान भं करता हूँ अक्रमार अच्छा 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 फज़ खूलाईब में сот ब elétक RAM मैं ओो ही एं हमाए मारे गर खुछ photon मैं नहां एं दो लो है एंग घर खंग नहां पर हमाए मैं fitness कि वँ कोजय हैous कि व्ववाल ाव भूी झाल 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 विष्णू मैं जानता हूँ तुमीने मेरा यग्यानुष्ठान धंद करवाया है मैं इसका प्रतिशोद लूँगा मैं अपने तब के बल्बूते पर समस्त लोकों को जलाकर राक कर दूँगा अभी अलहाद पत्र अलहाद होश में आलहाद यह कैसा कोलाहल मचा हुआ है यह असर लोक में कैसा रोना धोना मचा हुआ है पत्र पत्र अलहादोग खुआ है यहilated पुझ भूष में आओ अलहाद होष में आओ गुरुदेव चुभ अचा भूआ पागय है, देखे ये क्या अणर्थ हो गया है किसने किया यह नर्च किसने देवेंद्री ने गुरुदेव देवेंद्री ने उसने हमारी सुन्दर नगरी को शमशान भूमी में बंदल दिया गुरु देव युवराज आलहात को पराचित कर दिया है most और क्या महाराणी और क्या और उस लिए उसे हमारी रानी का याधू का हरन कर लिया गुरु देव रानी का हरन कर लिया देवेंद्र मैं जानता हूं कि तुम ने क्यों आसुर रोक पर आकरबन किया और क्यों रानी कैयदू का हराल किया, मैं जानता हूँ तुम चाहते हो के कैयादू हमारे परम्षत्रू विष्दू के भक्त को जन दे परण्तो ऐसा नहीं होगा, कदाप भी नहीं होगा तुमने कैयादू को अवश्य कहीं छुपा दिया होगा मैं इसी समय पता लगाता हूं के काया दू कहां है इसी समय ना रायन ना रायन ना रायन महारानी इस समय देवर्शी नारद कायाधू के लेकर रिशिष्रेष्ट मधुशंदा के आश्रम में पहुच गए है रिशिवर प्रणाम प्रणाम रिशिष्रेष्ट ये है रानी कयाधू सदा सुखी भावा रानी कयाधू रिशिष्रेष्ट मधुशंदा के इस पवित्र आश्रम में तू मत्यन सुरक्षित हो पुत्री ये आश्रम वास्तों में एक आखाश द्वीप के समान है महर्श्री मधुशंदा अगनी के उपासक हैं इसी कारण इस आखाश द्वीप के चारों और एक अगनी चक्र विद्द्वान है वत्स इस ब्रह्मान में ऐसा कोई भी व्यक्ति इतना प्रतापी नहीं है तो इस आश्रम की रक्षा करने वाले अगनी चक्र को पार करके इस आश्रम में आग्या बिना घुसने के हिम्मत कर सके रिशिश्रेष्ट प्रभु के परमभक्त प्रहलात की होने वाली माता अब आपके पास धरोहर है देवर्शी ये मेरा स्वभाग्य है कि प्रभु का परमभक्त मेरे आश्रम में जन्म लेगा और ये भक्त प्रहलात का स्वभाग है रिशिश्रेष्ट जो आप जैसे परमभक्त के अति पावन आश्रम में वो जन्म लेगा दो भक्तों का ऐसा संगम योगो योगो में कभी कभार ही देखने को मिलता है नहीं रिशिवर भग्वान के परमभक तो आप हैं आपके सामने मेरा क्या मोल आपके आगमन और चरन सपर्ष से इस आश्रम की गरीमा बढ़ी है रिशिश्रेष्ट हम दोनोई प्रभु की परमभग रानी कयाधू को तो भूली रहे हैं प्रभु ने जिनका जीवन अपने परमभग प्रलाद की माता की रूप में किया है नहीं नहीं मनिवर ये तो भगवान का उपकार है मुझ पर जो वो मुझे अपने परमभक्त की माता होने का गौरो पुर्दान कर रहे हैं अनिथा मैं तो एक तुछ नाकन्या हूं नहीं वर्थ प्रभु के दृष्टी में सुर असुर मनुष्य नागादी जाती का कोई मोल नहीं है जो प्राणी अपनी जाती का अहंकार करता है वो व्यर्थी है क्योंकि प्रभु के समीप केवल भक्ती सर्व स्रेश्ठ है और ये भक्ती विश्वास दृड़ विश्वास और श्रद्धा का उदाहरण तुम्हारा पुत्र प्रहलाध होगा प्रभु की ये बड़ी कृपा है मुझ पर हाँ ये प्रभु की ही तो कृपा है जिसने हम सभी भक्तों को इस समय एकत्रित करके इस आश्रम को भक्तों का पावन संगम बना दिया है पुत्री कयाधू तुम इस आश्रम को अपना धैरी समझो हाँ पुत्री का याद हूँ तुम ऐसा समझो कि तुम अपने बच्चे को जन्म देने के लिए ससुराल से माय के आ गई हो तुम हिन अपने एस्पिता के घर में कोई कश्ट नहीं होगा पुत्री माता कल्याणी आग्या गुरुदेव आच्छी कायाद हूँ तुमारे साथ रहेगी जी आओ पुत्री रिशिश्रेश्ट अब मुझे आग्या दीजिए अच्छा दी शिवर नरा यर नरा यर नरा तेरी जय हो जय हो जय हो गंगा मैया कर दो कर दो तेरी शरन में जो भी प्राणी आया उसका बेडा पार लगाया गंगा मैया गंगा मैया ये गंगा मैया जे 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 जरहर दंगी निर्बल का बल तेरा ये जल अम्रित जैसा सब के लिए इसमें नहा के तन निर्मल हो मन पावन हो जो इसको पिये दूबे कभी ना उस पाड़ी की नया जिसकी तू बन जाए खे वैया गंगा भैया तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा भैया कि दूबेंद्र मैं जानता हूं तुमने क्यों आसु रोख पर आकर्बन किया और क्यों रानी कायजू का हर रंकिया मैं जानता हूं पुत्री कयाधू, तुम्हें इस आश्रम को अपना धैरी संजो. क्या बात है पुत्री कयाधू? तुम्हें रो क्यों रही हो, क्या ये आश्रम तुम्हें पसंद नहीं आया, या फिर यहाँ कोई कमी है? नहीं मैया, यहाँ कोई कमी नहीं है, यहाँ सब कुछ है, परन्तु, परन्तु क्या कयाधू? परन्तु मा नहीं है, जब मैं असुर लोप में थी, तो दीदी सुमुखी ने मुझे मा के कमी कभी महसूस नहीं होने थी. पुत्री, श्त्री जब तक सुवयम मा नहीं बन जाती, वो उस नन्य बालक की भाती होती है, जिसे हर पक पर मा की उंगली थामने की आवशक्ता रहती है. और विशेश करके मा बनते समय भी उसे मा की अत्यंत आवशक्ता रहती है, इसलिए इस समय इस आश्रम के एकांत में तुम्हारा भावुख हो जाना उचित है. हाँ मैया, जैसे जैसे भक्त परहलात के जन्म लेने की खड़ी निकट आ रही है, मेरे दिल की धड़कनें बढ़ती जा रही है, मुझे सहारे की जरूरत है मैया, मैं क्या करूँ, मैं अपने इस व्याकुलमन को कैसे समझाओ। पुत्री, जब संसार में कोई सहारा नहीं रह जाता, कोई आशा नहीं रह जाती, मन अकेला रह जाता है, तो यही सबसे उचित समय होता है अपने प्रभू को समरन करने का। जगत पिता को जो अपनी हर रचना, हर प्राणी के लिए पिता भी है और माता भी। वत्स इस एकांत के अफसर में अपने दुख, अपने मन की व्यथा को अनन्य भक्ती भाव में बदल दो। फिर तुम्हारे ये आशू जो गिर-गिर कर मिट्टी में मिल रहे हैं, श्रध्धा और भक्ती के वो मोती बन जाएंगे, जिनका कोई मोल नहीं लगा सकता। मैया, आपने मुझे धारस बंधा दिया। मुझे भक्ती का मार्क दर्शाया। मैं आपके आभारी हूं मैया, अब मैं प्रभु की नाम का स्मरन करूंगी। हाँ पुत्री, ओमकार का जाब किया करो। यही शब्द ब्रह्म है। यही सर्व व्यापी सत्य है। और इसी में ब्रह्मा, विश्नु, महिश का निवास है। यही ओमकार स्वरूप ब्रह्म स्रिष्टी के आदी से अंतक व्याप होकर भी अक्षरावाणी के रूप में नित्य रहता है। वत्स का यादू, ओमकार से ही सब है। तुम इसी महमंत्र की साधना करो। जो इस मंत्र का जाब करके उसे सिद्ध कर लेता है। वो भूह, भूवह, स्वह, माह, जनह, तपह, सत्यम इन सभी लोकों से परे परलोक में जा पहुँचता है। जहां माहा विश्णू का परम धाम है, वैकुंठ धाम है। ओमकार की साधना करने वाले साधक को भ्रम्मा, विश्णू, महेश, तीनों अनुग्रहित करते हैं। पुतरी का याधू, तुम इसी माह मंत्र का जाब करो, फिर तुम्हारा मन कभी अशान्त नहीं होगा। और इसी जाब के कारण तुम्हारे पेट में पलने वाला तुम्हारा पुत्र प्रहलाद तुम्हारा शिश्य बन जाएगा। और तुम उसकी गुरू बन जाओगी। जो आक्या माता। वहारा शिए अख़िया महारानी अच्ट मेरी आवग्या करने का परणाम देवताओने रानी का अच्ट का हरन करके उसे मदुछंदा रिशी के आश्रम में पहुचा दिया है जहां कोई असुर नहीं पहुंच सकता अब अब क्या होगा गुरुदेव अब तो केवल अनर्थ होगा महरानी केवल अनर्थ प्रहलाद का चन्व जिसे मैंने असंभव बना दिया था उसे तुमने संभव बना दिया नहीं नहीं गुरुदेव ऐसा न कहिए, यदि ऐसा अनर्थ हो जाएगा, तो असुरेश्वर हमें कभी ख्षमा नहीं करेंगे. ये तो तुम्हें उस समय सोचना चाहिए था, महारानी. जब रानी कयादु का गर्भ नश्ट करते समय तुमने दया से काम लिया था. उस समय तो रानी कयादु के प्रदी तुम्हारे दिल में बड़ा प्यार उम्ड़ा था न? ये, ये क्या कह रहे हैं, गुरुदेव? मुझ से कुछ भी छुपा नहीं है, महारानी. मैं तुम्हारी अंतर आत्मा तक में जांक सकता हूँ. यदि उस समय तुम्हे रानी कयादु का गर्ब नश्च कर दिया होता, तो आज सिती इतनी गंभीर नहीं होती. मुझे, मुझे ख्षमा कर दीजी, गुरुदेव, मुझे ख्षमा कर दीजी, मुझे भूल हो गई है, आप चाहें, तो मुझे मृत्यो दंद दीजीए. ना! परन्तु होने वाले इस अनर्थ से, असुर कुल को बचा लीजीए, गुरुदेव. अब गुरुदेव, केवल आप भी, आप भी असुर लोग को इस संकट से निकार सकते हैं, आप स्वाधिश्टान यग्य फिर से कीचिए, और उससे प्राप तपोबल से, आप देवताओं के शडियंतर को नश्र कर दीचिए. नहीं महारानी, नहीं, अब ये असंभाव है, असंभाव, क्योंकि ऐसा यग्य अनुष्ठान बार बार नहीं किया जाता, बलकि एक युग में केवल एक बार किया जाता है, इसी का लाब उठाकर देवेंदर ने मेरा यग्य फंगर दिया. तो फिर आप, आप देवताओं की इस चाल का उत्तर कैसे देंगे आप? महारानी सुमुखी, एक यग्य के दस्ट होने से शुक्राचारे का तपोवल शुन्य नहीं हो गया है. मेरे पास अपरी शक्तियों का वो भंडार है, जिसका उत्तर देवताओं के पास चल की अत्रिक्त और कुछ भी नहीं है. मेरी शक्तियों से भैबीत होकर ही उन्होंने रानी कयादू का हरन किया. मेरे प्रकौप से भचाने के लिए उन्होंने मदुशंदा रिशी का साहरा लिया, परन्त मैं शुक्राचारे. उनके इस शड्यांत्र को कभी सफल नहीं होने दुगा, कतापी नहीं. मैं भी तो देखूं कि मदुशंदा रिशी वस्तू क्या है. उनके प्रकौप मादा स्टू यढाल क्या मादा का सरे मकान सरे सoleचं कि मैं।, औ chick प्रकूच्या रिवस्तून जहीं. वादू धक्या है. How प्रकू कि मादा रिश्या, रिश्या को का सुखने मदुशंदा. प्रणाम भारगो प्रणाम इसी श्रेष्ट कैयादू को छल और बल के साथ उठाकर यहाँ लाया गया है वोरानी है असरों की लाज है वो और आपने उसे अपने आशरम में आशर देकर मुझे जुनौती देने का साहस किया है आप कैयादू को मेरे हवाले कर दिए नहीं गुरू शुक्राचार यह संभाव है आप भूल गये होंगे परन्तो मुझे रिश्यों और मुनियों की परंपरा भली भात याद है जिस किसी को वो अपनी शरण में और सुरक्षा में लेते हैं उसे संकट में नहीं छोड़ते कैयादू मेरे साथ ही रहेगी गुरू श्रेष्ट कैयादू शरणागत नहीं है इसका अपहरण हुआ है इसलिए से चुप चाप मेरे हवा दे कर दिजिए मैंने कहा न भारगव कि यह संभाव है मैं रिश्यों की परंपरा को नहीं तोड़ सकता क्या रिशिश्रेष्ट आप मेरी कुरोधागनी में अपमान का घी मत ठुड़किए वरना मैं आपके इस आश्रम को कुरोधागनी से जलाकर भस्म करतूँगा भारगव आप जैसा परंग्यानी जब क्रोध और अहंकार के कारण देवेक शुन्य हो जाता है तो मुझे हसी आती है अरे जिस आश्रम में स्वैम अगनी प्रहरी बनकर पहरा दे रही हो उसे आप कैसे भस्म करेंगे इसका अर्थ यह हुआ कि आप कयादू को असरों के हवाले नहीं करेंगे अवश्य करूंगा भारगव अवश्य करूंगा मैं कयादू को भी असरों के हवाले करूंगा और कयादू के होने वाले बालक को भी हाँ भारगव कयादु और उसका होने वाला बालक मेरे पास असरों की अमानत है जिसे मैं सुरक्षित रूप में सुयम असरों लोग लाकर असरों के हवाले कर दूँगा रिशिश्रेष्ट इसका अर्थ ये हुआ कैदु को यहां से ले जाने के लिए मुझे अपनी शक्तियों का प्रियोक करने के लिए विवश्च होना पड़ेगा भारगव यदि आप अपनी शक्तियों का अपमान करना चाहते हैं तो करके देख लीजे मेरे आश्रम मेरे इच्छा के विरुद कोई प्रवेश नहीं कर सकता है हां यदि कोई निस्वार्थ निश्कपट साथ भावना से आना चाहे तो ये प्रहरी अगनी उसे आदर से रास्ता देगे और उसका स्वागत करने की गुरुदेव आप मुझे ले जाने की हट छोड़ दीजिए कया दू तुम्हारे कारण मेरा इतना भेंकर अपमान हो रहा है तुम्हारा हरंगर के देवताओं ने तुम्हारे पती परवेश्च्वर असुर सम्राड का भी अपमान किया है फिर भी तुम अपने पती के शत्रों का बक्स ले नहीं हो नहीं नहीं गुरुदेव तो फिर छोड़ दो ये पापी अश्रम और मेरे साथ असुरोग चलो रानी कया दू ये मेरा आदेश है कया दू तुम मेरी आवक्या कर रही हो नहीं गुरुदेव मैं आपके साथ नहीं चलूँगी कया दू ये भार्गवup कयादू आपके साथ नहीं आना चाहती इस वेस्त इसका परिनाम भयंकर होगा नहीं भारगव इसका परिनाम शुभी होगा क्यूंकि कया दू प्रभू के पर्ंभक्त प्राहलात को जन देने वाली है जो शंपूरस और लोकॉत राहुत करेगा आब पसे बॉट तो जुट decl sarु स pretब अ जुट यजा तो गंगा तुम, मेरा रास्ता क्यों रोका तुम नहीं। माच अपने पुत्र को गलत रास्ते पर बढ़ते देखती है, तो आगे बढ़कर उसे रोकती ही है वत्स। हार। तुम भी तो बहक और भटक गए हो। इसलिए मैं तुम्हें भक्ति के मार्क पर वापस लाने का प्रयास फिर करने आई हूँ। भक्ति! भक्त! असुर कभी भक्ति से नहीं। शक्ति से काम लेते हैं शक्ति से ही। परन्तु ये शक्ति भक्ति द्वारा ही प्राप्त की जाती है। ये तुम भली भाती जानते हो। और इसलिए तुमने हिरने कशप को भी भक्ति करने के लिए भेज दिया है। भक्ति के लिए नहीं। तपश्या करने के लिए तपश्या। तपस्या भक्ति का ही एक रूप है पुत्र और तुम भी तो तपस्या के रूप में भक्ति ही करते हो फिर भक्ति से तिरस्कार का दिखावा क्यों करते हो तिरस्कार तो मैं सभी देवताओं का करता हूं और जिनका मैं तिरस्कार करता हूं उनकी भक्ति कदापी नहीं अब तो मैं देवताओं के हाथों बनी कट पुटली काया दुका भी तिरह स्कार करने लगा हूँ क्योंकि वो विष्णू के अपवित्र अंश को जर्म देने के लिए असरों से द्रौ कर रही है तुम प्रभू का अपमान कर रहे हो पुट्रू मैंने विष्णू का कभी सम्मान नहीं किया कभी नहीं इसलिए तुम प्रभू की लीला को देख नहीं पा रहे हो लीला नहीं चल कहो गंगा चल प्रभू की लीला को चल कहने का पाप मत करो पुट्रू उनकी लीला को पहचानो और प्रभू की शरन में जाओ तुम्हारा और असुरों का कल्यान हो जाएगा विश्नु और असुरों का कल्यान? विश्नु कभी असुरों का कल्यान नहीं कसक्ता और मैं दियुताओं का कल्यान होने नहीं दूँगा मैं क्याद और उसके अपवित्र गर्भ को नश्ट कर दूँगा मैंने कभी हार नहीं मानी गंगा मेरी जीत होके रहेगी और आश्य होगी तुम बहुत हटी ले हो पुत्र है है कुरनाथ रभू है देवी कि आप कुछ विचलित दिखाई दे रही है क्या बात है देवी गंगा किस कारण वश आप चिंति दिखाई दे रही है है जगत के पालनहार है विश्व विधाता आप तो अंतर यामी है आप से क्या छुपा है है प्रभू मैं कयाधू के कारण विचलित हो गई हूँ परन्तु अब आपको विचलित होने के आवशक्ता नहीं है हे दिवी गंगा आपके आशिरवात के साकार होने का समय आ गया है भाक्त प्रहलात के जन्म के शुप घड़ी आप पहुचे है प्रभू आप परम दयालू हैं आप सुह मम्ता और वातसली की मूरत हैं आप हम सबकी माता स्वरूप हैं आपके स्निया के समीप मेरी मम्ता कुछ भी नहीं है हे सर्व व्यापी परमात्मा आप समस्त चराचर और स्रिष्टियों के आदी पुरुष हैं आप ही आरंभ हैं और आप ही अंध हैं आप ही तारक हैं और आप ही मारक हैं आपकी कृपा द्रिष्टी जिस पर होती है उसकी ओर महाकाल भी देखने का साहस नहीं कर सकता आपकी कृपा के कारण भक्त प्रहलाद अब शेक रही जन्म लेने वाला हैं इसी संबंध में मेरी आपसे एक बिंती है प्रभू ने संकोच कहिए देवी गंगा है प्रभू मैंने ही कयाधू को अपनी व्याकुलता और चिंता दूर करने के लिए आपके मंत्र का जाप करने को कहा था परन्तो इस जापने उसमें आपके दर्शनों की अभिलाशा को उसके लिए असहिनिय बना दिया है और फिर वो आपके परम भक्त की मा बनने जा रही है क्या आप इस शुक अफसर पर कयाधू को दर्शन नहीं देंगे प्रभू आप जैसे जगत माता की विनती मैं कैसे अस्विकार कर सकता हूँ मैं अवश्य का याधू को दर्शन दूँगा अवश्य आपको कोटी कोटी प्रणाम प्रखू तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया तेरी जै हो जै हो जै हो तंगा मैया ए डंग frequencies तेर्शन दूख्य ढ़ को को जै हो जै हो जै Mushom को का भंगा मैं अवश्य झाल ए गंगा मैया तेरी शरन में जो भी प्राणी आया उसका बेड़ा पार लगाया गंगा मैया गंगा मैया निर्बल का बल तेरा ये जल अमृत जैसा सब के लिए इसमें नहा के तन निर्मल हो मन पावन हो जो इसको पिये दूबे कभी ना उस पाणी की नया जिसकी तू बन जाए खे वैया गंगा मैया तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया गंगा मैया गंगा मैया गंगा मैया गंगा मैया हे सर्वव्यापी पर्मात्मा आप समस्त चराचर और स्रिष्टियों के आदी पुरुष है आपकी कृपा के कारण भक्त प्रहलाद अब शीग रही जन्म लेने वाला है क्या आप इस शुप अफसर पर कयाधों को दर्शन नहीं देंगे प्रभू आप जैसे जगत माता की विनती मैं कैसे अस्विकार कर सकता हूँ मैं अवश्य का याधों को दर्शन दूगा अवश्य आपको कोटी कोटी प्रणाम प्रभू प्रभू ये मेरे मन को क्या हो जाता है जो मुझे आपका नाम लिये बिना चैन ही नहीं आता चाहे में जागूं या सूम मन में बार बार आपका विचार आता है और अनाया से मन आपके नाम के मंत्र का जाप करने लगता है फिर ऐसा लगता है सारा संसार सारी स्रिष्टी इसी मंत्र का जाप कर रही है ओम विष्ण वी नमा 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 वूम विष्ना वे नमाहा निश्चित होगा भक्त को इसका शुब भल प्राव वूम विष्ना वे नमाह वूम विष्ना वे नमाह वूम विष्ना वे नमाह वूम विष्ना वे नमाह प्रणाप्रभू आपने मुझे तर्शन देखकर अनुक्रहित कर दिया है मैं धन्य धन्य हो गई प्रभू कया दो तुम्हारी भक्ती ने मुझे जीत लिया है मैं तुम्हारी भक्ती के कारण तुम्हारा भक्त हो गया हूँ आप मुझे लच्चित न कीजे प्रभू आप तो मेरे भगवान है और मेरे लिए अपने भक्त ही भगवान है जिनकी भक्ती के कारण मैं उनका भक्त बन जाता हूँ पुत्री ऐसा न कहिए प्रभू आप हमारे स्वामी है सेवक तो हम सब है आपके परन्तु जब भक्त भक्ती मार की आत्रा पर निकल पड़ता है तब भक्त मेरा स्वामी बन जाता है और मैं अपने भक्तों का भक्त बन जाता हूँ और भक्त जब भक्ती की चरम सीमा तक पहुँच जाता है तो भगवान और भक्त में फर्क करना बड़ा कठिन कार्य होता है पुत्री, इसलिए शद्धालों को अपने भक्तों में मैं ही मैं दिखाई देता हूँ मैं अपने भक्तों की हर इच्छा को एक दास की भाती उनकी आज्या मानकर उसका पालन करता हूँ इसलिए हेवत से क्याद हो तुमने मुझे दर्शन देने की आज्या दी और मैं ततकाल चला आया भगवान को आज्या नहीं नहीं प्रभू इतना दुसाहस मैं कैसे कर सकते हूँ मैंने तो आपसे बिनती की थी तुम अपनी भक्ती के कारण महान हो गई हो इसलिए तो तुम मेरे परम भक्त प्रहलाद की मा बनने जा रही हो वच्छे तुम अकेली नहीं हो सारे स्रिष्टि तुम्हारे साथ है और मेरे भक्त तथा तुम्हारे पुत्र का स्वागत करने के लिए अत्यंद उच्छुक हो गई है ये थाजी वाफ ये नहीख ये तुम्हारे थीए ये तुम्हारे ये रहते है ये ये तुम्हारे ना राए ना राए ना राए ना राए नराइन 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 gaरइन गुरुदेव, प्रलात का जनम हो गया, गुरुदेव, प्रलात का जनम हो गया, गुरुदेव, जै विष्णु देवाय नमा, जै गंगा मैया, जै गुरुदेव. पुत्री कयाधू, बधाई हो, तुमने स्रिष्टी और असुरों के उध्धारक को जनम दिया है, तुम्हें प्रभु के परमभत की माता होने का गौरफ प्राप्त हुआ है, पुत्री कयाधू, ये बालक आनन का स्रोत है, संपूर्ण असुर्गुल भक्त प्रहलात के द्वारा, दिव्य आनन के प्रसाद अमरत से त्रिप्त होगा, ये वो बालक है कयाधू, जिसने जनम से पहले ही रभु का आशिरवात प्राप्त किया है, अपनी भक्ति के इस पावन फोल को अपने आचल में भर लो, देखो, अपनी माता के आचल की छाओ पाने के लिए प्रलात कितना व्याकुल हो रहा है। ओम हुत्वे था थामी, ओम हुबस्त्वे थामी, ओम गुबस्त्वे थामी, यद्देवेशुत्रियायुषं तन्नो अस्तुत्रियायुषं नारायन, नारायन, जे जे शे नारायन, यश्री नारायन, भाग्त भरायन नभ मंदल का देव्य सितारा लगे नभ मंदल का देव्य सितारा लगे प्रहलात भगत बड़ा प्यारा लगे नन्ना सा भगत बड़ा प्यारा लगे ये तो विश्रुम्का राज दुलारा लगे अवतारी भगत बड़ा प्यारा लगे नन्ना सा भगत बड़ा प्यारा लगे अभी शेख पराओ लिख परीधान पिनाओ लिख नारायन का अंश है इसमें बालक नहीं साधारन देखो घर्भ से ही इसकी नाडी में बोले नारायन नारायन गुण ग्यान का ये तो बंडारा लगे पहलाद भगत बड़ा प्यारा लगे बड़ी पुण्य में गुण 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 हड़ी आई ललाने जनम लियो हरी हारी ललाने जनम लियो हरी हारी ललाने जनम लियो हरी हारी ललाने जनम लियो नारायन से बिंते हमारी लला की हो मर हजारी धनिया सुत धन धन बहतारी हाई गंगा भी देने बढाई ललाने जनम लियो हरी हारी ललाने जनम लियो आई गंग अभी देने बढाई ललाने जनम लियो अरी हारी ललाने जनम लियो किसे पल्ना जुला दे तिरे मोती लुटा दे इसकी भक्त का दीप किसी की शक्ती बुझाना सकेगी तक राएंगे जो मिट जाएंगे वो इसे ज्वाला जलाना सकेगी तक राएंगे जो मिट जाएंगे वो इसे ज्वाला जलाना सकेगी जिसे आशिरवाद हमारा लगे तहलाज भगत बड़ा प्यारा लगे ये तो विष्णु का राज दुलारा लगे अवतारी भगत बड़ा प्यारा लगे नन्हा सा भगत बड़ा प्यारा लगे जै नारायट जै नारायट नारायट अंध का सुर ने गंगामा से पाया जो बरदान उसका बच भर दिया विष्ण ने अपना भगत महार अवतारण की जै नारायट नाराय नहारी भवतारण की जै देखो देखो कैसे नयन नचा रहा है किसी एक पर तो इसके आके ठिकती ही नहीं अरे नहीं नहीं ये तो घबराकर देख रहा है कि इसके भवन के स्थान पर ये कुटिया और दास्यों के स्थान पर रिश्यस्त्रिया कहा से आ गई ये अवश्य बाग्यवान बनेगा कोई महाप्ताबी नरेश होगा ये तो प्रभू का अंश है मुझे तो बिल्कुल प्रभू जैसा ही दिखाई दे रहा है पुत्री का याधू प्रणाम गुरुदियू कल्यान हूँ आज जिवराज प्रहलात का मन विचलित नहीं दिखाई पर रहा है जान पड़ता है इनोंने इस स्वाता वरण और परस्थिति को अपना लिया है क्यों यू राज संतुष्ट है ना आप इस आश्रम में मिल रहे सुकसाधनों से आँ देखो का याधू कितनी मधूर प्यारी और मंद मंद मुस्कान है इनके अधरों पर स्वाय भगवान भी मोहित हो जाए गुरु दियो मेरा मन अंदर ही अंदर बहुत भैवीत है गुरु शुक्राचारी जी अपनी बार बार असफलता की कारण और भे क्रोधित और हठी हो गया होंगे और निश्चे ही वह प्रहलात को हानी पहुँचाने का भरपूर प्रैत्न करेंगे बैठो गुत्री मनुष्य के अपने यतन और कामनाओं में यदि दूसरों का विनाश दूसरों के हानी है तो सारे यतन सारी याजनाएं निश्पल हो जाती है चाहे उसके पास कितने भी तपों का वरदान क्यूं न हो सफलता उसके पास कभी नहीं आती मुझे एक बात समझ में नहीं आ रही गुरुदेव इतने ज्यानी इतने तपस्वी गुरु शुक्रचार जी को तो देवताओं के साथ होना चाहिए था तो फिर वो देवताओं के शत्रु क्यों बन गए इस शत्रुता का कारण क्या है पुद्री इसका कारण अधीद की गहराईयों में छुपा हुआ है यह बहुत पहले की बात है उस समय देवासुर संग्राम चल रहा था पहले की बात है अपने आपको बचाने के लिए अश्रों ने रिशी लोक में भ्रिगु रिशी के आश्रम में जाकर आश्रे ले लिया निर्भय होकर आश्रम में आजाओ वच्छ ये भ्रिगु रिशी का आश्रम सब के लिए खुरा है तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया तेरी जै हो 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 जै ये गंगा मैया तेरी शरण में जो भी प्राणी आया उसका बेड़ा पार लगाया गंगा मैया गंगा मैया निर्बल का बल तेरा ये जल अमृत जैसा सब के लिए इसमें नहा के तन निर्मल हो मन पावन हो जो इसको पिये दूबे कभी न उस पानी की नःया जिसकी तु बन जाए खे भय या गंगा मैया तेरी जय हो जय हो जय हो गंगा मैया जार्ण की जार्ण की ना रायन ना रायन ना रायन ना रायन प्रणाम भारगव प्रणाम आगए मुनिवराप जलती पर तेल और खाव पर नमक छिड़क ले भारगव इतना क्रोध अपने आप से ही युद कर रहे हैं अगनी कुण्ड की भाति अपने क्रोध के अगनी कुण्ड में आप स्वैम अपने हाथों से घीच रख रहे हैं इस अगनी कुण्ड से कहीं अधिक भेंकर आग आपके अपने अंतर में लगी हुई है जबकि ये समय क्रोथ की अगनी में घी छिड़कने का नहीं बलकि समस्त असुर लोक में घी के दिये जलाने का है भगवान विश्णु के परम भक्त प्रहलात का जन्म हुआ है नारायर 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 पुनिवर इसी शोक में तो समस्त असुर लोक अंधकार में कर रहे हैं दिये वहीं जलाए जाते हैं जहां अंधकार होता है और असुर लोग तो पहले से ही अज्ञान के अंधकार में दूबा हुआ है रहने दो हमें अपने अंधेरे घर में हमें नहीं जलाने दिये विए दिये ना जलाकर आप कब तक उजियारे से मुझ चुपाते रह पाएंगे भक्त प्रलाद के रूप में भक्ति के सूरी का उदय तो हुई चुका है भारगाव मुनिवर एक बालक द्वारा आप हमें देवताओं की और से चुनावती देने आये हैं तो सुनिजिए जब हमारा परम्शत्रु विष्णु कुछ नहीं बिगार सका तो यह बालक हमारा क्या बिगार लेगा प्रभू तो सर्व शक्ति मान है वो तो अपनी शक्ति से बिग्डि बनाते हैं बिगारते नहीं और आप तो बिगार ने की बात कर रहे हैं पर अब तक आप उस बालक का बाल बाका भी नहीं कर पाए विशिवर आप ने उसे नश्ट करने के लिए क्या क्या नहीं किया आप ने उसे मार डालने के लिए बहुत तेरे प्रयास किया पर क्या हुआ कुछ नहीं आपने असुर लोग पर नाराण का जाप करने पर भी प्रतिबंद लगा दिया परंतु इस बालक ने जन्द से पहले ही प्रभु का नाम ले लेकर आपको अपनी निर्बलता का एहसास दिलाया पर आप नहीं समझे इस भक्त प्रलाद के जन्द के बाद भी यदि आपने बुद्धि से काम नहीं लिया तो असुर लोग को आप इस भक्ति के तेज से बंचित नहीं रख सकेगे आप स्वयम अपने अज्यान के अंधिकार में लुप्त हो जाएंगे इस शिवर नारायल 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 गुरु शुक्राचारी जी अपनी बार बार असफलता की कारण और भी क्रोधित और हठी हो गय होंगे और मिश्चे ही वो प्रहलाद को हानी पहुँचाने का भरपूर प्रैत्न करेंगे गुरुदीव, मेरा मन अंदर ही अंदर बहुत भैवी थे बैठो बुत्री मनुष्य के अपने यतन और कामनाओं में यदि दूसरों का विनाश दूसरों के हानी है तो सारे यतन, सारी याजनाएं निश्फल हो जाती है चाहे उसके पास कितने भी तपों का वर्दान क्यों न हो सफलता उसके पास कभी नहीं आती मुझे एक बात समझ में नहीं आ रही गुरुदेव इतने ज्यानी, इतने तपस्वी गुरु शुक्रचार जी को तो देवताओं के साथ होना चाहिए था तो फिर वो देवताओं के शत्रु क्यों बन गए इस शत्रुता का कारण क्या है पुत्री इसका कारण अधीद की गहराईयों में छुपा हुआ है यह बहुत पहले की बात है उस समय देवा सुर्सिंग्राम चल रहा था यह बहुत पहले की बात है अपने आपको बचाने के लिए अश्रों ने रिशी लोक में ब्रिगु रिशी के आश्रम में जाकर आश्रे ले लिया शान्त हो जाओ निर्भय होकर आश्रम में आजाओ अध्स ये भ्रुगु रिशी का आश्रम सब के लिए खुला है अहिंसा के इस मंदिर में हिंसा करनी का कोई सहस नहीं कर सकता कुछ पल विश्राम कर लो मैं तुम सब के लिए भोजन कर प्रबंद करती हूँ महरशे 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 देवी हम तो अपने शत्रूं का पीछा करते हुए यहां आए शत्रू कौन शत्रू असुर जो ही समय आपके आश्रम में चुपे हुए है उन्हें आश्रम से बाहर निकाली है देवी हमारा वज्र आज असुरों को चूर चूर करने के लिए व्यक्र है कि देवेंद्र कि मेरे अश्रम में तो कोई असुर नहीं और यह आप क्या चाहरे है महरशे भ्रिगुकी पतनी के मुंझ से कि असत्य है मैंने उन्हें आप के आश्रम में प्र्वेश करते हुए देखा है तुम ने अपनी कृटी से देखा है वतस तुम्हारी द्रिष्टी में वे भले ही असुर हों, परन्तु मेरी द्रिष्टी में, मेरी द्रिष्टी में वो शर्णागत है उन्होंने मुझसे आश्रे मांगा है, और आश्रे, नाम, पद, अत्वा, कुल देकर नहीं दिया जाता भले ही वो असुर है परंतु इस समय वो भ्रिगु रिशी के आश्रम में है रिशी कुल के रिशी है यो दुभूमी से भागा हुआ शत्रू कहीं भी हो वो शत्रू ही होता है हम उनका वद्ध करके ही रहेंगे आओ अदिती पुत्रों अंदर चले वही रुख जाओ महार्शी भ्रिगु पत्नी तुम्हें आदेश देती है कि वही रुख जाओ इस आश्रम का अपमान मत करो इसकी पवित्रता को अपने कर्म से तो क्या अपने मन से भी अपवित्र करने की सोचोगे तो महापाप के भागी बनोगे तेवेंद्र इनके मार्ग दर्शक बनो और इन्हें उचित अनुचित समयानुसार धर्म अधर्म कर्म अकर्म समझाओ अन्यथा ये रिशी बुनियों के शाप से नहीं बच पाएंगे प्रणाम देवी उस समय भ्रिगो रिशी तपस्या में लीन थे आश्रम में क्या हो रहा है उन्हें तनिग भी पता नहीं था असुरों को ये खेल मिल गया था वे समय असमय आश्रम से निकलते और देवताओं पर आक्रमन करते और उन्हें शती पहुंचा कर वापस भ्रिगो आश्रम आ जाते परन्तु जब असुरों की ये धृष्रता असहनीय हो गई तो ब्रह्मा जी भी इंद्र के साथ ब्रिगो पत्नी से मिलने चले गए प्रणाम परम्पिता सौभाग्यवती भवा आपने दर्शन देकर मुझे अनुग्रहित किया है हे विधाता पताए मैं आपकी क्या सेवा करूँ भद्रे सुष्टी के निर्माण कारे में मुझे तुम्हारा सहयोग चाहिए मेरा सौभागी परम्पिता परन्तु ये देवताओं का दुर्भागी है कि अन्जाने में तुम सुष्टी के निर्माण कारे में बाधाएं खड़ी कर रही हो मैं? मैं तो ऐसा सोच भी नहीं सकती भद्रे जैसे आकाश में विहार करने वाले पक्षियों के और जल में विहार करने वाले जलचरों के पदचिन दिखाई नहीं पड़ते मायावी असरों के माया जाल के प्रभाव से तुम्हारे तेजस्वी नेत्र निस्तेज हो गए है परमश्वेष्ट भ्रेगुरिशी सुष्टी के निर्माण कारे को संपन्न कराने के लिए तपस्या कर रहे है और तुम रिशी की पतनी सुष्टी के निर्माण कारे में असरों को आश्रम में आश्रय देकर बाधाएं खड़ी कर रही हो नहीं ब्रह्मन मैं शर्णा गतों को शर्ण देकर अपने धर्म का पालन कर रही हूँ मैं कोई अधर्म नहीं कर रही हूँ जिन्हें तुम शर्णागत समझ रही हो पुत्री वो असरों सुष्टी का विनाश कर रही है और उन्हें आश्रय देकर तुम पाप की भागिदार बन रही हो च्रमा करें परमपिता मेरी दृष्टी में शर्णागत को शर्ण देना कोई पाप नहीं है ये तो मेरा धर्म है और मैं अपना धर्म कैसे छोड़ दूँ मैं अपने धर्म से विमुक नहीं हो सकती रहां परमपिता चामा तरे परमपिता हे चिन मैं सरो तपस्वी रिशी श्रेष्ट प्रिखो मैं आपकी पत्नी आपका आवान कर रही हूँ मैं चानती हूँ आप तपस्या में मगने हैं परंतो मैं इस समय बड़े धर्म संकट में पड़ गई हूँ और आप ही मेरे मार्ग दर्शक हैं स्वामी मेरा धर्म मार्ग निर्धारित कीजिए साक्षात परमपिता ब्रह्मदेव आज हमारे आश्रम में बदारे और मैंने उन्हें निराश करके भेज़ दिया स्वामी क्या मुझसे ये अधर्म हुआ पताईए मैं आपकी शरण में आई हूँ अब आप ही मुझे मार्ग दिखाईए हे सुबगे मैं आ गया हूँ कहो तुम्हारा मन इतना विचलित क्यूं है स्वामी मैं धर्म और अधर्म की सीमा रेखा पर खड़ी हूँ नहीं जान पा रही कि धर्म क्या है और अधर्म क्या यदि आश्रम में कोई शर्णागत आए तो उसे आश्रे दे कर उसकी रक्षा करना धर्म है या अधर्म धर्म है वो असुर हो तब भी वो शर्नागत है सुर या सुर नहीं एक बार जिसे अपनी शरंग में ले लिया वो शर्नागत है और शर्नागत की रक्षा किसी भी दशा और परिस्तिती में करना उसकी आश्रवयदाता का धर्म है जो रक्षा नहीं करता वो अधर्म करता है आपने मुझे अनुग्रहित कर दिया स्वामी, अब मेरे मन में कोई भी शंका नहीं, कोई भी संदेह नहीं, अब मैं अपने धर्म से कभी विचलित नहीं होंगी, चाहे परिणाम कुछ भी हो, प्रणाम रिशी स्रेष्ट, प्रणाम, तुम्हारा कल्यान हो भद्रिप, प्रणाम रिशी माता के मन में हमारे खिलाब विश्पर दिया है, तो हमें कुछ करना चाहिए, इससे पहले कि ब्रणाम देव यहां आ जाए, हमें उन्हें खा लेना चाहिए, तो फिर तुमने पहले क्यों नहीं बताया, जब सिष्टी का निर्मान ही नहीं रहेगा, तो सिष उन्हें रहेड़िए आए याज कर दो जाएंसे, सकना झाल झाल कर गिजर नहीं derechos! झाल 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 कर दो दो चानी है हां अबादेजिक पश्च क्ने से बोस्त अब गादे तर गें कर दो हम आश्रम की मर्यादा नहीं तोड के चलो हम परम पिदा के पास चलते हैं हां तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया तेरी शरन में जो भी प्राणी आया उसका भेला पार लगाया गंगा मैया गंगा मैया निर्बल का बल तेरा ये जल अमरित जैसा सब के लिए इस में नहा के तन निर्मल हो मन पावन हो जो इसको पिये दूबे कभी ना उस पाणी की नईया जिसकी तू बन जाए खे वैया गंगा मैया तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया जै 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 ज जय जो जा जाओ गंगीश तूम हमारा कुछ नहीं बिरदिया हम आश्रम की मर्याता नहीं कोछते हाई हा क्जलो तूम आश्रम के पिता करने दो प्रणाम परम्पिता, कल्यान नमस्तु विधाता, आपने देखा, असुरों की ध्रिश्टता कितनी बढ़ गई है, वो तीनों आपको खाने आये थे, आज हम तीनों असुरों का वद्ध कर देती, यदि वो भ्रिगु आश्वरों में जाकर शरण ना लेते, अब आप ही बताईी प्रभू, हम क्या करें? देवेंद्र, भगवान विष्णु जगत पालक है, जगत उधारक है, हम उन्ही की शरण में जाते हैं, प्रभू हमें निराश नहीं करेंगे. गुरुदेव, असुरों ने जब भ्रिगु आश्रम को अपना आश्रे स्थान बनाया, तो महर्शी भ्रिगु कहां थे? महर्शी भ्रिगु उस समय, स्रिष्टी की रचना करने में, प्रम्मा जी की सहायता हे तु तपस्या कर रहे थे. और उनके पुत्र शुक्राचारे, वो क्या गुरुकुल में अध्ययन कर रहे थे? पुत्री का यादू, भारगव शुक्राचारे भी अपना अध्ययन समाप्त करने के पश्चात तपोबल अर्जित करने के लिए साख्षात पर प्रम्म वहां पहुँचे. अपनी तपस्या से जागो शुक्राचारे, जागो? वाच्स, तुम्हारी तपस्या पूर्ण हुई। हे परब्रम्म, भारगव शुक्राचारे का प्रणाम सुईकार कीजिए। आयुश्मान भावा। हे परब्रम्म, आपने दर्शन देकर मुझे धन्य कर दिया। मेरे लिए क्या आज्या है प्रभो। वाच्स, तुम अपने तपोबल का प्रियोग, शृष्टी की रजना के लिए करो। प्रभू, मेरे लिए शृष्टी की व्याख्या अपनी माता तकी सीमित है। मैं उनकी सेवा करना चाहता हूँ। उनकी सेवा में ही आपकी सेवा और आपकी भक्ति का पुर्णे प्राप्थ हो जाएगा। प्रभू, एक पुत्र के लिए उसकी माता ही परब्रह्म होती है। तुम धन्ने हो वद्स, तुम धन्ने हो। परब्रह्म के साक्षात कार के उपरांत, जब भार्गोशुक्राचारे अपनी माताश्री से मिलने। प्रिगु आश्रम गए, तो माताश्री, आप कहा है माताश्री, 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 भार्गोश अपनी माता से मिलने के लिए उच्छुक थे, माताश्री, जग्पनी मातास्री, जगु ए उच्छुक थे, माताश्री, प्रागोशुक्राप् दॉच्छुक्राण', भार्गोशुक्राणुक्राणी तुम्हारे मुखमंडल का तेज बता रहा है कि तुम्हारी तपस्या सफल हो गई यह सब आपके आशिरवात से हुआ है आप मेरी माता भी है और मेरी गुरू भी आप ही मेरा परब्रम्म है माता श्री आश्रम में ये असुर ये मेरे शर्नाकत है मैंने इने आश्रे दिया है अभय दिया है आपका वचन मेरे लिए वेद वचन है माता श्री यदि आपने इने अभय दिया है तो आपका पुत्र शुक्राचारे भी इने अभय देता है ये क्या खिया आपने भरगो क्या किया स्रिष्टी के निर्मान गायरे में बाधा डालने वाले असुरों को आप अभेदे रहें आप ने भी भूल की जो आपकी माता ने की है लिए इंधर मेरी माता श्री के बृद्ध कुछ भी कहने का साहस कैसे किया तुमने अपने असा फलता को छिपाने के लिए मेरी माता श्री पर आरोप लगाते समय तुमारी जिवा के टुकडे टुकडे क्यों नहों गए तुमे तुमारी इस अपरात का डंड मिलेगा दिवेंद्र अवश्य मिलेगा मैं भार्ग शुक्राचारी अपने संचित्त बबल से तुम्हे रुक जाओ पुत्र तेवेंद्र ने कोई अपराद नहीं क्या पुत्र देवलोग के स्वामी होते हुए देवताओं की रक्षा करना इनका धर्म है यह अपने धर्म का पालन कर रहे हैं शर्णा गतों को आशय देना हमारा धर्म है हम अपने धर्म का पालन कर रहे हैं फिर देवेंद्र को श्राप क्यों पुत्र जाओ देवेंद्र जाओ और अपने प्राणों की रक्षा के लिए माता श्री का धन्यवाद करो जाओ प्रणाम देवी पुत्र तुम्हारे इस क्रोधी स्वभाव से मुझे सदा ही भहे लगता है क्रोध अधा पतन की पहली सीड़ी है क्रोध की कारण तुम ये भी भूल गए कि यदि तुमने देविंदर को श्राप दे दिया होता तो तुम्हारा अर्जित पुन्यबल कम हो जाता तुम्हारा तपोबल कम हो जाता मेरी बात मानोगे पुत्र आज्या कीजिये माताश्री तुम्हें अपना सयम बढ़ाने की आवशकता है तुम तपस्या में बैठे अपने पूजी पिता की सेवा में जाओ और जब तक उनकी तपस्या पूर्ण नहीं हो जाती तुम वही रहोगे मुझे अपने से दूर न कीजिये माताश्री मैं तो आपके चर्णों में ही रहना चाहता हूँ पुत्र मैं अपने स्वामी महार्शी भ्रिगों के चर्णों की पुजा करती हूँ जब तुम उनके चर्णों की पूजा करोगे तो वो मेरी ही पूजा हुई मेरी ही सेवा हुई जाओ पुत्र तुम्हे अपने क्रोध पर अंकुष रखने की आवश्यक्ता है और उसके लिए तुम्हे अपने पूजी पिता की सेवा करनी होगी क्योंकि क्रोध महरशी भ्रिगो का दास है जो अग्या माताश्री अपनी मा की आज्या का पालन करने के लिए शुक्राचार्य अपने पिता महरशी भ्रिगो के पास आए और उनकी सेवा में जुट गए परन्तु असुरों द्वारा उत्पन्न की हुई समस्या का समाधान देवताओं ने कैसे किया समस्या के समाधान के लिए सारे देवता ब्रह्माजी के नेतृत्तों में भगवान विश्नु के पास कह प्रणाम प्रपप कल्यानमस्तु हे ब्रम्हाजी, हे देवेंद्र, आप सभी यहाँ, सब कुशल मंगल तो है आप अंतर्यामी हैं प्रभू, आप जानते हैं, असुर स्रिष्टी की रचना में बाधाये खड़ी कर रहे हैं और प्रभू, जब जब स्रिष्टी की रचना में बाधाया आती है, और अधर्म परवत बनकर बहती हुई स्रिष्टी सरिता को रोक लेता है तब आप ही धर्म की संस्थापना करने के लिए और धर्म की रक्षा करने के लिए हम जैसे भक्तों की पुकार सुनकर दोड़े चले आते हैं हे आदिपुरुष, देवताओं का प्रादुर्भाव स्रिष्टी के विकाज के लिए ही हुआ है, परन्तु इन अस्रों के कारण देवताओं का होना न होना एक समान हो गया है ऐसे में हमारी क्या इस्थिती है प्रभू, हम क्या करें, हमारा माल्क दर्शन कीजिए प्रभू हे प्रम्हाजी, ये श्रिष्टी तो परब्रम्न की श्वास निश्वास है, ये तो चलती रहेगी प्रकाश और अंधकार का युद्ध भी शाश्वत है और इन्ही द्वंदों से होकर ही, इस श्रिष्टी का विकास और रास होता रहेगा फिर भी प्रभू, जब अंधकार का प्रभाव बढ़ता है, तो जगत में अधर्म, अत्याचार, अनाचार, अनीद, और आतंक, सर्वत्व व्याप्त हो जाता है और देवी शक्तिया शीर हो जाती है इस समय ऐसे स्थिति बन गई है प्रभू यदि असरों को उनका आश्रे मिलता रहेगा प्रभू तो देवता असरों पर आघात नहीं पहुंचा सकेंगे मैंने भ्रभू पत्नी को समझाने का प्रयास किया था, परंतु व्यर्थ हे ब्रह्माजी, हे इंद्रदीव, आप लोग निश्चिन्थों कर जाई, परंतपस्वी, रिशी श्रेष्ट भ्रिगू की पत्नी को समझाने का प्रयास मैं अवश्य करूँगा प्रणाम तपस्वी, कल्यान मस्तु हे जगत पिता, हे जगतो धारक, हे देवादी धेव विष्णु आपने स्वह्म मुझे दर्शन देकर अनुग्रहीत कर दिया आपके दर्शन मात्र से ही, तीनों लोग पवित्र हो जाते हैं मैं तो धन्य हो गई प्रभू, धन्य हो गई आप तो मन, बाणी और कर्म से भी परे हैं प्रभू, मुझे पताईए, मैं आपकी क्या सेवा कर सकती हूँ हे कल्यानी, मैं एक विशेश उद्देश से ही तुम्हारे पास आया हूँ अहो भागे प्रभू, तुम महा ज्यानी, महर्शी भ्रेगों की पत्नी हो धर्म का तुम्हें अतिसुक्ष्म ज्यान है, इसलिए मैं तुमसे धर्म की दीक्षा लेने आया हूँ जगत पिता भगवान विश्णों को धर्म की दीक्षा देने की शक्ती तीनों लोकों में से किसी के पास भी नहीं है और आप मुझसे दीक्षा लेना चाहते हैं, मेरी परीक्षा लेना चाहते हैं प्रभू नहीं भद्रे, परीक्षा नहीं, मैं धर्म ग्यान की शिक्षा लेने आया हूँ शरणागत की रक्षा करके तुमने जिस धर्म की प्रतिष्ठा की है, मैं उस धर्म की दीक्षा लेने आया हूँ तुमसे मुझे बताओ तो पस्विनी, शरणागत धर्म क्या है? शरन में आये को शरन देना ही शरनागत धर्म है और इस आश्रम का भी यही नियम है जो भी यहां शरनागत होकर आए उससे आश्रे देकर उसकी हर प्रकार से रक्षा की जाए नहीं सुलक्षने आश्रे का ये तक्तु नहीं है और नहीं ये आश्रम का धर्म है आश्रम इसलिए है भत्रे कि जो भी कोई विद्यार्थी ज्यान प्राब्त करनी की इच्छा से आश्रम में शरन पाए आश्रम उसकी रक्षा का भार उठाता हुआ उसे उचित शिक्षा दे दुराचारियों को आश्रे देना ये आश्रम का तत्व नहीं है जो शर्णागद पश्चाताप की भावना से पवित्र हो गया हो उसे अभैदान देना उसकी रक्षा करना शर्णागद धर्म है संसार को ताप देने की इच्छा से आश्रम में आश्रे लेने वाले की रक्षा करना शर्णागद धर्म नहीं है हे सुभगे ऐसे आश्रमों का निर्मान स्रजन के लिए होता है विनाश के लिए नहीं और तुमने उन्हें अभैदान दिया है जो विनाशी तत्व है जो निर्मान में बाधा डालने वाले तत्व है ये सर्वथा अनुचित है परन्तु प्रभू मैं तो अपने पती देव की आज्या से ही अपने धर्म का पालन कर रही हूँ बाध्री महर्शी भ्रिगू परम पिता ब्रह्मा जी के मानस पुत्र है स्रिष्टी रचना का कारे संपन्न कर ले के लिए ही ब्रह्मा जी ने उन्हें निर्मान किया है महर्शी भ्रिगू धर्मक्य है परन्तु इस समय वो आश्रम की परिष्थिती से परिचित नहीं अन्यथा वो तुम्हें धर्म का ऐसा आदेश नहीं देते हे कल्यानी धर्म से संसार की रक्षा होती है दोराचारियों और अन्याईयों को अभय देकर धर्म की दुहाई देना धर्म नहीं अधर्म है धर्म जगत कल्यान है तपस्विनी असुरों को आश्रम में आश्रे देकर क्या जगत कल्यान हो रहा है तुम परमपिता ब्रह्मा जी की बहु हो स्वयम ब्रह्मा जी तुम्हारे पास आये और तुमने उनकी विनिती को भी अस्विकार कर दिया ब्रह्मा जी सिष्टी की रचना कर रहे हैं क्या उन्हे सहयोग देना तुम्हारा धर्म नहीं और क्या तुम अपना धर्म निभा रही हो संसार दियुताओं से विक्सित होता है भद्रे असुरों से नहीं असुर श्रिष्टी के ही नहीं धर्म के भी शत्रू है और उनकी रक्षा को धर्म का नाम देकर तुम अन्जाने में अधर्म कर रही हो हे तपस्विनी सुर असुर प्रकाश अंधकार नीती अनीती सदाचार अनाचार और धर्म अधर्म के इस युद्ध में क्या तुम अन्धकार और अनाचार का पक्ष लोगी अनीती और अधर्म का पक्ष लोगी नहीं भद्रे नहीं असुरों को आश्रम में आश्रे बद्दो उन्हें रक्षा प्रदान न करो कल्यानी मैं तुम्हारे इस चुप्पी का क्या अर्थ लगाँ मैं विवश हूँ प्रभू विवश तो अब तुम मुझे कर रही हो सुलक्षने सज्जनों की सुलक्षा और दुर्जनों का विनाश ये मेरा धर्म है आज तक हर किसी ने तुम्हारे वचन का आदर किया है परतु अब यदि तुमने अशुरों को आश्रे और अभे दिया तो तुम्हारा वचन मिथ्या हो जाएगा ये आश्रम अशुरों की सुलक्षा नहीं कर पाएगा नहीं प्रभू, नहीं मैं स्वयम अपने सुदर्शन चक्र से इस आश्रम में आए असुरों का वध कर दूगा नहीं प्रभू, मैं अपने जीते जी ऐसा नहीं होने दूगी मेरे शर्णा गतों का वध करने से पहले आपको मेरा वध करना होगा धर्म की रक्षा करने के लिए यदि यही आवशक है तो तथास दो तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया तेरी जै हो जै हो जै हो जै हो गंगा मैया तेरी जै हो जै हो जै हो जै हो तंगा मैया यही आवशक कर WiFi ये गंगा मैया तेरी शरण में जो भी प्राणी आया उसका बेड़ा पार लगाया गंगा मैया गंगा मैया निर्बल का बल तेरा ये जल अमृत जैसा सब के लिए इसमें नहा के तन निर्मल हो मन पावन हो जो इसको पिये करें दूबे कभी न उस पैनी की नजया जिसकी तू बन जाए खिवया गंगा मैया जड़ी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया मैं स्वायम अपने सुदर्शन चक्र से इस आश्रम यसा 732ige Green मैं आए असुरों का वद्ध कर दूंगा नहीं प्रभू मैं अपने जीते जी ऐसा नहीं होने दूंगी मेरे शर्णागतों का वद्ध करने से पहले आपको मेरा वद्ध करना होगा धर्म की रक्षा करने के लिए यदि यहीं आवश्यक है तो तथास दूँग गुरुदेव भगवान विश्णू के समझाने के बाद भी जब ब्रिगुपतनी असुरों की सुरक्षा की ढाल बनी रही तो असुरों का आत्मबल और धारस और बढ़ गया होगा हाँ पुत्री असुर तो अब निर्भय हो गय थे मेरा मन प्रसंद नहुआ शंकू जब रिश्य माता ने विश्णू को चेताउनी देते हुए कहा मेरे जीते जी ऐसा नहीं हो सकता मेरे सरनाकतों का अवध करने से पहले आपको मेरा अवध करना पड़ेगा जब विश्णू हुमारा कुछ नहीं विगाड़ सका तो एक तुछ देवता हमें क्या आनी पहुँचा सकते हैं अब दो हाँ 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 हेदे रेंदर हमारी लक्षा करो हेदे रेंदर हमारी लक्षा करो हेदे रेंदर हमारी लक्षा करो आज ये तिनों जीवित नहीं रहेंगे, चलो! जाँ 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 जाँ! हुँए हुँए हुँ हुँ अगनिकुंड यहां पर देवगां के साथ लुका छुपी खेले का मुझे बहुत आनंद मिलता है मुझे तो इंद्र पर बहुत दया आती है जब उसने अपना वज्र निकाला था और कितनी भी वज्टा थी उसके मुख मंडल पर जब हम यहां आकर गुफा में छुक गए और वो अपना पैर पठकता हुआ वापस लौट गया मुझे तो ऐसा लगता है इस आश्रम में आकर हम अमर हो गए हैं ठी कहां तुमने यहां मृत्तु भी हमारे सामने आख उठाकर नहीं देख सकती भगवान विष्णु ने ब्रेगुपतने को जेतावनी दी फिर भी उन्हो असुरों को आश्रम में आने दिया हां वो शर्नागत जो थे फिर देवतावने प्रभू को पुकारा त्राहिमां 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 त्राहिम रक्षा करो प्रभू रक्षा करो प्रभू अपने भक्तों की रक्षा करो प्रभू हे स्रिष्टी पालक स्रिष्टी की रक्षा करो प्रभू स्रिष्टी की रक्षा करो प्रभू प्रभू हमारी विवश्टा और हमारी मर्यादा का उपहास उड़ाया जा रहा है प्रभू यदि असरों को दंड नहीं दिया गया तो स्रिष्टी की रचना सदा के लिए रुख जाएगी प्रभू कि यह प्रभू देवता दिन प्रति दिन दुर्बल होते जाएंगे असरों के माध्यम से अधर्म अनीति अनाचार प्रबल हो जाएंगे प्रभू प्रभू चारो और हाहकार मज जाएगा प्रभू चारो और हाहकार मज जाएगा समस्त्र लोग नश्ठ हो जाएंगे प्रभू हमारी रक्षा करो प्रभू रक्षा करो प्रभू अपने भक्तों की रक्षा करो प्रभू रक्षा करो, प्रभू। मता हमारी रक्षा करो, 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 मता हमारी रक्ष चक्र से हमारी रक्षा कीजिए माता, हमारी रक्षा कीजिए माता। महाश्यी बिवु के आश्रब में तुम पूरी तरह सुरक्षितों हो वत्सु महार्शी ग्रगुव की धर्म पत्नी तुम्हें आदेश दे रही हूं वहीं रुप जाओ यदि मैंने अपने पत्नी धर्म माता धर्म गुरु माता धर्म का मन वानी और कर्ण से पालन क्या है यदि मैंने लक्षमी पती श्री विश्म की निस्वात और निर्पेक्ष भक्ती की है तो हे सुदर्शन रुप जाओ है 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 तुम्हारे पती व्रत धर्म का और भक्ति का आधर करने के लिए सुदर्शन रुप गया है परन्तु सुदर्शन चक्र को रोकने है तू तुमने अपना तपोबल शुनने कर लिया किसके लिए अपना तपोबल गवाया तुमने इन अशुरों के लिए इन अनाचारियों के लिए इन अधर्मियों के लिए इन आत ताईयों के लिए कितने पुन्य व्रत किये होंगे तुमने, कितनी भक्ति की होगी, अपने धर्मों का कितनी सत्तिता से, कितनी द्रिषता से, कितनी तन्मेता से पालन किया होगा कितनी अगनी परिक्षाएं दी होंगी तपस्विली तुमने, और उस परिश्वम द्वारा अरजित की हुई शक्ति, पाय हुए वर्दानों का भल लुटा दिया, उन लुटेरों को बचाने के लिए, उन पापियों की रक्षा के लिए, जो विनाश के सिवा कुछ जानते ही नहीं, यदि दूसरे आश्रमों ने भी धर्म का यही अर्थ मान कर असुरों को शरण देना आरंभ कर दिया, तो अनर्थ हो जाएगा, अनर्थ, तब दान, यग्यन, सब नश्ठ हो जाएगे, शुब कहीं दिखाए ही नहीं देगा, उन्ने का नाम भी नहीं लेगा कोई, यदि मेरी बात समझ रही हो देवी, तो मुझे बताओ, क्या तुम सत्य का पक्ष ले रही हो, क्या तुम धर्म का पक्ष ले रही हो, क्या तुम सचमुच धर्म के मार्ग पर हो, अथ्वा अधर्म के मार्ग पर हो, अथ्वा अधर्म क संकट में डाल दिया है तो फिर चोड़तो समझर्श त्याग दो सारे धर्मों को में और मेरी शरण में आजा तो है हुए हिए मैं तुम्हारे सब संकट दूर कर दो दूंगा दिख हर पाप से मुठ नुया का हर पाप से मुठ कर दूंगा तूंगा है आप तो जीवन अम्रित्यू से भी परे हैं। संपून जगत का मूल कारण है आप। सब प्राणियों के हदय में स्थित। सबकी आत्मा है। संपून भूतों का आद्य, मध्य और अंत। आप ही हैं प्रभू। हाँ, मैं इंद्रियों में मन हूँ और मूल प्राणियों के जीवन शक्ति हूँ। आठ वसुओं में अग्नी हूँ। शब्दों में ओंकार हूँ। सब्तृशियों में महर्शी भ्रिगू में। तो आप शुदर्शन चक्र के मार्ग से हट जाएं। मैं सुदर्शन के मार्ग से नहीं हठूंगी। मैं जानती हूँ, आपके मार्ग से परमधाम से हट जाना है प्रभू। और मैं अपनी मुक्ति के मार्ग से हटना नहीं चाहती प्रभू प्रभू यदि आपके हाथों मृत्यू आई तो मुझे मुक्ष की प्राप्ति होगी मैं जन्म जन्मांतर के चक्र से मुक्त हो जाओंगी है एकल्यानी तुम हीने मेरे सुदर्शन चक्र को रोका है अब तुम स्वयम इसे अपनी शपत से नहीं हटूंगी है यह प्रभू जब आप मेरी आत्मा को इस नश्रा शरीर के बंधन से मुक्त करके अपने परमधाम में आशे देंगे तब आपका सुदर्शन चक्र पेरिशपत से मुक्त हो जाएगा है भक्तों की भक्त इस समय सुदर्शन चक्र की नहीं आपकी कृपादुष्टी की आउशकता है प्रभू क्या आप अपने भक्त की पिन्ती को सुईकार नहीं करेंगे प्रभू मेरी विंती सुईकार कीजे प्रभू सुईकार कीजे तुम धन्य हो तपस्वनी तुम धन्य हो क्युम धन्य हो कि आपकी की तुम धन्य हो कर दो कर दो कर दो कि अपनी माता की मृट्ट्यू का समाचार जब गुरु शुक्राचारी को मिला होगा तो उनको तो बहुत क्रोधाया होगा न हाँ उस समय शुक्राचारी अपनी पिता की सेवा में मगन थे जब एक असुर वहाँ पहुंचा असुर हाँ पुत्री असुर जब भगवान विश्णु ने सुदर्शन चक्र दुआरा शुक्राचारी के पास पहुंच गया रिशीपोत्र, रिशीपोत्र क्या हुआ, रिशीबर अनार्थ हो गया, रिशीपोत्र क्या हुआ, रिशीबर सुधार्षन आश्रम विश्नु आप क्या कह रहें रिश्वर साक्षात विश्णु ऐसा अधर्म करेगा कि तो मैंने सोचा भी नहीं था भगवान विश्णु से अधर्म हाँ भारगव अपने सुदर्शन चक्र से गुरू माता का वद्ध कर दिया उसने गुरू माता गुरू माता अर्थात मेरी माता हाँ भारगव मेरी माता का वद्ध कर दिया नए पिताश्रीप आखे खोले पिताश्रीप आखे खोले महा अनर्थ हो गया है मेरी माता नहीं नहीं जागे पिताश्री जागे क्या हुआ अबच्छ मेरी माता जीवित नहीं नहीं वो हमें सदा के लिए छोड़का चली गई वो हमें छोड़का चली गई पिताश्री जन्म मरन संसार का नियम है बच्छ ये नियम भंग हुआ है मेरी माता ने प्रान चागे नहीं ज़े उनके प्रान लिये गए है उनका वद किया गया है किसने किया उनका वद भगवान विष्णू ने विष्णू ने? पिता श्री आप विष्णू को दंड दीजिए आप तो महा तपस्भी हैं आप विष्णों को भी दंड दे सकते हैं जिसने शंपूर्ण चराचेर जगत व्यापा है उसे में दंड दू Caleb जो सारे प्राणि मात्र का जीवन है, उसे में दंड दू? पिताशडी, आपके इसी भगवान ने मेरी माता का वद किया है. नहीं, पुत्र, नहीं, तुम बहक गए हो. भावना के आधेन, तुम वास्तो भूल गए हो. पेरी मादा का वद हुआ है उनकी मृत्ति हो गई है और विश्णु ने उनका वद किया है यही वास्तव है यही वास्तव है तेरी शरण में जो भी प्राणी आया उसका बेड़ा पार लगाया गंगा मैया गंगा मैया यह गंगा मैया रहर गंदी जै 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 रहर गंदी निर्बल का बल तेरा ये जल अमरित जैसा सब के लिए इस में नहा के तन निर्मल हो मन पावन हो जो इसको पिये टूबे कभी न उस पाणी की नया जिसकी तू बन जाए खे भया गंगा मैया तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया पिता श्री आप आप मिश्णु को दंड दीजिए आप तो महात अपस्री हैं आप मिश्णु को भी दंड दे सकते हैं जिसने संपूर्ण चराचर जगत व्यापा है उसे मैं दंड दूँ जो सारे प्राणी मात्र का जीवन है उसे मैं दंड दूँ पिता श्री आपके इसी भगवान ने मेरी माता का वद किया है नहीं पुत्र नहीं तुम बहग गए हो भावना के आधीन तुम वास्तो भूल गए हो मेरी माता का वध्व हुआ है उनकी मृत्त्य हो गई है और विश्णुने नहूं का वध्ष किया है यहीं वास्तव है। नहीब पुत्र यह वास्त्व नहीं है, हाँ पुत्र तुम अना वश्य की जीवन-मरण को महत्व दे रहे हो, भगवान विष्णु जीवन-मरण से परे है, जीवन मिर्त्यू उनके लिए कोई महत्व नहीं रखता और तुम भी जीवन मिर्त्यू को महत्व देना छोड़ दो क्योंकि जहां आरंभ है वहां अन्त है जहां जीवन है वहां मिर्त्यू है और जहां मिर्त्यू है वही से नया जीवन शुरू होता है तुम्हारी माता तो जन्म जन्मांतर के चक्र से मुक्त हो गई है अब वो जिवन मृत्यू की चक्र से परे है पुत्र भगवान विश्णु ने अपना धर्म किया है धर्म की संस्था अपना करना अधर्मियों का नाश करना ये प्रभू का धर्म है तुम्हारी माता और भगवान विश्णु दोनों अपने अपने धर्म का पालन कर रहे थे जब तुम्हारी माता को अपनी भूल का पता चला तो उसने अपनी भूल स्विकार करते हुए आत्म समर्पन कर दिया भगवान विश्णु ने उसका वद नहीं किया पिता श्री आप विश्णू का साथ दे रहे हैं एक तपस्वी किसी का साथ नहीं देता पुत्र वो केवल धर्म और धर्मग्यों का साथ देता है आप उन्हें दंड नहीं देना जाते हैं तो न सही परन्तों मैं विश्णू को उसकी इस दंडता के लिए अश्य दंड दूँगा आप भद के धर्म का पालन कीजिए मैं अब पुत्र धर्म का पालन करूँगा प्रणाम प्रभु क्रोध ने मेरे पुत्र की पुत्धी को अज्ञानता के बादलों से ढख दिया है इतना समझाने पर भी वो आप ही को दोशी मान रहा है शुक्र की मनोदशा देखते हुए उसके कटू वच्रों पर ध्यान ना दीजे प्रभु उस पर अपनी किरपा बनाए रखि आप व्याकूल मतोईय महरशे इस समय शुक्र को शुष्क ज्ञान की नहीं कूमल मीठी और स्नेह से भरी सांत्वना की अवशक्ता है मैं देवी गंगा से कहता हूँ वो आपके पुत्त पर मा की ममता बरसाएंगी तो शुक्र का क्रोध शान्त हो जाएगा प्रभू क्या अग्या है थेवी आप जानती है आपको क्या करना है जो अग्या प्रभू क्या अग्या है क्या अग्या है ये आग जो आज मैंने अपनी मां की जिता को लगाई है मेरी मां की जिता की आग तो बुच जाएगी परन्त मेरे हिजए में जो प्रतिशोद की आग है वो यूगों यूगों तक यूँ ही जलती रहेगी विश्णु हत्यारे अपने आपको सबसे बड़ा भगवान भोलता है और पाप करता है मां पापियों से भी बड़ा निर्लच एक निर्पराद इस्त्री के हत्या करते समय लाज नहीं आई तुझे एक रिशी पत्नी का वद्ध करने के लिए अपना सुदर्शन चक्र छोड़ते समय हाथ नहीं कापे तेरे क्या अपराद था मेरी मां का यही कि वो देवताओं और अशुरों से बराबर का वैवा रखती थी उसके मन में कोई भेदभाव नहीं था जितना वाद सल्ले वो देवताओं पर लुटाती थी उतना ही अशुरों पर बस ये कुटिल देवताओं से सहन नहीं हुआ और तुने उनकी प्रशंसाआ पाने के लिए कि पेरी मता मैवां का वद्द कर दिया कैंधरमी अपने आपको धर्म रक्सक कहता है तो तो धर्म भग्षक है धर्म भग्षक अपरादी Хै तू तो यह तुमने भैंकर भाप किया है और तुम्हें इस पाप दंड मिलेगा अवश्र मिलेगा ए ब्रह्मान ए शिवशंकर क्या कोई सत्य का साथ नहीं देगा क्या कोई इस कपनी विश्रू को दंड नहीं देगा समझ गया समझ गया मैं सब तेरे अधीन हैं कोई तेरे विरुद्ध बोलने का साहस नहीं करता अरे सारा प्रमान्धी चुपी क्यों न साथ ले परन तु ये शुक्राचार्य चुप नहीं बखेगा मैं भार्गव शुक्राचार्य तु मैं अभी इस इक्षण ये श्राब देता हूं ठेरो वत्स ये तुम क्या कर रहे हो वत्स गंगा हां मैं गंगा तुम्हारी गंगा मैया नहीं तुम मेरी मैया नहीं हो नहीं हो तुम मेरी मैया मेरी मैया तो ये थी जिसकी कोक से मैंने जर्म लिया जिसकी कोद में मैं पला जो मेरी एक मुस्कान पर अपनी हसी लुटा देती थी हां मैया चोटा सा दुख जिसके मन की वेदना बनकर आखों से अश्रुधारा के रूप में पहने लगता था मेरी ऐसी परम प्रिये माता का हत्यारे विश्णु ने वद्कर दिया उस पापी ने नहीं वद्स को जो दूसरों के पाप नाश करते हैं प्रभु तुम तपस्वि हो तपस्वियों के मुक्ष्य विष्ण पहना चाहिए जब मुझे अमृत पिलाने वाली मेरी माता ही नहीं रही तो मेरी जिवा से अमृत कैसे बहेगा अब तो केवल विश बहेगा हां गंगा मेरी जिवा सर्प बनकर विश्णू और समस्त देवताओं पर डंक एक पुत्र के लिए अपनी माता का महत्वक्त क्या है मैं भली भाती जानती हूं वत्स और मैं तुम्हारे दुख में सहभागी हूं सहभागी सब कहने की बाते हैं पीडा में कोई सहभागी नहीं होता कोई किसी का दुख नहीं बाठ सकता गंगा मेरी माता की मृत्यू का दुख तभी कम होगा जब मैं विश्णू का विश्णू लोग सहीद विध्वन्स कर दूँगा विश्णू मैं तुम्हें श्राब देता हूं किसी श्राब दे रहे हूं वत्स जो सुवयम जन्म दाता है और सुवयम मृत्यू दाता जिसके लिए जन्म मरण कोई महत्व नहीं रखता समस्तर श्रिष्टी जिससे उत्पन हुई है उसी को श्राब दोगे जिसका कोई आद्ध नहीं कोई अंद नहीं उसे श्राब दोगे जो ताप, काल और श्राब से परे है जिसके कारण श्राब सत्य होते हैं उसे श्राब दोगे वद्स भावना सागर से बाहर निकलो और सत्य को पहचानो तुम्हारी माता का वद्स नहीं हुआ उसे प्रभो के परमधाम की प्राप्ति हुई है भगवान ने तुम्हारी तपस्वी मा को जन्म जन्मांतर की चक्र से मुक्त कर दिया है शब्दों का खेल खेल कर मुझे भ्रहमित करने का प्रयत्मत करो गंगा यदि विश्णु से मुक्ति करता है तो मैं भी विश्णु को ऐसी ही मुक्ति देना चाहूँगा अपना हट छोड़ दोवच और प्रभू की लीला को पहचानो पहचानता हूँ मैं उस विश्णु की लीला को और उसकी भीजा को मैं ही समाप करूँगा प्रभु तुम्हें सदबुद्धी प्रदान करें नहीं चाहिए मुझे सदबुद्धी नहीं चाहिए मुझे तुम्हारा उपदेश मुझे जो करना है मैं वही करूँगा पुत्र माता से रूट सकता है मा पुत्र से नहीं रूटती मुझे तुम्हारे कल्यान की सदा चिंता रहेगी वद्स अतहेवं मैं तुम्हें अपनी द्रिष्टी से कभी ओजल नहीं होने दूंगी विश्णू तुम मेरे ख्रोध को तेरी गंगा के शीतल सुमाव से शांत करना चाहते हो परंत तुम्हें दंड दिये बिना मेरा क्रोध शांत नहीं होगा मैं भार्गाव शुक्राचारी तुम्हें अभी इसी ख्षण चाप देता हूँ कि तुम विश्णू पद से बद्चित हो जाओ हे ब्रिगुपुत्र तुम्हारे शाप की मर्यादा की रक्षा करने के लिए मैं विश्णू लोग छोड़कर आ गया हूं यद्दिपी मैं शाप ताप काल से बहुत दूर हूँ यह शाप मेरे ही कारण सत्य होते हैं क्योंकि मैं तपस्यों के वचन को मिध्या नहीं होने देता यहां खाली हाथ आकर मैंने तुम्हारे तपोबल का आदर किया है पुत्र तुम्हारी तपस्वनी मा को मैंने जन्म जन्मांतर के चक्र से मुक्त कर दिया अब वो मेरे परमधाम को प्राप्त हुई है यदि तुम हत्या को मुक्ति का सुनहरा रूप देना चाहते हो तो मैं भी तुम्हें मुक्ति दूँगा मैं अपने संपूर्ण यक्यों और तपोबल से तुम्हें मुक्त कर दूँगा प्रयत्मधि मत करना भारगव मुझे भस्म करने के संकल्प से पूर एक बार फिर विजार कर लो हे वत्स प्रारब्ध पुन्य के संचे से बनता है उसे क्रोध की अगनी में जलाकर नस्ट मत करो हे मनस्वी भारगव अज्ञान के ऐसे अंधे कुए में नजागिरो जहां से उठना और निकलना असंभव हो जाए असंभव को संभव कर दिखाऊंगा मैं मैं इस संसार से तुम्हारा अस्तित्व ही मिटा दूँगा अंकार की नित्रा से जागो भारगव तभी तुम्हें धर्म की पुकार सुनाई देगी विश्णू इस समय मुझे केवल एक ही पुकार सुनाई दे रही है पुत्र धर्म की पुकार वो पुकार है तुमसे प्रतिशोद की पुकार हे पुत्र इस समय तुम्हें यक्यबल और तपोबल की आवश्यक्ता नहीं है बलकि एक ऐसे गुरू की जो तुम्हें ज्यान की सिक्षा देकर तुम्हारा अज्यान मिटा दे तुम्हारा कल्यान हो वत्स कल्यान हो कहकर मेरे खाव पर नमक छुड़कता है अत्यारे ये भारगव शुक्राचारे है आज से बलकि इसी समय से दुभारा परम्चत्रू है हाँ मैं इस संसार से वेशनमी प्रभाव को बदल कर नस्ट प्रस्ट कर दूँगा मैं तुभारे देव लोग को समाप्त कर दूँगा आज देओव है और प्राबल प्रस्ट कर दूँगा ओम फिम खेंड़ीरो है आज प्राबल प्रस्ट कर दूँगा आप दो 지ィ अविव को ने तो न शुख दिसना राम कृडेव जाओ, देव लूग को नश्ट कर दो, जाओ जो क्या गृडेव हुँ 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 किस पर विजय बामी है मुझे देवताओं पादेव देव लोकनस्ट करना है तुम्हें यह तुम क्या कर रहे हो वाज्स महाज्यानी होकर अज्ञान के अंदकार में भटकना तुम जैसे रिश्यों को शोभा नहीं देता हे भारगव तुम्हारे जैसे परम तपस्वी के अंदर यह विनाशक प्रवृत्या कहां से आ गए हो तुम्हें तो अपने तप समर्थ को सृष्टी के कल्यान में खर्च करना चाहिए परन्तु तुम अपने तप समर्थ का दुरुप्यों कर रहे हो वत्स तुम्हें अधर्म के मार्ग पर अगरसर होता देखकर मुझे बहुत दुख हो रहा है अपनी माता का कहां मानो और इन विनाशक प्रवृत्यों का त्याग कर दो देवी गंगा ये तो अपनी अपनी दृष्टी है किसी को धर्म में अधर्म दिखाई देता है तो किसी को अधर्म में धर्म गंगा तुम जिसे दब समरथ्य का दुरुप्योग कह रही हो न वो असल में मेरे दब समरथ्य का सदुप्योग है गंगा येरे और कुटिल विश्णु के बीच में मत आओ मैं उस कुटिल विश्णु और उसका साथ देने वाले देवताओं को अब कभी जैन से नहीं बैटने दूगा मैं भी तो देवी हूँ क्या तो मुझसे भी अपनी शत्रुता निकालोगी मैं तुम से भी शत्रुता करूँगा अपनी माता से हाँ तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया तेरी शरन में जो भी प्राणी आया उसका बेडा पार लगाया गंगा मैया गंगा मैया ये गंगा मैया जर हर गंगे जय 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 हर हर गंगे निर्बल का बल तेरा ये जल अमरत जैसा सब के लिए इसमें नहा के तन निर्मल हो मन पावन हो जो इसको पिये डूबे कभी न उस पारी की नया जिसकी तू बन जाए खे वैया गंगा मैया तेरी जय हो जय हो जय हो गंगा मैया गंगा मेरे और कुटिल विष्णू के बीच में मत आओ मैं उस कुटिल विष्णू और उसका साथ देने वाले देवताओं को अब कभी जैन से नहीं बैठ ले दूगा हाँ अपनी प्रतिशोद की अगनी में जलाकर सब को भस्म कर दूगा मैं भी तो देवी हूँ क्या तो मुझसे भी अपनी शतृता निकालोगे हाँ मैं तुम से भी शतृता करूँगा अपनी माता से शतृता में संबंदों का कोई मोल नहीं होता और फिर तुम तो केवल देवताओं की माता हूँ मेरी माता का तो विष्णू ने वद कर दिया गंगा विष्णू का नाश ही अब मेरे जीवन का परम लक्ष है वत्स मैं फिर कह रही हूँ कि तुम्हारी जैसे महा तपस्वी महा ज्यानी को सदा विष्व कल्यान की भाशा बोलनी चाहिए परंतु मुझे इस बात का खेद है कि तुम विष्व विनाश की भाशा बोल रहे हो केवल भाशा ही नहीं देवनाश दे तु मेरी सोच मेरा कर्म मेरा तपवल और मेरी सारी शक्तियाँ अब असुरों का साथ देंगी असुर भी तु मेरी संतान है तुम असुरों का साथ दो इसमें मुझे कोई आपपती नहीं है परतु असुरों का साथ विनाश के लिए नहीं धर्म के मार्ग भक्ति के मार्ग पर लाने के लिए उनका मार्ग दर्शन करो इससे मुझे परम आनंद प्राप्त होगा नहीं गंगा नहीं, अब मैं तुम्हारी मीठी मीठी बातों से बहलने वाला नहीं, मैं ऐसा कोई कारे नहीं करूंगा, जिससे तुम्हें या देवताओं को आनंद की अन्भूती हो, मैं असरों की शक्ति बनकर बक्ति का प्रकाश इछील लूँगा, हाँ वत्स, मैं देवी गंगा, तुम्हारी माता होने के नाते, आखरी बार समझा रही हूं, कि सर्श्टी के कारे में बाधा डालने का अधर्म ना करो अधर्म? है? मैं तो अपने खुत्र धर्म का पालन कर रहा हूं, इसमें मुझे कोई अधर्म दिखाई नहीं देता हे असुर राज, हे असुर लोग वासियो, मैं भार्गव शुक्राचारी, तो है देवताओं की विरुद, अपना आशिर्वाद देना चाहता हूँ मैं शुक्राचारी, अपनी परम्प्रिय माता की स्पृति की शपत लेकर, तुम्हें ये विश्वास दिलाता हूं, याज से मैं और मेरा तब सामर्थ अस्रो का है, और सरवदा अस्रो के ही काम आएगा, हाँ प्रणाम गुरु शेष्ट, विजयी भाव, अधर शेष्ट, यदि आप जैसा महा तपस्री अस्रो का गुरु बन जाए, तो अस्रो के विजयी ही विजय है, तथा अस्रु, गुरु पत स्विकार करते ही, शुक्राचारव ने आपने अस्रु रशिष्यों को आदेश दिय जाओ असुर राज, तुम्हारा ये गुरु तुम्हें ये आदेश देता है, कि देव लोक में तराही तराही मचा दो, इंदर लोक को ध्वस्त कर दो, फुमेर के कोश को लूप लो, और सिष्टी के निर्मान को रोक दो, जो आग्या गुरु स्विष्यों, मेरे आदेश क पालन करो, मेरा दो बवला पिनक्सा करेगा झालना करेखा बवला बड़नार में और स्विष्यों! यहाहाँ आज़। झाल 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 के झाल झाल को झाल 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 वर रजाज चकुआ। हाँ जगले तराब में रखे रुड़ाल रखे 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 रह Bevू कि अज़े देव आधिदेव असुरों को रोकिये नहीं तो अनर्थ हो जाएगा प्रभू क्या हुआ ब्रम्यदेव कि आज देवताव के मुखबंदल पर चिंता की घटाएं क्यों दिखाई दे रही है कैलाश्मत अकस्मात असुरों को ऐसी शक्ति प्रदान हो गई है कि उनके आक्रमनों को रोकना देवताओं के वश में नहीं है किसने प्रदान की उन्हें ये शक्ति मार्शी भिलिगू के पुत्र ने क्या भारगव असुरों का साथ दे रहे हैं उन्होंने असुरों का गुरूपत भी स् को सिरिष्टे के निर्मान कायर में बादर डालने के आदेश भी दे दिये हैं ब्रिगुपुत्र का ये दुस्सास भारगाव ने तो अपने तपोबल के आश्रे पर भगवान विष्णु को भी ललकार दिया है प्रभू इतना अंगार क्रोध में वो इतने अंदे हो गए है क कि प्रभू की लीला भी दिखाई नहीं दे रही उन्हें प्रमदेव क्या किसी नहीं बताया नहीं कि उनकी माता को प्रभू के परमधाम की प्राप्टी हुए बहादेव साक्षात महार्शी भ्रगु ने उन्हें बताया परंतु भार्गव ने अपने पिता की भी अभग् कर सकते हैं कि रख्षा कीजे प्रभू हमारी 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 रख आप सब निश्चिंत हो जाईए मियाग्यो को दस्त करतो कर दो कर दो किसने मेरा यग्य थष्ट किया किसने मैंने भारगव मैंने अपने क्रोध पर अंकुष लगाईये भारगव अंकुष मेरा यग्य थष्ट करता है और मुझे ही क्रोध पर अंकुष लगाने को बोलता है यग्य का नाम हलाई से जुड़ा हुआ है भारगव और आपने असुर्शक्तियों का निर्मान करके आदिदेव शिवशंकर को रुष्ट कर दिया है अताह उन्होंने मुझे आपको बंदी बनाकर ले जाने का आदेश दिया है तो आप हमारे साथ चलिए मुझे कोई बंदी नहीं बना सकता नंदी देव तुमने मेरा यग्य नस्थ कर दिया है यग्य बन नहीं मैं भार्गों शुक्र तुम्हें आदेश देता हूं कि तुम तद्गाल यहां से चले जाओ नहीं तो मैं तुम्ही को बंदी बनाकर भोले लाप सिवशंकर को भेट कर दूगा आप नहीं चलेंगे तो मुझे विवाश होकर तुम्हारी विवस्ता मुझे कोई हानी नहीं पहुचा करती कोई नहीं इन्धे बंदी बना लो कि अगा कि अगा कि अगा कि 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 अगा तूल कि अगot कि अगा कि अगा कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो वर गुट झाल हुट कर दो कर दो कर दो खबता है झाल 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 महादेव शिवशंकर की जय हो! महादेव शिवशंकर की जय हो! हे देवाधी देव आपने अपने पाणी से अर्थात हाथ से त्रिशूल को धनुष का आकार दिया। इसलिए आपका ये धानुष समस्त लोकों में पिनाक नाम से प्रसिद्ध होगा और आपको सभी पिनाक धारी कहेंगे। क्या है तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया तेरी जै हो जै हो गंगा मैया तेरी शरन में जो भी प्राणी आया उसका बेड़ा पार लगाया गंगा मैया गंगा मैया निर्बल का बल तेरा ये जल अमरत जैसा सब के लिए इस में नहा के तन निर्मल हो मन पावन हो जो इसको पिये दूबे कभी ना उस पाणी की नया जिसकी तू बन जाए खे मैया गंगा मैया तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया बार कर 5 कि नार कर 5 मिल जै हो जै बार कर 16 में जगंगा मैया बार कर 5 कि बार कर 12 नार कर 20 तू लनक मैँ प्रबलोक्त कर 1 नार को जै हो बर दीन कमखे aja झाही झाहीं झालोग है? झाहीं परन दड़ीं परहीं 5 tomar म Τοय मुपस्थ प्डूल को यह झालोग है कि भागवान शेव तपस्या में मगन हो गए और गुरु श्रेष्ट शुक्राचारे उन्हें बाहर आने का मार्ग नहीं मिल रहा था भगवान शेव ने अपने योग सामर्थ से शरीर के सारे द्वार बंद कर लिये थे उदर गंगा मैया शुक्राचारे के दुख से दुखी होकर उमा माता के पास पहुंचे दीदी आप कि प्रणाम दीदी क्या बात है दीदी आपके चैरे पर चिंटा की रिखाई क्यों दिखाई दे रही हैं उमा संग्तान की व्यथा मतों को व्यथित कर देती है और उसकी चिंटा से मधा चिंथित दिखाई देती है सम्तान की विथा अब किसकी बात कर रही है भार्गव शुक्राचारे की ओमा तुम तो जानती हो भार्गव शुक्राचारे ने असुरों का गुरुपत ग्रहन कर लिया है इससे महादेव बहुत रुष्ट है त्रिनेत्रधारी ने जब अपना तीसा नेत्र खोला तो भार्गव भाईभीत होकर उनके त्रिशुन में जाचुपा जब महादेव के उस पर नजर पड़ी तो उमा ने उसे अपनी हतेली से उठा कर अपने उधर में डाल लिया और तपस्या करने लगे उसे वहीं रहने दीजे डीडी महादेव ने जो किया ठीखिए किया होगा ना परांतो उमा महादेव की तबस्या का तेज उससे सहन नहीं हो रहा देखो उस बेचारी की क्या दशा हो गई है भुले नात की तेजागनी में वो जल कर भस्म हो जाएगा उमा मुझसे ये द्रिश्य सहन नहीं होता वो जल रहा है उसे जलने देजिए भारगव शुक्र के क्रोद और उसके उद्दिता का कुछ तो दंड उसे मिलना चाहिए ना परंतु उमा ऐसी कौन सी माता चाहेगी कि उसका बेटा संकट में रहे शुमा कीजिए दीदी आप अपने आपको उसकी माता मानती है परंतु वो तो आपको अपनी माता नहीं मानता ना उससे क्या मैं अपनी ममता से मूह मोड़ सकती हूं उमा संक्तान यदि अपने स्तर से गिर जाए तो क्या माता भी अपने स्तर से गिर जाएगी माता कु माता ना भावती अंततह अपने से चाहती क्या है दीदी उमा मैं अकेली महादेव की तपस्या को भंग करने का सास नहीं कर सकती क्यों ना हम दोनों महादेव से हारगव शुक्रचारे की मुक्ति की प्राठना करें जैसे आपके आगे दीदी आईए है महादेव है भोलेनाथ है देवाथी देव अपने तपस्या से जागे भोलेनाथ हमें अनकरहित कीजिए महादेव हमें अनकरहित कीजिए भद्रे उमा देवी गंगा क्या बात है अज समय हमें पुकारमे का क्या कारण है मुझे क्षमा कर दीजे भोलेनाथ मैंने आपके ध्यान में बाधा डाली परंतु भोलेनाथ मेरी ममता ने मुझे आपके तपस्या में बाधा डालने पर विवश्च कर दिया है आप तो जग दुनों आपकी ही संतान हैं परंतु आप किसके कारण विवश हो गई हैं प्रभू भारगव शुक्राचारी की कारण दीदे विवश हो गई हैं है महादेव भारगव शुक्राचारी इस समय बहुत संकट में हैं जलने दोस अधंड अंकारी को उसने देरताओं के साथ विश्वास घात किया है स्रिष्टी स्रजन की विरोध करने वाले को धन मिलना आवशक है परन्तु महादेव एक मा अपने पुत्र को तड़पते हुए नहीं देख सकती हे प्रभू मेरे पुत्र पर कृपा कीजिए जो कृपा का पात्र नहीं उस पर कृपा करने को कह रही है आप प्रभू भार्गव शुक्राचारी के अनपस्थिती में भगवान विश्णु ने भार्गव की तबस्विनी माता को परम लोग प्रदान कर दिया जिससे उन्हें क्रोध आ गया परन्तु क्रोध किसे नहीं आता प्रभू हे त्रीनेत्रधारी हे प्रलेकारी क्रोध की सीमर को आपसे बढ़तर और कौन जान सकता है प्रभू इसलिए मेरी आपसे प्रात्ना है अपनी संतान के दुख्स से दुखी एक मा के पुकार सुनिये और भार्गव शुक्राचारीय को क्षमा कर दीजे प्रभू उसे मुक्त कर दीजे देवी गं प्रभू प्रोध कारीयो और इसे मुक्ति भी देता हूं यह क्या कर रहें प्रभू अपने ही पुत्र का वद करेंगे मेरा पुत्र हां महादेव सभी प्राणियों में एक माही ऐसी है जो संतान को अपने पेट में धारन करने की एक शमता रखती है मैं ठीक कह रही हूं न उमा हां दीदी आप बिलकुल ठीक कह रही है प्रभू आपने भारगव शुक्राचारे को अपने पेट में धारन किया है न हां महादेव अब भारगव शुक्राचारे आपका पुत्र बन गया है और आप आप भारगव शुक्राचारे के माता समान पिता बन गये हैं वो तो उस समय करोध में आवश्यक तो नहीं कि करोध में नाशी नाश हो और महादीव के करोध में तो स्रिजन और पालन भी संभव है देवी गंगा देवी उमा अंतता आप दोनों चाहती क्या है भागवन आपके करोध के कारण भारगव शुक्राचारे को जो कष्ट सहन करने पड़े उन कष्टों का निवारन यदि मृत्यू से होगा तो आप भूलिना कैसे कहलाएंगे अपने नाम की सार्थक्ता के लिए अवश्य ही आपको भारगव शुक्राचारी को आशिर्वाद रूपी को वर्प्रदान करना चाहिए जिससे ये अपने सारे कष्ट मैं तुम्हें वर्दान देता हूँ कि मृत्तु तुम पर कदापी विजय प्राफ नहीं कर सकेगी धन्यवाद भगवन आपकी कृपाद रिश्वी साधा मुझ पर बनी रहे उस समय से ही भार्गव शुक्राचारे भगवान विश्णु को अपना परमशत्रू मानने लगे थे प्रभू से प्रतिशोध लेने की भावना से भार्गव शुक्राचारे जैसा महान तबस्वी भी असुरों का साथ दे रहे हैं अपने तब से अरजित बल असुरों को प्रदान कर रहे हैं और असुरों के उन्नती और भलाई के लिए अग्रसर रहे हैं अब समझ में आया महारिशी कि गुरुदेव शुक्राचारे प्रहलात के जन्म का विरोध क्यों कर रहे थे पुत्री अब तुम्हें सतर्क रहना होगा भारगव शुक्राचारे प्रहलात पर घहात करने के लिए उचित अनुचित कैसे भी प्रयास करते रहेंगे जिस सपोले को जन्ग लेने से पहले ही हमें मृत्यु के मूँ में ढकेल देना था महारानी वो सपोला अर्थात प्रहलाद कयादों का पुत्र मदुछंदा के आश्रम में जन्म लेकर हम असुरों के विनाश को अमंत्रन दे रहा है गुरु देव यही चिंदा तो मुझे भी व्याकुल कर रही है मुझे भी क्योंकि मैं भुष्य के गर्व में छुपी इस प्रहलाद रूपी असुरों की मृत्यू को देख रहा हूं इससे अनभिग्य असुराज तो अपनी तपस्या में लीन है परन्तु गुरु देव असुराज हरन्य का श्यक्तो असुरों के हिक के लिए आपका आशिर्वाद ग्रहन करके घोर तपस्या कर रही हैं इसलिए तो मैं अधिक चिंतित हो महारानी व्यदीत होने वाली हर घड़ी हर पल मुझे असुरों के सरुनाश का भयंकर दिर्श दिखाते हैं जिसे ये प्रहलाद अपनी हर सांस के साथ भीषण से भीषण तर बनाता जा रहा है और मैं भारगाव शुक्राचार्य जिसके तपवल के कारण सारे देवदा भैवीत होते हैं आज मधुछंदा के आश्रम में प्रहली बने अग्री चक्र के कारण असुर्शत्रू प्रलाद का बाल भी बांका नहीं कर सका मैं आश्रम में प्रवेश नहीं कर सकता नहीं कर सकता मैं प्रवेश गुरुदेव आप आश्रम में प्रवेश नहीं कर सकते हैं लेकिन प्रहलाद तो आश्रम से बाहरा सकता है वो कैसे वो कैसे युवराज गुरुदेव आपने महान तपोबल अर्जित किया है यदि इस अर्जित तपोबल से एक बार आप प्रहलाद को उस अगनी चक्र से बाहर निकालने तो मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि प्रहलाद को काल के गाल में जाने से कोई नहीं रोग सकता मैं अपनी तलवार से उसका वद्ध अवश्य कर दूँगा ये कारे इतना सरल नहीं है युवराज इसके लिए मुझे अपना संपूर्ण तपोबल दाओं पर लगाना होगा इसलिए मैं अपने तपोबल को शुन्य करने का संकल्प तभी लूँगा जब मुझे ऐसी आपात स्थिति का आभास होगा जब उसका उप्योग किये बिना कोई चारा न रहे तभी मैं अपने तपोबल का अंतिन प्रियोग करूँगा कि आपकी माताशी के हथ्यारे विष्णू को परास्त करना परम आवशक नहीं है अगरुदेव महारानी, विष्णों को परास्त करना परमावशक है, परमावशक है, मेरे पास स्तंभन, संमोहन, आदि मंत्रों की संपदा भरी पड़ी है, मैं अपनी योग सिध्यों का प्रयोग करके, अपना संपूर्ण तप उबलदाओं पर लगा दूँगा, और प्रहनात को मनुछन्दा के अगनी चक्र से बाहर ले आउंगा, युवराज, अपनी तलवार की धार तेज खरो, विष्णों के अंश, और गंगा के आशिरवाद को, समूल नष्ट करने का यग्य करने जा रहा हूं मैं, यग्य, हाँ, खरो प्रह जह, कि अवगे चर बलता के अवगेर के अथा जाळ, युवराई, प्रुपस्वफस्पाद केने जा आवी टे खरो, बलता के अव âuुछ से Salutवराब तेव रिशी भार्गव शुक्र अचारे अपने स्विनाशकरी यग्य में अनर्थ की अहूतियां डाल लहें हैं देवेंद्र जब प्राणी पूर्णत क्रोत के आधीन हो जाता है तब उसे अर्थ अनर्थ का ज्यान नहीं होता वो अपने स्वार्थ के अनुसार अर्थ अनर्थ की परिभाशा बदलता रहता ऐसा व्यक्ति जगत के लिए कल्यान कारिस्त नहीं हो सकता इस समय शुक्र अचारे की भी यही देशार है परंतु मैं भार्गव शुक्र अचारे के इन विनाशक संकल्पों को कभी पूरा नहीं होने दूगा मैं उनके यज्ञान शंठान को भंकर के ही दम लूगा पुलली पले पले आंपूर इसवाँ! पांपूर इसवाँ! हुआ हुआ तेरी जै हो जै हो जै हो तंगा मैया तेरी जै हो जै हो जै हो तंगा मैया ये गंगा मैया तेरी शरण में जो भी प्राणी आया उसका बेड़ा पार लगाया गंगा मैया ये गंगा मैया निर्बल का बल तेरा ये जल अमर्त जैसा सब के लिए इस में नहा के तन निर्मल हो मन पावन हो जो इसको पिये दूबे कभी न उस पाणी की नया जिसकी तू बन जाए खे वैया गंगा मैया तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया शुकर अचारे के इन विनाशक संकल्पन को कभी पूरा नहीं होने दूगा मैं उनके यज्जानुशंठान को भंग करके ही दम लूँगा लीम लीम प्रकटें प्रकटें आगमूर्ति स्वाह कि आप यग्यमें बाधा डालेंगे इसका अनुमान भारगव शुक्राचार एको पहले से ही था इसलिए उन्होंने अपने तपोबल से यग्यको पहले से सुरक्षित कर लिया है वो देखिए देवेंद्र कि प्रोध और शत्रुता के भाव ने धीमक बनकर भारगव शुक्राचार के बुद्धी को ही चाट लिया है कि वो अध्यानियों की तरह चेश्टा कर रहे हैं कि प्रभु के परमभग कि प्रहलात का विनाश करने का शुर्यंत्र रच कर वो आशुरी प्रविर्तियों के आधीन हो गये हैं डेवेंद्र अब उनका अधोपतन निश्चित है कि अध्यानियों कि तुम्हारा कल्यान हो वत्स वत्स मुझे देवी कहने से यदि तुम मैया कहते तो मेरे मन को अधिक संतोष प्राप्त होता मम्ता की आड़ लेकर मुझे ब्रहमित करने आई हो ब्रहमित तो तुम पहले से ही हो गए हो वत्स इसलिए तो शिवजी ने तुम्हें दंद देने हितु अपने उदर में डाल लिया था हे देवी गंगा केवल तुम्हारे कारण भगवान शिवजी ने मुझे जीवन डाल दिया केवल तुम्हारे ही कारण शिव जी ने मुझे मृत्यू के आधिन करने की बजाए अम्रत्रुव का वर्दान देकर अनुगरहित किया मैं इतना कृतज्ञ नहीं हूँ देवी गंगा के उपकार करने वाले को धन्यवाद भी न कहूँ मैं असरों के हितों की सुरक्षा करने में इतना हुलज गया कि तुम्हें धन्यवाद देना भी भूल गया क्या एक माता और संतान के बीच अपचारिता की आविशक्ता है तुम्हें शिव जी की तपस्या के तेज से शिव जी के पेट में जलते हुए देखकर मेरा माता का रिदे किस तरह जल रहा था यह तुम नहीं समझ सकोगे वच्ष एक माता अपनी संतान के मार्ग को सहज करने के लिए अपनी पलकों से उसके पत पर बिखरे कंकरों को उठाती है फिर मैं तुम्हें शिव जी के पेट में जलते हुए कैसे देख सकती थी अपनी संतान पर नी स्वार्थ ममता लुटाना यही माता का धर्म है मैंने भी उसी मात्र धर्म का पालन किया है वच्ष मेरे रिदय में तुम्हारे प्रतीव वातसल्य और ममता के अतिरिक और कुछ नहीं है इसलिए मैं अपने वातसल्य का हाथ देकर तुम्हें अधर्म से धर्म के मार्ग पर ले जाने आई हूँ मैं तो धर्म के मार्ग पर ही हूँ देवी गंगा और मैंने कोई अधर्म नहीं किया माता याचक बनकर अपने पुत्र के द्वार पर छोली पहला कर खड़ी है और पुत्र उसे निराश कर रहा है बस बस करो देवी गंगा मैं तो यह कलपना भी सहन नहीं कर सकता माता तो एक महान दाता होती है वो न केवल जन देती है बलकि संतान को जीवन भी देती है मैंने भी तो तुम्हें जीवन दिया है मेरे कारण ही तो तुम्हारा पुनरचनम हुआ है मैं तुम्हारी माता ही हूँ, वत्स. मैं चाहते हूँ, तुम बगवान विश्णों से दुवेश करना, छोड़ दो. मैं चाहते हूँ, तुम भगते माल को स्विकार करो. नहीं. यह कदापी नहीं हो सकता, देवी गंगा. अपनी माताको निराश करोगे? मैं विवश हूँ देवी गंगा, मैं विवश हूँ मैं प्रतिग्या बद्ध हूँ एने विश्णु को धस्त करने का संकल्प लिया है मुझे अपने पुत्र धर्म का पालन करना है और अपनी मादा का वद्ध करने वाले से प्रतिशोद लेना है वद्ध भारगव, मुझे खेद है, तुमने व्यर्थी प्रतिशोद के हवनकुंद में अपने विवे की आहुती दी है मैं इसी प्रतिशोद के हवनकुंद में विश्णु के अंश, प्रहलाद की भी आहुती देना चाहता हूँ वद्ध तुम अज संभव को संभव बनाने का प्रयास कर रहे हो तुम अपने आपको मेरी माता समझती हो न तो मुझे मेरे कारे की सफलता के लिए आशिरवाद नहीं दोगी वद्ध मेरी शुपकामने तो सदा ही अपनी संतान के साथ रहती है फिर भी मैं कहूंगी विनाश और प्रतिशोत के विचारों को त्याद दोग पुत्र और स्रिष्टी के विकास कारियों में विधाता के साथ सयोग करो देवी गंगा आशिरवाद तो तुम ने अब भी नहीं दिया ये शस्वी भावा टी प्रकर एर प्रकर ए स्वा हा लाए है प्रकर एर है प्रगदे स्वाहाँ! देवेंद्र, देख रहे हैं आप, भार्गो शुक्राचारे ने अपना सम्पोर्न तपोबल अर्जित करके, ये दिव्र वले चक के रूप में प्रकट किया है, देख रहा हूँ देवरिशी, पर मैं करूँ क्या, मैं ऐसी स्थिती में सदा अपने आपको असमर्थ ही पाता जाओ मेरे तपोबल, अजरों के वंश को समूल नश्ट करने वाले इस प्रहलाद को, मदू छंदा रिशी के अगनी चक्र से बाहर लियाओ, जाओ! डेवरिशी, देवेंद्र चिन्ता क्यों करते हैं? भक्त प्रहलास आक्षात गंगा मैया का अश्रवाद है वो तो सच होगा ही इसमें कोई संदे नहीं है देवरिशी परंतु गंगा मैया ने भारगव शुकरअचारे को भी तो अशीरवाद रूपी माला पहनाई है तो मैया का वो अश्रवाद भी अवश्य फले का फूलेग बुलुवच्ट ना रायन, ना रायन ना रायन, ना रायन बायन प्रणाद को अदीजी रपने का लोग अदीजी रपने का लोग, आदीजी र." वाच राएन बुलू वाच प्रेहलाद, प्रेहलाद कहा गया, प्रेहलाद, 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 प्रेहल प्रहलाद, प्रहलाद, प्रहलाद चिंता न करो पुत्री, भब्त प्रहलाद की सुरक्षा का उतरडायत ले, साक्षात प्रभु और गंगा महिया पर है, उसे कुछ नहीं होगा, तुम अपने आख को सम्हालो पुत्री कुछ भी कीजी, गुरुदेव, कुछ भी कीजी, पर मेरे बच्चे को बचा लीजी, मेरे प्रहलाद को बचा लीजी, गुरुदेव पुरुदेव अगनी चक्र ने भी मार्ग दे दिया पुत्री अगनी चक्र ने भार्गो शुक्राचारे के तपोबल का आधर किया है शुक्राचारे का तपोबल? हाँ पुत्री यह सब शुक्राचारे का किया धरा ही है उन्होंने अपने तपोबल के प्रियोक से भक्त प्राइलाट को आश्रम से उठाया कुछ भी कीजिए पर प्रहलाद को आश्रम की सीमा से बहार ना जाने देजिए साख्षात अगनीदेव ने जिसकी तपवल का आदर किया है उसकी तपवल का मैं कैसे अनादर कर सकता हूं पुत्री अर्थात आप मेरे प्रहलाद को नहीं कर सकते अँग पिर से कह रहा हूं पुत्री का क्यों ङूक है कर प्रहलाद कैक्शा कि बिंती कडीक वाश्र में उसलेन करेंगी चाहूं पुत्री इस प्रिखाने, आप माय आप प्रहलाद को बचाए करि आदो प्रहलाद को अपनी पृत्यों के और जाने से कोई नहीं रोक सकता कोई नहीं रोक सकता कर दो यूराज आलाद अश्रों का शत्रु प्रहलाद आ रहा है तुम्हें प्रहलाद का वद करना है यूराज अपने चचेरे भाई अंधका सुर्द्वारा पाई इस वर्दान का वद करना है तुम्हें इस वर्दान को विफल करना है यूराज मेरा तपोबल तुम्हारी रक्षा करेगा मेरी रक्षा? उस बालत से मेरी रक्षा? मुझे तुम्हारे शौरे और बल पर संदेश नहीं है मुझे तो इनकप्टी देवताओं पर तनिक भी विश्वास नहीं है ये अपनी हर प्रतार की शक्ति का प्रयोग करेंगे प्रहलात को बचाने के लिए अपने इस मनोरत को पूरा करने के लिए यदि वो तुम्हें मारने का प्रयास करें तो तुम्हारी सुरक्षा के लिए मैंने अपने तपवल का प्रयोग किया है अब कोई भी अस्र अस्त्र तुम्हें मार नहीं सकता इंद्र का वज्जर भी नहीं देवरिशीद, भारगव शुक्राचारे ने तो हमें हर प्रकार से निरुतर कर दिया है, अब प्रालाद की रक्षा कैसे होगी? इसे, इसे माट डालो युवराज, इसका बद कर दो, तुम मेरे अनुज अवश्यव प्रालाद, परन्तु कृशेश ने कहा है, कि तुम हम दोनों के पिता असुरेशुर हिरन कशब के साथ साथ, सारे असुरकूल के नाशिक बनने जा रहे हो, अतेव, मुझे तुम्हारा स्थेतु नश्च करना होगा. की माघए होगा, की माघए होगा, की तुम मेरे और उनकी दो, दो, तुम्हारा स्थेतु अस्यवर, की ऐह मीमित्डिक बनने जासरी में औरो, तुम्हारा तुम्हार == ए गंगा मैया तेरी शरन में जो भी प्राणी आया उसका बेड़ा पार लगाया गंगा मैया गंगा मैया निर्बल का बल तेरा ये जल अमर्त जैसा सब के लिए इस में नहा के तन निर्मल हो मन पावन हो जो इसको पिये दूबे कभी न उस पाणी की नया जिसकी तू बन जाए खे मैया गंगा मैया जैरी जै हो जै हो जै हो जै हो गंगा मैया जैरी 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 प्रणाम देवर्शी कल्यान मस्तु अरे ये कैसा द्रिश्य है एक हाथ में बच्चा और दूसरे हाथ में तल्वार युवराज देवर्शी नारत की बातों पर मत जाओ रहलाज का बद कर दो सुन रहे हो युवराज मेरी अग्यात पालन करो तपस्वी श्रेश भारगव आपका आदेश युवराज अहलाद के कानों तक नहीं पहुँच रहा है आपका तपबल खिन हो गया है गंगा बया के प्रामश की अभेल ना करके आपने अपने तपबल का दुरुपयोग किया ह परिनाम सरूप आप आसमान्य से सामान्य हो गए है नाई नाई इतने छोटे बच्चे के लिए इतनी बड़ी तलवा है देवर्शी युद्धनिती कहती है कि शत्रु को कभी कमजोर नहीं समझना चाहिए और ये बालक तो असुरु का होने वाला महाशत्रु है ना रायन न सुरेश्वर हिरन कशब ने तुम्हें आग्या दी होगी इस बच्चे का वद करने के लिए नहीं तो हाँ मुझे ग्याद था महापराकर्मी हिरन कशब अभी ऐसे नपुन सकता की दशा में नहीं आये है कि उन्हें बच्चे की हध्या करने के लिए एक वीर महापराकर्मी आलहाद को बुलाना पड़े अरे इस बच्चे का वद्ध करना ही है तो इसे उपर से नीचे फेग दो मर जाएगा इसे नदी में फेग दो मचलिया खा जाएंगे आधाद तुम देवरिशी की बातों से भ्रमित हो रहे हो भ्रमित या सोच रहे हो ये व्राज कि तुम्हारी इस तलवार ने असुर लोग के बड़े बड़े शत्रों का रखपान किया है कि इतनी यशस्वी संगहार निपोन और युद्ध अनभवी तलवार से एक कोमल रुई जैसे कोमल बच्चे का वद्ध क्या ये तुम्हारी तलवार का अपमान नहीं है यो राज आप सब्त कह रहे हैं देवरिशी तलवार से एक बालक का वद्ध असुरों की शक्ति का परिहास उड़ाने के बराबर हैं मैं इसे नदी में फैंक देता हूं ना रायल, ना रायल, ना रायल, ना रायल आदाओ तु राज, अब तुम निश्चिंत होकर राजमहल जाओ ये बालक अब अवश्य मचलियों का भोजन बन जाएगा प्रणाम देवरिशी कल्यान मस्तू, कल्यान मस्तू कल्या घर करूई ना रायल, ना रायल, ना रायल कल्यान मस्तू मेरा तापो मल्स यून्य हूग आप अचुन्य हो गया मेद आप अबल नेएएएएएएएएएएएए आओ प्रहलाद गंग अमया प्रहलाद मीरा प्रहलाद फिर परहलाद अब यह प्रहलाद को संभालो मा, मेरी समझ में नहीं आ रहा कि मैं आपका धन्यवाद कैसे करूँ कोई आवश्यक्ता नहीं पुत्री तुम्हारे मन की सांत्वना तुम्हारे रिदय की प्रसनता तुम्हारा उल्हास तुम्हारी आँखों से छलकता दिखाई दे रहा है मुझे मा, मा के वातसलिय प्रेम पर मुख्ध हो रही है मुझे धन्यवाद करोगी तो मेरे प्रेम की तुलना हो जाएगी संतान का प्यार कभी तोला नहीं जाता कयादू धन्यवाद करके मुझे पराया मत बनाओ पुत्री नहीं मा, नहीं मा कभी अपनी संतान के लिए पराय नहीं होती तो फिर प्रहलाद की रक्षा करके क्या मैंने तुम पर कोई उपकार किया है नहीं पुत्री मैंने तो केवल अपने मात्र धर्म का पालन किया है और मैंने अपने धर्म का पालन नहीं किया मैया यह तुम क्या कह रहे हो पुत्री हां मैया हां मैंने आप पर और गुरु श्रेष्ट मदुचंदारेशी पर अविश्वास किया है मैंने मन ही मन आपका अपमान किया है मैया होता है पुत्री संतान के खोने कब है किस मा के विश्वास को नहीं डगमगा देता पुत्री का याद हूँ जी महिया विकारों से दूर रखना प्रहलात को महरिशी मदुछंदा के मार्व दर्शन में सुसांस्कारों की छाया में ही इसका पालन पोशन हो ऐसा ही होगा महिया महिया मुझ पर एक कृपा कीजिए अब प्रहलात की जीवन में आपका अस्थान उसकी अपनी मा से भी श्रेष्ट और उंचा हो ततास को गुरुदेव गुरु श्रेष्ट मैंने आपकी आगया का पालन कर दिया गुरुदेव आपकी आगया का पालन कर दिया अब असुरेश्वर और असुर्लोक को कोई भैं नहीं, किसी का भैं नहीं मैंने भ्राता अंदका असुर के मिले वर्दान को निश्फल कर दिया गुर्देव मैंने प्रलात को उठा कर नदी में भैख दिया मुझे आशिर्वाद दीजिए गुर्देव आशिरवाद, अभिशाप के अधिकारी हो तुम, अभिशाप के, एक बालक का वद नहीं कर सके तुम परन्तु गुर्टेव अपनी खिली मत उड़ावालाद, जो युवराज एक छोटा सा काम सफलता पूर्वक नहीं कर सकता वो रज्य की सुरक्षा का उत्तरदाईद तो कैसे समाल सकता है तुम ने उस बालक को उठा कर नदी में फेग दिया और सोचा कि वो मर गया तो क्या वो गीवी थाई, सुरक्षी थाई, गंगा ने उसे बचा लिया तुमारे कारण मेरा तपोबल शून्य हो गया मैं महातपस्वी भारगव, बिना तपोबल के वो शुष्क रक्ष बन कर रह गया जिस पर ना तो पत्ते हैं न डालियां जो सशक्त हो, वो शक्ती के बिना एक पल भी नहीं रह सकता, एक पल भी मुझे मेरा तपोबल प्राप्त करना होगा नजाने कितने वर्षों, कितने युगों दत्ग, मुझे अपना तपोबल अर्जित करना होगा अर्जित करना होगा वत्स अपनी मा से रुष्ट हो, क्यों मुझे बार बार ममता के जाल में फ़साने का असफल प्रेत्न करती हो, ममता जाल नहीं होता वत्स, ममता गोध होती है, जो विश्राम देती है, जो सुरक्षा प्रदान करती है, जो निस्वार्थ सेवा, निस्वार्थ प्यार और निस्वार्थ पालन पोशन करती है, ममता वो भावना है, जो स्वैम कष्ष सहना जानती है, कष्ष देना जिसे नहीं आता, हाँ, बच्चे का कष्ष सुन कर ही, उसका मन वेदना से अवश्य भर जाता है। तुम्हारी तपोबल के शुन्य होने पर मेरी बीदशा वैसी ही है। तुम्हें मेरी चिंदा करने की कोई आवशक्ता नहीं है, गंगा, कोई आवशक्ता नहीं है। जो खोया है, उसे दुबारा पासकता हुना है। और मैं पाऊंगा, मैं तप करूंगा, कठोर से कठोर तप, और देखना, एक दिन देवताओं को नीचा दिखाऊंगा। ये शुक्रचारिय न तो कभी किसी के सामने जुका है, और न जुकेगा। धर्म और भक्ति की प्रेणना देने वाला अशुरों का परम्शत्रुप प्रहलाद। तुम सारे देवी देवताप मिलकर भी उसे जीवित नहीं लग सकोगे। नहीं वत्स, क्रोध और अहंकार का त्याग करो। और बदले की भावना को दिल से निकाल दो। तुम जैसा ग्यानी, तुम जैसा तपसवी, तुम जैसा। बश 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 तुम्हारा असली रूप जान चुका हूँ मैं। नुहारे होटों पर कुछ और होता है, और दिल में कुछ और। मैं फिर से तब करने जा रहा हूँ। और देखना, एक दिन शीर सागर और विश्णू सब धुस्त दिखाई देंगे, सब। नाग के फन के नीचे शैन करने वाले विश्णू ने असुर कुल में प्रालाद को भेज कर मुझे चुनोती देने का साहस किया है। महादेव की सौगंद, इस चुनोती का उत्तर मैं तपवन से आकर दूँगा। हां। वत्स, तुम्हारी तपस्या सभला। मुझे तुमहारे आशिरवात की कोई आवशक्ता नहीं है, गंगा। कोई आवशक्ता नहीं है। पुत्री, अब चिंता की कोई बात नहीं है। प्रालाद का सबसे बड़ा शत्रू, शुकराचारे. अपना तपोबल शून्य होने के कारण फिर से तपोबल अर्जित करने के लिए तपस्या करने चला गया है अब प्रहलात के पालन पोशन में कोई बाधा नहीं आएगी प्रहलात नारायन नारायन बोलो प्रहलात नारायन नारायन बोलो प्रहलात नारायन नारायन बोलो प्रहलात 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 वत्स प्रहलात हम चली, भगवान विष्णु को प्रणाम करें, हाँ, चलो, आउ प्रहलाद, प्रणाम करो प्रहलाद, प्रणाम करो, प्रणाम, बोलो, ओम विष्णवे नमः, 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 ओम ओम विष्णवे नमहा, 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 ओम प्रणाम मैया कल्यान मस्तु कल्यान मस्तु गंगा मैया आज आप ही किर्पा से मेरा प्रहलाद आठ वर्ष का पूरा हो गया मेरी आप से एक बिंती है मैया इसी तरह आप अपनी किर्पा मेरे प्रहलाद पर सदा बनाए रखेगा तथास्तु प्रणाम गुरुदेव आईश्मान भवा गुरुदेव आठ वर्ष तक प्रहलाद को जो चिक्षा आपने देनी थी वो अब पूरे हो गए अब मेरी ये इच्छा है गुरुदेव कि प्रहलाद असुरों के संस्कारों को ग्रहन करते हुए राजकुमारों की शिक्षा लेना आरंब करे मैं तुम्हारी मनुदशा समझता हूँ पुत्री गुरु शुक्राचारी के तपोवन जानी के पश्चात तुम भैमुक्त हो गई हो परन्तु आज भी प्रहलाद इस आशम के बाहत सुरक्षित नहीं है तुम अपने पती असुरेश्वर हिरन्य कशपु की प्रतीक्षा करो मैं देख रहा हूँ असुरेश्वर की तपस्या में अब देर नहीं है मुरामले नहीं है तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया तेरी शरन में जो भी प्राणी आया उसका बेड़ा पार लगाया गंगा मैया गंगा मैया ये गंगा मैया भर हर गंगी जै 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 भर हर गंगी निर्बल का बल तेरा ये जल अमृत जैसा सब के लिए इस में नहा के तन निर्मल हो मन पावन हो जो इसको पिये दूबे कभी न उस पाणी की नया जिसकी तू बन जाए खे वैया गंगा मैया जैरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया गुरुदेव आठ वर्ष तक प्रहलात को जो शिक्षा आपने देनी थी वह अब पूरी हो गए आश्रम के नियमानुसार उसका उपनेयन संसकार भी हो गया अब मेरी ये इच्छा है गुरुदेव कि प्रहलात असुरों के संसकारों को ग्रहन करते हुए राजकुमारों की शिक्षा लेना आरंभ करे गुरु शुक्राचारी के तपोवन जानी के पश्चात तुम भैमुर्ट हो गई हो परन्तु आज भी प्रहलात इस आश्रम के बाहत सुरक्षित नहीं है तुम अपने पति असुरेश्वर हिरन्य कशपुगी प्रतीक्षा करो कि मैं देख रहा हूं असुरेश्वर की तपस्या में अब देर नहीं है OM B island peg आमने नमा ओम प्रामने नमा ओम प्रामने नमा ओम ब्रह्मने नमा ओम ब्रह्मने नमा ओम ब्रह्मने नमा आखे खोलवा सुर्षिष्ट प्रणाम परम्पितामा हे प्रभू आपके दर्शन पाकर में कृतार्ध हुआ आज मेरा जन्द सार्थक हुआ प्रभू मैं तुम्हारी तपस्या से प्रसन्न हुआ पुत्र वर मांगू तुम्हारे ज्छापूर्ण होगी यदि आप प्रसन्न है तो मैं आपसे केवल एक ही वर मांगता हूँ ने संकोच मांगो मैं अमर्ता का वर्दान मांगता हूँ आपसे मर्यादा का उलंगन मत करो पुत्र जातस से ही थ्रुवम मृत्य हुआ है तुस्ट्री की रचना के समय ही मैंने ये मर्यादा बांदी थी इस तृष्ट्री में जो भी उत्पन्न होगा उसकी मृत्यू भी होगी तो मृत्यू तो होगी ही इसे असत्य नहीं बनाया जा सकता तब तो तपस्या का कोई भल नहीं मिला मुझे मैं तुम्हें अमर होने का वर नहीं दे सकता परन्तु तुम मृत्यू को शर्टों से बांद सकते हो तुम जैसी स्थिती में मरना नहीं चाहते उसका वर्दान मैं तुम्हें दे सकता तो फिर परम पितामा मुझे वर दीजिए मुझे ना अस्त्र से मृत्यू आए ना शस्त्र से मैं ना जल में मरूं ना थल में मुझे ना दिन में मृत्यू आए ना रात में मैं ना घर के अंदर मरूं ना घर के बाहर मैं ना आकाश में मरूं ना पाताल में ना शया पर मुझे मृत्यु आये ना धर्ती पर ना मानव से मरूं ना दानव से ना पशु से मरूं ना पक्षी से मैं अपर आजये हूं तथाज्द मैं आमर हो गया मैं आमर हो गया करें अपर करें है करें करें पुर्यूदियो यह अशुब संकेत किस अन्होनी घटना के दो तक है पुत्री जिसे तुम अशुब कह रही हो वह अशुरों के लिए और हिरन्य कश्शब के लिए शुब संकेत है यह रन्यक्रश्व के ही तपस्या का प्रभाव है पुत्री जिससे इस स्रिष्ट्री का संतुलन डगमगा रहा है पुत्री रन्यक्रश्व की तपस्या सफल हो गई है और उन्हें मनवांचित वर्दान मिल गया है गंगा गंगा कहा हो तुम गंगा मेरे अमर हुरे की बात सुनकर क्या डर रही हो तुम मनसे सामने आओ सामने आओ गंगा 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 बढ़े प्रसन दिखाई दे रहे हूं प्रसन मेरी तपस्या सफल हो गई गंगा मेरे तपस्या सफल हो गई अब तुम मेरे साथ असुर लोग चलने की तैयारी करो हे असुर राज तुम्हारी सफलता की खुशी है मुझे परंतु तुम्हारी तपस्या में स्वार्थ निहित था इसका मुझे दुख भी है वत्स असुर लोग के कल्यान के लिए मुझे असुर लोग ले जाने यदि तुमने स्वार्थ भावना से प्रेरित होकर तब करते तो विधाता को भी विवश होकर मुझे असुर लोग भेजना पड़ता परन्तु तुम्हे तो अमर होना था ना हाँ मुझे अमर होना था और मैं अमर हो गया हूँ मेरी मृत्तु नहीं हो सकती ना अस्त्र से ना शस्त्र से ना जल में न थल में न प्रिथ्वी पर ना अकाश में न दिन में न रात में न घर के बाहर और न घर के अंदर ना ही दा मैं आमर हूँ आप बानन्द आएगा जब सारी स्रिष्टी मेरे पाउ तले होगी और सारे लोग मेरी मुठी में वत्स तुम्हारी मुर्गता पर मुझे हसी आती है गंगे तुम स्रिष्टी का नियम नहीं बदल सकते वत्स जो जन्म लेगा वो मृत्यों के आधीन होगा ही होगा जिस परम्पिता ब्रह्मदेव ने तुम्हें वर्दान दिया है वो स्वेंभी अमर नहीं है उनकी आयूभी मिश्चित है पिर तुम कैसे अमर हो सकते हो मुझे प्रमित करने का प्रमाद मत करो गंगा मैंने अम्रत्व का वर्दान पाया है और यह वर्दान पाकर मैं सर्व शक्तिमान केवर प्रभू है वत्स नहीं अब प्रभू मैं हूँ गंगाव अब मैं भगवान हूँ मैं है संपुर्ण ब्रमाण का एक मात्र स्वामी हूँ वत्स ऐसा लगता है पिता महा ब्रह्म देव से पाई वर्दान के कारण तुम्हारी बुद्धी ब्रश्ट हो गई है अपने आपको सैयत करो और बुद्धी को सन्मार्ग पर लगा स्रिष्टी के विकास कारे में विधाता का सैयोग दो यही तुम्हारी वर्दान की सार्थक्ता है तुम्हार कितने दिन मुझसे छप सकती हो मशिग ही तुम्हें असुरोग ले जाओंगा यह मित्युन्जे हिरन का शप्ती चेताम्री है माताश्री माताश्री क्या बात है आलहाद तुम्हारी आवाज मुझे बता रही है कि तुम बड़े प्रसर्न हो माताश्री प्रसन होने जैसे ही बात है पिताश्री की तपस्या सफल हो गई है माताश्री साच साच आलहाद आज आज मेरी भी तपस्या सफल हो गई आलहाद आज मेरी भी तपस्या सफल हो गई माताश्री आपकी तपस्या हाँ आलाद, मैं भी तो उनके साथ तपस्या कर रही थी, उनकी तपस्या सफल होने के लिए तपस्या कर रही थी, अपने स्वभाग्य की रक्षा के लिए तपस्या कर रही थी, जाओ आलाद जाओ, तुम्हारे पिताश्री, किसी भी पल असुरलोक में आ जाएंगे, उनके स् कैयारिया करो सारे राग भवन को फूलों से और पता काउं से सजा दो पूरी नगरी को सुशोबिद कर दो जाओ अलहाद जाओ और माताश्री क्या हुआ अप अचानक इतने उदास्कें हो गई अलहाद यदि तुम्हारे पिताश्री ने तुम्हारी छोटी मा और प्रलहाद के बारे में पूछा तो हम हम उन्हें हम उन्हें क्या उतर देंगे मा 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 बोलो प्रहलाद मा हम पिताश्री के पास जाएंगे यह तुमसे किस ने कहा पुत्र मैंने मैंने कहा था न तुम्हें जैसे ही असुरेश्वर असुर लोग पहुंचेंगे मैं तुम्हें तुम्हारे असुराल पहुंचा दूँगा इसका अर्थ कुर दिया, कि असुर इशुर असुर लोग पहुच कहे हैं? हा पुत्री करने कासμπί, करने कासμπί, करने कासμπί प्रानेश्वर आपके तबोबर और उसे प्राप्वर्दान की चर्चा सारे अंतरिक्ष में हो रही है अम्रत्व के वर्दान के लिए आपको बहुत-बहुत बधाई हो महारानी, आपके महराज ने मृत्य उपर विजय पाई है मृत्य उपर आये महाराज, आये, पधारिये महाराज, इतने दिनों के बाद आपको देखकर मेरी आंखे धन्य हो गई है महाराज आपके तेजस्वी मुखाद बिंद को देखकर मेरा रोम रोम फुलकित हो गया है महाराज हाहा, सच? हाह, महाराज, ऐसा लग रहा है कि जैसे आपके लॉट आने से, मेरी आत्मा, मेरी शरीर में लॉट आई है आपके जाने से, मेरे समेट, इस राजमेहल के सभी पदार्त, जैसे जर से हो गए थे आपने आकर, हमें फिर से चेतन कर दिया है महाराज, हम आपके इहरदे से आभारी है महाराज हाह, हमारे आते ही आपने आभार का भार हम पर डाल दिया क्या हुआ महाराज? हमारी कयाधु दिखाए नहीं दे रही छोटी मा, राजमेहल में नहीं है महाराज क्या हुआ? उन्हें हमारे आने का संदेश नहीं मिला? यवराज! जी महाराज राणी कयाधु को हमारे आने का संदेश दिया गया या नहीं? सूचना तो उन्हें अवशी मिल गई होगी महाराज तो फिर वो हमारी अनुपस्थिती में उदास होकर अवशी वो अपने माता पिता के पास नाग लोग चली गई होगी हमारे पुत्र को भी तो जन्म दिया होगा कयाधु ने यवराज जी महाराज जाओ और जाकर आदर सत्कार के साथ अपनी छोटी मा को असुरलोक लियाओ हम अपने पुत्र को देखने के लिए अतिय उत्सुक है तुमने सुना नहीं यवराज महाराज कयाधु नाग लोग में नहीं है क्या? आप कक्ष में चलिए हम आपको बताते हैं कि आपकी अनुपस्तिती में यहां क्या-क्या हुआ है देवेंद्र का ये दुस्सा हस ये उद्दंडता हिरन कश्चप की रानी का अपहरण देवेंद्र बचा सकता है तो बचा अपने स्वर्ग लोग को अमर्ता का बरतान पाया हुआ हिरन कश्चप तुझे तरे कीओं अफ्रात का दंड देने आ रहा है तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया तेरी जै हो जै हो जै हो तंगा मैया तेरी शरन में जो भी प्राणी आया उसका बेडा पार लगाया गंगा मैया गंगा मैया निर्बल का बल तेरा ये जल अमरत जैसा सब के लिए इसमें नहा के तन निर्मल हो मन पावन हो जो इसको पिये दूबे कभी ना उस पाणी की नया जिसकी तू बन जाए खे मैया गंगा मैया तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया जै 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 अवश्य किया था परन्तु देवर्शी नारद कायाधू को मेरी आश्रम में लियाए कायाधू सुरक्षित है असुरेश्वर और अगनी जैसी तेज़स्वी और पवित्र भी आप जैसे अगनी के उपासक जिसके पालक बन जाते हैं वो पवित्र ही होगी मुनिश्रेष्ट आपको ये जानकर प्रसनता होगी कि कायाधू ने प्रहलाद जैसे तेज़स्वी बालक को जन्म दिया है प्रहलाद हमारा पुत्र हम अपने पुत्र और रानी कायाधू को मिलने के लिए बहुत ओत्सुक हैं अच्छा ये लो मिल लो कायाधू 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 प्राणाम पिताश जी मेरा पुत्र, मेरा प्रहलाद हाई है हाई कि आई हम ऐसमां भव पुत्र आई हमां भव इस आप करने गए थे हाँ पुत्र हम इब इपने साथ कियों नहें ले गए हम भी आपके साथ करते हैं अब तुम हमारे साथ करोगे हम जो भी करेंगे माताश्री के साथ रहकर करेंगे ऐसा क्यों हम माताश्री को रोते हुए नहीं देख सकते जब आप तब करने गए थे तब माताश्री आपकी याद में बहुत रोती थी क्याद नहीं क्याद नहीं क्याद नहीं तुम हमारी प्रेयसी हो तुम्हारा स्थान हमारे हिर्दे में है अच्छा पुत्र प्रहलाद राजन प्रणाम रेषिवर वैं चलता हुं आई श्मान भावा गयाद हो मतुछंदा रिशी को क्या विशक्ता थी प्रहलाद को स्वयम हिरन्यकश्यप के राजमहल में छोड़ जाने की तुम्हें भय है कि प्रहलाद वहां सुरक्षित नहीं है हाँ दीदी तुम यह भूल रही हो मा कि पुत्र अपने पिता के घर पहुच गया है पिता से बड़ी सुरक्षा और क्या हो सकती है आप मन की पवित्र हैं दीदी इसलिए आपको हिरने कश्यप जैसा दुरात्मा भी पवित्र दिखाई पड़ रहा है ये बात नहीं है उमा हिरने कश्यप अभी तक करके लोटा है तब सितन मन दोनों के दोश दूर हो जाते हैं तपसवी अधिक मानविय हो जाता है उसमें प्रेम, करुना, उदार्ता, अहिंसा जैसे भाव तीवरता से प्रकट हो जाते हैं हिरने कश्यप में भी ये परिवर्तन अवश्या आ गया होगा कुछ भी हो अब प्रहलाद मृत्यों के मुख में ग्रास की तरह रख दिया गया है तरनिक्सा क्रोथ और हिरने कश्यप इस ग्रास को चबा जाएगा दीरज रखो उमा, प्रभू अपने भथ की भलाई से कभी भी विमुख नहीं होते देखती जाओ, प्रभू की लीला आओ, आओ, महारानी महाराज की जय हो कहो यो राज, इस समय कैसे पिता श्री, आप जाना चाते थे न, कि गुरु शुक्राचारे इस समय असूर लोग पे क्यों नहीं है हाँ, हमें पता चला है, वो फिर से तपस्या करने चले गए है क्यों? पिता श्री, गुरु शुक्राचारे का सारा अर्जित तपोवल शुन्य हो गया है कैसे? कैसे शुन्य हो गया था? प्राणेश्वर, आपको ज्यात नहीं है, कि आपका बालक प्रलहात विश्णों का अंश है क्या? असुरों के महाशत्रु का अंश? हाँ प्रेमाड आपके तपोवन जाने से पूर्व कैयादू गर्ब से थी, ये तो आप जानते ही है हाँ, आगे कहो गुरु शुक्राचारे ने अपने तपोवल तवारा ये जान लिया था कि कैयादू के गर्ब में पलने वाला ये बालक विश्णों का अंश है इसलिए उन्होंने इस गर्ब को नश करने के लिए बहुत प्रत्न किये उसमें से एक था कृत्या का निर्माण परंदू विश्णों ने गर्ब की रक्षा हेतू अपने सुदर्शन चक्रद्वारा कृत्या का नाश कर दिया और इतना ही नहीं देवराज इंद्र ने गर्ब की रक्षा हेतू असो लोग पर आक्रमन करके कायादू का हरं कर दिया और देवशी नारत कायादू को मदुछंदा के आश्रम में छोड़ाए गुरू शुक्राचारे ने कुछ नहीं किया गुरु शुक्राचारे ने बहुत प्रयत्नी किये, परंतु रिशी मदुछंदा ने आश्रम की रक्षा हेतु, अपने तपोबल द्वारा आश्रम की चारों और अगनी चक्र सापित कर दिया था, जिसे पार करना गुरु शुक्राचारे के वर्ष में नहीं था, फिर भी उन प्रहलात को जड़ी में फेग भी दिया, फिर फिर गंगा मया ने उसे बचा लिया पिताश्री अ मत कहो उसे गंगा मया, वो केवल देवताओं की मया है, उसने सदा देवताओं का भला चाहा है, हम असरों का नहीं, परंतु अप में देवताओं का ये शर्यंद किसी भी हाल कौन रक्षा करेगा उसकी? किसी भी हाल जायि... क्या हुआ ? क्या है... गयादू... क्या हुआ तुम्हे... Swami, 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 आप मेरी जान ले लीजिए, Swami, आप मुझे मार दीजिए, परंद मेरे जीते जी, प्रेलाद के हत्या होते वे नहीं देख सकती, Swami, Swami, प्रेलाद का कोई दोष्ट नहीं है, मैंने भी कोई पाप नहीं किया, Swami, आप मेरे परमेश्वर हैं, प्रेलाद के पिता हैं, मैं आपकी आग्या की बिना, आपकी संतान का वद नहीं कर सकती, कयाधू, यह क्या कह रही हो तुम, क्या हो गया है तुम्हें, कयाधू, होश में आओ, कयाधू, मैं प्रेलाद के हत्या कैसे कर सकता हूँ, मैं तो उसका पिता हूँ, उसकी रक्षा करना मेरा धर्म है, हाँ, तुम्हारे मस्तिष्ठमें यह बात आई कैसे, हाँ, अपने आपको संभालो का याधू अपने आपको संभालो प्रहलाद ने असुरकुल में जन्म लिया है इसलिए वो देवताओं और विश्णु का शत्रु ही बनेगा और इसलिए मैंने उसे असुरकुल आश्रम में शीक्षा के लिए भेजने का निर्णे किया है और मुझे पूरा विश्वास है कि हमारा प्रहलाद सर्वोत्तम मसुर बन कर ही लोटेगा अब तुम निश्यंद होकर सोजाओ क्योंकि मेरे होते हुए कोई भी प्रहलाद का बुरा भी नहीं सोच सकता महाराज की जय हुँ यवराज आलहाद गुरुकुल के प्रमुख आचार्य गुरु शुरुति क्रिती सहित पधार रहे हैं प्रणाम आचार्य गल्यान मस्तु। प्रणाम आचार्य शृ। प्रणाम आचार्य शृ। प्रणाम जीएष्ठ ब्राताश्री। बड़े भाईया आपने आशिरवाद नहीं दिया इवराज अपने अनुछ को आशिरवाद दो बड़े भाई का आशिरवाद छोटे भाई की सदा रक्षा करता है कल्यान मस्तो बड़े भाईया अब मेरे कल्यान का उत्तर दाइत्व आप ही पर है आचार शुरूति केर्थी आप हमारे प्रहलाद को गुरु को ले जाएए और इसे असुरों के उच्चतम संस्कारों से अलिंकृत कर दीजिए आज से प्रहलाद आपका शिष्य है और आप इसके गुरू प्रहलाद अपने गुरू को प्रणाम करो मेरे तीसरे गुरू को प्रलाद का प्रणाम तीसरा गुरू उम्हारे पहले गुरू कौन है बच्च मेरी माताश्री और दूसरे गुरू महर्शी मदुचंदा पूत्र महर्शी मदुचंदा रिशी है उनकी दी हुई शिक्षा और हम असरों के शिक्षा में अंतर है पिताश्री तो क्या मुझे रिशी आश्रम में पाई हुई शिक्षा भूलनी होगी इसका उत्तर तुम्हें आचार शुरूति किर्थी देंगे आचारी मैं युद्ध पर जा रहा हूं आज से मैं प्रहलाद को आपके गुरुकुल को सौंप रहा हूं आप निश्चिन दो कर जाएए सुरिश्वर प्रहलाद आप युके पच्चिनों पर चलेगा मैं भी आपके साथ आऊंगा पिताश्री कहां युद्ध पर हाँ पोत्र तुम वहां क्या करोगे मैं भी आपके साथ स्वर्ग लोग पे आक्रमन करूंगा पोत्र अभी तुम्हारी आयू आक्रमन करने की नहीं अध्यन करने की है युद्ध भी एक विध्या ही होती है ना आप शीरसागर पे जाएंगे ना पिताश्री हां क्यों लक्ष्मिपति विश्णू से युद्ध करेंगे अवश्य करूंगा नहीं पिता श्री पुत्र कभी पिता से युद्ध नहीं करता हूं कौन पुत्र कौन पिता क्या आप नहीं जानते विश्णू हम सबके पिता है सर्वशक्तिमान है आज इस पुरे प्रम्हान में सर्वशक्तिमान एक ही है और वो मैं हूं मैं मैंने मृत्य पर विजय पाई है मृत्य पर पर परन्तु भगवान विश्नु अजन्मा है वे तो जन्म और मरन दोनों के परे हैं आचार यश्योति केर्थी बैति राज आप क्रोध मत कीजिए आपका ये पुत्र मेरी देवी सिक्षा नहीं बोल रहा है तुम्हारे गुरु क्या कह रहे हैं प्रलाद h réduji सत्य कह रहे हैं पिता श्री जो हमारे रिदयों में स्तित हैं वही विश्नू सारे जगत के उप्देशक है और परमेश्वर को छोड़ कर इस दुन्या में कोई किसी को कुछ नहीं सिखा सकता पिता श्री मुझ जगदिश्वर के होते हुए तु बार बार किस विश्णु का वर्णन कर रहा है जिससे ये विश्वर प्रकट हुआ है उस परमेश्वर विश्णु का पिताश्री मेरे लहते हुए कोई परमेश्वर नहीं नहीं पिताश्री, आप परमेश्वर नहीं हो सकते, नहीं हो सकते पिताश्री पिताश्री, विश्नु अनश्वर है, नित्य है, उनका नाश कभी नहीं हो सकता आप मैं और हम सब नश्वर हैं और वैसे ही हमारा नाश अटल है और वैसे आपको भी एक दिन नाश होना है तेरी जै हो जै हो जै हो जै हो तंगा भया ए गंगा मैया तेरी शरन में जो भी प्राणी आया उसका बेड़ा पार लगाया गंगा मैया गंगा मैया निर्बल का बल तेरा ये जल अमृत जैसा सब के लिए इसमें नहा के तन निर्मल हो मन पावन हो जो इसको पिये डूबे कभी ना उस पाणी की नया जिसकी तू बन जाए खे वैया गंगा मैया तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया मुझ जगदिश्वर के होते हुए तू बार बार किस विष्णू का वर्णन कर रहा है जिससे ये विष्व प्रकट हुआ है उन परमेश्वर विष्णू का पिताश्री मेरे रहते हुए कोई परमेश्वर नहीं नहीं पिताश्री आप परमेश्वर नहीं हो सकते नहीं हो सकते पिताश्री परमेश्वर ये आप क्या करने जा रहे थे सेम अपने हाथ हूं अब यहीं पुत्र का बद आचार्य इस मोर्ग को मेरे विपक्षी की प्रशंजा करना नजाने किसने सिखा दिया है ले जाहिए इसे वैयाद प्रहलाद पर असरों के संसकार लाना तुम्हारा करतव यह था जो तुम भूल गई अचार्य अब मैं प्रहलाद को आपको सौंपता हूं मैं जब तक युद्र से वापस आता हूं इसे असरों की भाशा में निकुड होना चाहिए मैं मैं जब मैं मैं झाल झाल तुम्हारे देव लोग पर आक्रमण करने से पहले तुम्हें अपनी शर्ण में आने का आउसर प्रदान करता हूँ मेरे सम्मुक आकर अपने आप को मेरा दास बना दो नहीं तो आज जिवन मेरे कारग्रा में बंदी बनने को तयार हो जाओ हे अहमकारियसू राज प्रभू ने हम देवताओं को तुम जैसे पापियों का नाश करने के लिए उत्पन किया है तुम्हारा दास और तुम्हारा बंदी बनने के लिए नहीं आज मिर्ति लोक में ब्रमन करते दिखाई दो गए आज मौर अक्रमार! कर दो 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 झाल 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 बुद्धिहीन दिवेंद्र किसे मृत्य लोग भेजना चाहता है जो स्वैम मृत्य को अपनी मृठी में बंद किये हुए है मौर्क मैं अमर हूँ मुझे न शस्त्र मार सकता है न अस्त मेरी न धर्दी पर मित्य हो सकती है न आकाश में न जल में न थल में मैं न दिन में मर सकता हून रात में सानी को एंजन लोग पर अपना अधिपत्य जमालो हाँ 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 खांट कुसमी एड़ने को सबी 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 एड़ने को सब जाएजेकार तो केवल प्रभू की होती है प्रभू जिने नारायन भी कहते हैं जो शेष शाई है और वही विष्णु हैं सभी मेरे साथ बोलिए ओम नमो भगवते वासुदेवाय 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 ओम नमो भगवते वासुदुदेव ओम ओम नमो भगवदे वासुदेवाय। ओम नमो भगवदे वासुदेवाय। प्राड़, तुमने गुरुकुल के नियमों की अभेलना की है। तुम्हें दंड मिलेगा। असुर होकर देवताओं का गुर्णगान करने के अपराध में आज तुम्हें भोजन नहीं मिलेगा। गुरुदेव, जिस प्रभु ने हमें पेट दिया है, वो भोजन भी देगा। देखता हूँ, कौन तुम्हें भोजन देता है। सुनो विद्यार्थियों, जो कोई भी प्रलाद को भोजन देगा, उसे कठोर दंड दिया जाएगा। चलो, आश्रो में जाकर भोजन करो। कि अचलो प्राणाम गंगा मैया कल्यान मस्तू वच तुम्हें भूग लगी होगी न हाँ मैया प्राणाम खी हाँ ॸट भूग तुम्हें न हूगी मैंगी न ही पिरल इंगा अ. झाल झाल पुत्र, तुम्हें प्यास भी लगी होगी ना? हाँ मैया हमने असुर्शक्ति के गौरों पर आज नहीं आने दी ऐसा पचाड़ा है इंद्र लोग से इंद्र और उसके साथ ही देवताओं को कि अब असरों का नाम लेने से भी उनका हिर्दय आतंग से कापने लगेगा हाँ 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 गुरों शेष्ट शुक्राचार का पहला सपना पूरा हुआ स्वर्ग लोग पर हम असरों का अधिपत्य हो गया अब गुरुदेव का दूसरा सपना पूरा करना है अलाथ जी महराज असरों के एक तोली ले जाओ और देवी गंगा को बंदी बना कर ले आओ जो आग्या महराज क्या बात है वक्स किसे ठूण रहे हो आप मैं उमा हूं और ये है मेरी दीदी गंगा गंगा मैया आपके दर्शन से ही मन प्रसंद हो गया है आप मैं मुझे अपनी माता दिखाई दे रही है कल्याण मस्तूवत्स कहूं मैं तुमारी क्या साहिता कर सकती हूं मा पुत्र की साहिता नहीं करेगी तो कौन करेगा चलिए असुर लोग कबसे आपकी राह देख रहा है अपनी जल्धारा से हमारे लोग को हरा भारा कर दीजिए मा युगो युगो से प्यासी हमारी धर्ति को अपने अमरित रूपी जल से त्रिप्ट कर दीजिए मा वत्स हम असुर और देवता सभी समय और काल के चक्र में बंधे हुए हैं समय आने पर मैं स्वयम असुर लोग आ जाओंगी किसी को भी मुझे लाने के लिए यहां नहीं आना पड़ेगा मुझे महराज का आदेश है मैया मैं खाली हाथ असुरेश्वर हिरने कश्यप के सामने नहीं जा सकता आप मेरे साथ चलने की किपा करें वत्स तुम्हारी विनम्रता सरहानिय है परंतु असुरेश्वर के आदेश का पालन संभवता तुम अभी नहीं कर सको असुर लोग की युवराज के लिए यह असफलता होगी मैया और मुझे असफलता से घ्रिणा है मैं आदर सहित आपको ले जाने आया हूँ मुझे बल प्रयोग करने पर विवश न केजिए मैया अच्छा तो चलो देखते हैं अपने राजा के आदेश का पालन करो सैनिको गंगा मैया को आदर सहित बंदी बना लो जाया स्टाग कर देखते हैं जए माळा जे माता है जे घंगी जे घंगी जै माता, जै माता, जै गंगे आल आज नहीं? है यहीं नहीं महाराज सब के सब गंगा मईया की जै कार करने लगिए गंगा मैं आ रहा हूं गंगा जो भी मेरे जल में स्नान करेगा वो पापों से मुक्त हो जाएगा पवित्र हो जाएगा तुम अपना चरित्र नहीं बत लोगी बोलने को तो तुम बोलती हो कि तुम असरों के भी मैया हो पर मन ही मन तुम असरों से वैर रखती हो मैंने किसी माँ को अपने पुत्रों का नाश करते नहीं देखा आज तुमने एक ही भल में इतने सारे असरों की जान ले ली मैंने असुरों की जान नहीं ली, उन्हें मुक्ती दी है तेरी शरन में जो भी प्राणी आया उसका बेड़ा पार लगाया गंगा मैया गंगा मैया ये गंगा मैया जरहर गंपी जय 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 जरहर गंपी निर्बल का बल तेरा ये जल अमर्त जैसा सब के लिए इसमें नहा के तन निर्मल हो मन पावन हो जो इसको पिये डूबे कभी ना उस पाणी की नया जिसकी तू बन जाए खे वैया गंगा मैया तेरी जय हो जय हो जय हो गंगा मैया ये तुम क्या कह रहे हो आलाद सब हिस्सानिक दिव्य हो गए यही नहीं महाराज सब के सब गंगा मैया की जय जय कार करने लगे हां गंगा मैं आ रहा हूं इस जो भी मेरे जल में स्नान करेगा वो पापों से मुक्थ हो जाएगा पवित्र हो जाएगा तुम अपना चरित्र नहीं पतलोगी, बोलने को तुथ तुम बोलती हो, कि तु मसरों की भी मया हो, पर मन ही मन तुमसरों से वैर रखती हो, मैंने किसी माँ को अपने पुत्रों का नाश करते नहीं देखा, आज तुमने एक ही भल में इतने असारे असरों की जान ले ली अपनी आांखों पर से द्वेश का पर्दा हठा कर दिखो वत्स," मैंने असुरों की जान नहीं ली, उन्हें मुक्ति दी थी। ये मुक्ति नहीं मुक्ति है। मुक्ति के नाम पर तु से रज़ों का विनाश करना चाहती हो पर तुम मेरे रहते हुए ये संभाव नहीं है मैं तुम्हे तुम्हारे इस अपराद का दंड दूँगा नहीं इस रोको मां अपने बेटे को आशिरवाद देने स्वेंच चल कर आ रही है वत्स तुम्हारा कल्यान करने आ रही है नहीं डरो मत वत्स ये मैं हूँ माता आदिशक्ती ने दूसरों के उद्धार के लिए ही मुझे प्रकट किया है मैं पतित पावनी हूँ पापनाशनी हूँ जगत उद्धारक भगवान विष्णू के चर्णों में स्थित विष्णू पदी हूँ मेरे स्पर्श मात्र से ही तुप पवित्र हो जाओगे मुध्ध हो जाओगे दिव्व्य हो जाओगे नहीं नहीं होना मुझे पवित्र नहीं होना मुझे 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 दिव्य मैं असुर हो और असुर ही रहना चाहता हो जैसे तुम्हारी इच्छा वत्स परंतु मुझे स्पर्श किये बिना तुम मुझे बंदी बनाकर कैसे ले जाओगे किस माया जाल में बान कर ले जाओगे मुझे जगत पिता महा ब्रह्म से वर्दान तो ले लिया तुमने कि तुम्हारी मृत्यू ना थल में होगी ना जल में तो फिर भय कैसा मैं तुम्हारी मृत्यू का कारण तो बन ही नहीं सकती है हां तुम्हारी मृत्यू का द्वार तुम्हारे लिए अवश्यक होर सकती है क्या मृत्य भी नहीं चाहते तुम नहीं मृत्यू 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 नहीं पिता मा यह क्या हो रहा है यह गंगा मुझे ना ना चाहती है किया आपके दिये हुए वर्दान के कोई महत तो नहीं है पितामा मैं आप से पूछने आ रहा हूँ मेरे साथ ये धोका क्या हूँ पितामा पितामा तुम इतने घबराय हुए क्यों हो बच्स मेरे साथ बहुत बड़ा धोका हुआ है पितामा आपने मुझे अम्रत्यु का वर्दान दिया था ना तुम भूल रहे हो बच्स मैंने उच समय भी तुम्हे कहा था कि यहां कोई अमर नहीं है परंतु आपने स्वैम मेरी ना मरने की मांग को तथास तु कहा था नहीं तुम्हारी शर्टों को तथास तु कहा था तुम्हें मृत्यु को जिन शर्टों से बांधा था उन्हें तथास तु कहा था तो क्या आपके वर्दान के अनुसार मेरी मृत्यु जल में हो सकती है नहीं तो फिर तो फिर गंगा का जल मुझे क्यों डुबोना चाहता ह उससे मुझे क्यों मृत्यू का भय लग रहा है वच तुम मिर्भय होकर किसी भी जल में चले जाओ तुन्हें तुम जानना चाहते हो वो अभी तक भी तुम जान नहीं पाए गंगा जल तुम्हें मुक्ति नहीं दे सकता परन्तु वो तुम्हें मुक्ति अवश्य देगा मुक्ति ये क्या शब्दों का खिलवार है मेरी मुत्य होगी तभी तो मुक्ति मिलेगी मुझे मैं मरूंगा ही नहीं तो मुक्ति कैसी वाट्स मिर्त्यू के बाद जन्म हो सकता है मुक्ति के बाद जन्म नहीं होता है तुम जन्म जन्मांतर की चक्र से मुक्त हो जाओगे वाट्स मुझे नहीं होना मोक्त, मुझे राज्य करना है, देवताओं की पराज चाहिए मुझे, और असुर लोग की सब लोगों पर विजय, दसों दिशाओं में एक ही नाम बुच्चते हुए सुनना चाहता हूं, असुरेश्वर हिरन कश्यप, हिरन कश्यप की जय, हिरन कश्यप की दिदी, आपके समझाने पर भी मृत्यू और मुक्ति का भेद हिरन्यकष्यप के समझ में नहीं आया है, वो ही सत्य परमपिता ब्रह्मा जी से सुनकर असुरेश्वर को इतना क्रोध क्यूं आ रहा है। उमा, दुराचारी के हाथ में जब कोई शक्ति आ जाती है और वो शक्ति का प्रयोग नहीं कर पाता, तो उसे बहुत खी जाती है, क्रोध में ज्ञान अज्ञान का भेद उसे सूचता नहीं, बुद्धी का स्थान संदेह ले लेता है, जिस कारण वो सत्य के समीब जाने से भ कि वो अमर नहीं है, परंतु वो इस सत्य को मानना नहीं चाहता, वो क्यों दीदी, सत्य को मानना, अर्थात पर ब्रह्म के सामने सर जुका देना, अपने अहंकार को उतार, बाहर भेग देना, जो उससे अब नहीं होगा, इसका परिणाम, विनाश, यदि प्रभु को अभी असुरों का विनाश करना था, तो प्रहलाद को हिरन्य कशक्यां भेजने की क्या उशक्ता थी, प्रहलाद भगवान द्वारा भेजा एक संकेत है, यदि प्रहलाद द्वारा दर्शाया सकते, असुर एश्वन ने समझ लिया, तो असुर लोग का कल्यान हो जाएगा, अन्य आपको पता है, यज्य किसके लिए किया जाता है? असुरेटर लिए खरणी खशप के लिए? नहीं, विश्णू के लिए, यज्योवाई विश्णू, विश्णू ही यज्य है, परंतु तुम्हारे पिताजी तो कहते हैं, सूर्य में से उत्पन होने वाले बादल, जैसे सूर्य को ढख लेते हैं, वैसे ही आत्मा में से उत्पन होने वाला आंकार, आत्मा को ढख लेत मेरे पिताश्री कहते हैं वो अमर हो गये हैं लेकिन जो जन्मा है वो अमर कैसे हो सकता है अमर तो केवल विश्नु ही है प्रहलाद विश्नु कहां है वो सर्वव्यापी है सब में हैं तुम में हैं मुझ में हैं और पेर पौधों में अगर है तो दिखाई क्यों नहीं देते ह मुझे तो दिखाई देते हैं अगर तुम्हें दिखाई देते हैं तो हमें भी दिखाओ दिखा सकते हो शद्धा है तुम लोगों के मन में हाँ है मैं प्रभु का ध्यान करता हूं सभी मेरा अनुसरान कीजिये इस पेड़ को श्रध्धा से देखो इसमें सर्वव्यापी नारायन के दर्शन होंगे देखते रहो हे नारायन मेरे सहयोगी आपके दर्शन करना चाहते हैं इन्हें दर्शन से अनुगहित कीजिये प्रभू प्रभू आप भग्त प्रहलात का भोलापन देख रहे हैं ना कितने सहज और निर्मल सोभाव से आपको पुकारा है उसने उसकी विनती स्विकार नहीं करेंगे आप देवी गंगा मैं तो भक्त वच्छल हूं जो भी मुझे श्रद्धा और भक्ति की आँखों से देखता है उन्हें मैं अवश्य दिखाई देता हूं न केवल दिखाई देता हूं वो जिस भी रूप में मुझे देखना चाहते हैं मैं उसी रूप में उसके प्रद्यक्ष विद्यमान हो जाता हूं असुरों में धर्म के संस्कारों को संचित करने के लिए ही मैंने प्रहलाद को अपना माध्यम चुना है इस समय प्रहलाद मेरा भक्त होने के साथ साथ असुर लोग का उधारक भी है उसकी विन्दी तो मुझे स्विकार करनी ही होगी यदि वो अपने साथियों को अपनी शद्धा और भक्ति का प्रमान देना चाहता है तो मैं उसे निराश कैसे कर सकता हूं आप धन्य है प्रभू धन्य तो आप है दीवी जो निरबेक्ष भाव से अपनी संतान का हिच चाहती है आपने दर्शन देकर इस भक्त की श्रद्धा और भक्ति का मान रख लिया है प्रभू मेरा आपको शत्षत प्रणाम तुम्हें जब भी मेरे दर्शन करने हो अपने मन में जहात लेना जए हो प्रभू की जए हो प्रभू की कल्यान मस्तू जए हो प्रभू की जए हो प्रभू की प्रभू की जए हो यह तुम किसे हाथ जोड़े हो प्रलाद भगवान विष्णु को गुरुदेव हमें भगवान विष्णु के दर्शन हुए आचायः प्रलाद आप भी दर्शन करना चाहेंगे गुरुदेव प्रलाद गुरु से उपहास नहीं करते और गुरु ही प्रभू का इश्वर का उपहास वड़ायत तो मिठ्या मत बोलो क्रोध मत कीजिये गुरुदेव मेरी कहने का ढंग संभवत आपको अच्छा नहीं लगा परन्तु असुर पाट तो यही है कि नारायन का कोई अस्तित्व नहीं कोई ब्रह्म नहीं कोई जगत-पिता नहीं स्रिष्टी का राजा हिरण कश्य भी सर्वशक्तिमान है मैं जानना चाता हूं कि प्रभू को नकारना क्या नास्तिकता नहीं नास्तिकता क्या अपने आप में अधर्म नहीं अधर्म क्या धर्म का उफास नहीं आचार्य धर्म का कोई सच्चा रूप है तो वो स्वयम ईश्वर है स्वयम प्रभू है अगर आप मेरी दृष्टी में भगवान विश्णु को प्रभू नहीं मानते और उनके स्थान पर असुरेश्वर को प्रभू मानते हैं तो ये प्रभू की सत्ता का उफा सुणाना ही तो ये वह तहीं कुछ हो तो अमने गुरुकुल की शिक्षा की अभेल ना की है गुरुकुल के मर्याध एस शिश्यों के सामने अपने गुरू का अपमान किया है कि अशुरेश्वर को प्रभू मानने से इंकार करके है तुमने राजा को चुनोती दी है। तुम्हें दंड मिलेगा। दीदी, आचारी शुरुत किर्ती भी तपस्वी रहे हैं। उन्हें भगवान विश्णू के तर्शन कैसे नहीं हुए। जबकि अबोद नन्य-नने बालकों ने साक्षात प्रभू को व्रिक्ष में अंदर विराजमान देख लिया। आचारी शुरुत किर्ती को मन उस समय भगवान में नहीं था। जस शुरद्धा और भकति से नन्य-नन्य बालकों ने देखा। वो श्रद्धा और भक्ति की आँखे आचारे के पास उस समय नहीं थी, इसलिए प्यासा कुई के पास जाकर भी प्यासा ही रहा यह क्या अचारे के लिए दुर्भागे की बात नहीं? इससे बड़ा दुर्भाग्य और क्या हो सकता है उमा कि साक्षात प्रभू ने स्वयम आकर उनके मन द्वार को खटखटाया परंतो अज्ञानवश ना तो आचारे ने उस आवास को सुना और ना ही अपने मन के द्वार को खूला अचारे के क्रोट का क्या परिणाम होगा दिदी वही जो प्रभू चाहते हैं ये तो तुम देखी रही हो उमा कि असुर लोक में केवल कयाधू ही है जो प्रहलाद को भगवान विश्नु के दूद्ध के रूप में जानती है कयाधू जानती है कि प्रहलाद ने प्रभू की भक्ती का संदेश लेकर असुरेश्वर के यहां जन्म लिया है और स्वैम हिरने कशप अहंकार के आधीन होकर इस संदेश को ग्रहन करने के लिए तयार नहीं है वो तो केवल अपनी विज़े के घमन में ही खोश हो रहा है तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया तेरी शरन में जो भी प्राणी आया उसका बेडा पार लगाया गंगा मैया गंगा मैया ये गंगा मैया बर गंगे जै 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 बर गंगे निर्बल का बल तेरा ये जल अमृत जैसा सब के लिए इस में नहा के तन निर्मल हो मन पावन हो जो इसको पिये दूबे कभी ना उस पाड़ी की नया जिसकी तू बन जाए खे वैया गंगा मैया आज तीनों लोकों में मेरी जै जै कार हो रही है सारी स्रिष्टी मेरी केवल मेरी तलवार के साय में सांस ले रही है सुर्ल असुर्ल गड़ किन्नर आकाश पाताल में कोई नहीं है जो मेरे सामने आकर मुझसे युद्ध कर सके इसमें कोई संधे नहीं है प्राणेश्वर कि असुरेश्वर होने के साथ साथ आप आज देवेंद्र भी हैं आपकी सभी मनों कामनाएं पूर्ण होती दिखाई दे रही है पर हमतु केवल एक ही इच्छा है जो आपसे दूर भागी जा रही है और वो है कंगा उसे आज तक आप असुलोग में ला नहीं सके हैं मातेशुरी अगर देवताओंने पिता श्री के साथ छल न किया होता तो आज गगा मैं असुलोग में अवश्य होती है इंद्र की बात छोड़िए सोयम परमपिता ब्रह्मदेव ने पिता श्री के साथ धोखा किया है नहीं वच्ष परमपिता ब्रह्मदेव को दोश मत दो क्यों नहीं आलाद सत्त कह रहा है ब्रह्मदेव कप्टी है परम्तु छल कितना ही बड़ा अंदकार का बादल बन कर चा जाए सोयर्य उसका भेदन कर ही देता है मैं फिर से आक्रमण करूंगा और गंगा को असुर लोग लाकर ही रहूंगा प्रानिश्वर कहो कयाधी कई दिनों से मेरा मन प्रहलाद को देखने को कर रहा है यदि आप मुझे आग्या दे तुम्हें गुरुकुल जाकर प्रहलाद से मिलाओं नहीं कयाधू गुरुकुल की परंपरा के अनुसार जब तक प्रहलाद शिक्षा प्राप्त नहीं कर लेता उस पर सिर्फ गुरु का अधिकार है माता पिता कर नहीं तुम वहाँ जाकर उससे मिलकर उसके प्रागती में बाधा मत बनो महरानी ठीक कह रही है कयाद अब तुम प्रहलाद को पुर्ण रूप से असुर बनने के बाद ही मिलो तो अच्छा है असुरेश्वर की जै हो आचारी शुर्ट कीरती राजकुमार प्रलहाद के साथ आपके दर्शनों की आग्या चाहते हैं आचारी को आदर सहित ले आओ प्रणाम राताश्री कल्याद मस्तू प्रणाम माताश्री प्रणाम प्रणाम पिताश्री आइश्मान भाव पुत्रे आइश्मान भाव प्रानमाता श्री प्रानमाता श्री गुर्देव आपको असमे प्रहलाद के साथ यहां देखकर बड़ा आश्चर्य हो रहा है असुराज आश्चर्य चकित तो आपके पुत्र प्रहलाद ने सारे गुरुकुल को कर दिया है वहाँ कोई विद्यार्थी ऐसी भाषा नहीं बोलता जैसी यह प्रहलाद इसके पास हर प्रश्ण का उत्तर है महराज और यह निर्भैता से अपने मन की बात बोलता है इसमें आश्चर्यता की क्या बात है हिरन कशप का पुत्र निर्भैता से ही बोलेगा हाँ पिताश्री मैं भी आचारे से यही कहता हूँ मुझे पूजय मदुचंदा रिशी ने यही सिखाया है किसी से बात करो निर्भैता से करो किसी से कहो निर्भैता से कहो गुर्देव अपने किसी बात से या अपने किसी कर्म से इसने आपकी अभिलना तो नहीं की न असुर राज मेरी नहीं अभिलना इसने आपकी की है यह गुरुकुल के अन्य विद्यार्थियों को बहकाता है नहीं पिताश्री मैं तो से पाठियों को प्रभु की सत्यता बताता हूँ और आचार्य कहते हैं कि मैं उन्हें ब्रहमित करता हूँ बुरुदेव कहते हैं कि विष्णु नहीं बल्कि आप सृष्टिके पालनहार है वो आपको भगवान मानने को कहते हैं पिताश्री क्या आप भगवान है मुझे पूजय मदुचंदर रिशी ने सिखाया है कि विश्णुई सब के भगवान है विश्णुई सब के ईश्वर है पहलाद सुना अपने सूराज दूसरे विद्यार्थी तो यहां तक कहते हैं कि प्रलाद ने उन्हें पेड में विश्णु के दर्शन करा दिये में औहसत्य नहीं कह रहा हूं पिताश्री विश्नु सर्वव्यापी है आप भी उनके दर्शन कर सकते हैं जहां चाहें वहां दर्शन कर सकते हैं मेरे सम्मुख, मेरे शत्रू की बढ़ाई कर रहे हो तुम नहीं पिताश्री, वो किसी की शत्रू नहीं, वो तो सब के रक्षक है, सब के पालनहार भी है नहीं, वो मेरा पालनहार नहीं है, मेरा रक्षक नहीं है वो मैं अपनी रक्षा आप कर सकता हूँ मुझे किसी की रक्षा की आवशक्ता नहीं है मैं अमर हूँ, अमर आप भटक गए हैं पिताश्री प्रहलाद तुम मेरे पत्र होकर मेरा अपमान करोगे नहीं पिताश्री, मैं आपका अपमान नहीं कर रहा हूँ तुम विश्रू का गुडगान कर रहे हो और असुर लोग में विश्रू का नाम लेना भी महापाप है चमा मांगो चमा मांगो इस समय तुम्हारी पिताश्री नहीं असुर लोग के असुराज तुमसे कह रहे हैं चमा मांगो चमा मांगो नहीं असुर राज विश्रू का नाम लेना अपराद है तो मैं ये अपराद बार बार करूंगा ओम विष्णवे नमाह, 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 ओम महाराणी सुमगी ठीक कह रही थी प्रहलाद में विष्णु का अंच है हाँ पिताश्री हम सभी विष्णु के ही तो अंच है सुना सुना तुमने ये दुष्ट क्या कह रहा है और कितनी निटरता से कह रहा है नहीं महाराज। थी थी बच्चा है। नहीं ज़नता कि क्या कह रहा है परं तुम्हारे गर्व में विष्णो का अश्पल रहा है उसे ही समाय कुर्देव किया बढलन के यु시죠 पिताश्री, आप पर क्रोध विजयी हो रहा है, आप इसे विश्नु का जाब करके दूर भगाईए, कहिए ओम विश्नवे नमाहा, कहिए पिताश्री, ओम विश्नवे नमाहा, कहिए नमाहा, कुम म विश्नवे नमाहा, कहिए नमाहा, तोक्राद्री, आप पिताश्री, प्रेलाद! नहीं, नहीं! युराज! ले जाओ इसे! और पंदीक्रामे डादो! वोई ये नहीं, माताश्रीम? प्रबुका जाख केजे! और आम विश्नवे नमहा, तो आम विश्नवे नमहा! प्रेलाद! प्रेलाद! दीदी! जिसका मुझे भै था? क्या होनी वही तो नहीं करने जा रही? क्या हिरन निकश्यप ने प्रेलाद को काराग्री में डालकर उसके अंत की और पहला पग नहीं उठा लिया हिरेने कश्यप की बुद्धी उसे उसी और अवश्य ले जा रही है उमा परन्तु हर कारी की संपूर्णता का फल भगवान सदा अपने हाथ में रखते है ये समझ लो कि हिरेने कश्यप के पापों का घड़ा भरना शुरू हो गया है ओम विष्णवे नमा ओम विष्णवे नमा ओम विष्णवे नमा प्रणा प्रभू प्रभू यो मैं क्या देख रही हूं ये कैसी लीला है पिता पुत्र की शत्रुता के दृशय को क्यों बढ़ा रहे हैं आप जो आपके मन में है उसे शीगरता से पूरा क्यों नहीं कर देते हिरेने कशप की चिंता और कुरूत बढ़ा कर आप उसे अधिक कश्ट क्यों दे रहे हैं जिस कारणवश आपने अपना अंश असूर कुल में भेजा है उस कार्य यग्य में पूर्ण आहुते क्यों नहीं डाल देते हे तीनों लोगों को पवित्र करने वाली गंगे तुम्हारा हर्दय वास्तों में वात्सल्ले भाव से छलचला रहा है यही कारण है कि सत्य जानते हुए भी तुम्हारा हर्दय असत्य रूपी उन घटनाओं को देख पसीच जाता है तुम यह क्यों भूल रही हो गंगा कि पाप का घड़ा जब तक ऊपर तक नहीं भरेगा तब तक फूटेगा नहीं वो जितने अत्याचार प्रहलात पर करेगा उतने ही पाप उसके नाम पर चड़ते जाएंगे उसे पाप करने दो दीवी तो क्या आप हिरिन कशिप से और ताड़नाए दिलवाएंगे प्रहलात को नहीं प्रभू मेरी ममता को इतना संता क्यों देना चाहते हैं संसार भर की ममता भरी मां धीरस धरो धीरस धरो ये यातनाए और अत्याचार उस काल रूपी रच्चु की गाठे हैं जो हिरन्य कशिप के गले में लगने वाली है तुम्हारी इच्छा की पूर्ती तो होगी किन्तो विधी का विधान भी तो पूरा होना आवश्यक है हिरन्य कश्प का क्रोध कयाधू के हिर्दे की पीड़ा सुमुखी और आलहात के मनों को मिलता हुआ सुख और पहलाद की यातनाएं यही तो उस विनाश की इस शिंखलाएं हैं जिसका नाम है हिरन्य कश्प ओं विष्णा वे नमा ओं विष्णा वे नमा ओम विष्ण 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 वे नमा विष्णू विष्णू चलिया विष्णू अच्छ माया पती को अपनी माया से भ्रामित करना चाहता है तो मैं भ्रामित होने वाला नहीं हाँ ओम भीशना वे नमा ओम वीशना वे नमा से निको जी महराच वाद कार दो असर टो ही को वाद कार दो असर टो ही को वाद कार दो आसे साथ तो ही कुछ को बाहँ है वाद को आतक्र दो वाद के अद्धस्थ वाद कार दो ही कार दो पन्याँ ए गंगा मैया तेरी शरण में जो भी प्राणी आया उसका बेड़ा पार लगाया गंगा मैया गंगा मैया निर्बल का बल तेरा ये जल अमर्त जैसा सब के लिए इसमे नहा के तन निर्मल हो मन पावन हो जो इसको पिये दूबे कभी ना उस पारी की नया जिसकी तु बन जाए थे वैया गंगा मैया जेरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया हिरन ने कशब का क्रोध कयाधु के हिरदे की पीड़ा सुमुकी और आलहाद के मनों को मिलता हुआ सुख और पहलाद की आतनाए यही तो उस विनाश की शिंखलाए है जिसका नाम है फिरन्ने कश्यब विनाश उस कप्टे विश्नु के कहने से क्या मेरा विनाश हो जाएगा महारा ने सुमुकी यदि आपकी कही बात यथार्थ भी है तो भी अंश अंश ही होता है यदि स्वैम विश्नु मेरा नाश नहीं कर सकता तो उसका अंश प्रहलाद मेरा नाश कैसे कर सकता है परन्तु प्रानिश्वर विश्नु ने अवश्य ही प्रलाद को किसी मायवी शक्ति की सहाइता प्रदान की है अन्यथा, शस्त्रों के प्रहार का इस तरो से प्रभावीन हो जाना किस-किस प्रहार को प्रभावीन करता है वो? मैं देखता हूँ महराज, आप उसे शमा क्यों नहीं कर देते? वो, वो तो आपका पुत्र है और महाराज तुम्हारे पती है कया दू क्या अपने पुत्र के हाथों अपने पती की मृत्य चाहोगी तुम छोटी मा सब कुछ जानते हो भी प्रहलाद को नस्ट करने के बजाए ज़िए आपने उसे बचाने के लिए मधुझधा रिशिक आश्रम का आशे ना लिया होता तो अब उसे तरलोक में कोई आश्रे नहीं देगा उसे आश्रे देगी मृत्यू केवल मृत्यू नहीं महाराज नहीं महाराणी सुमुखी लो कयादू ये तुम्हारे पुत्र के लिए भोजन है महाराद चाहते हैं कि आज माँ स्वयम अपने हाथों से अपने पुत्र को ये भोजन खिलाए हाँ कयादू भोजन लेकर कारग्रह में जाओ प्रहलाद की आत्मा कब से भोजन के लिए बेचैन है आओ कयादू ये लो ये विश है इस विश को अपने हाथों से इस भोजन में मिला दो हाँ और अपने पतिवरत धर्म का पालन करते हुए इस विशयले भोजन को अपने हाथों से स्वयम अपने पुत्र प्रलहाद को खिलाकर इस संसार को दिखा दो कि तुम अपने सुहाग के लिए अपने पुत्र तक का बलिदान दे सकती हो हाँ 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 आपस्थ हाँ हाँ मताश्री, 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 यह तुम्हारे पती की मनो कामना भीय का दू नहीं और अपने पती की मनो कामना को पूर्ण करना अर पत्ली का धर्म है तुम भी अपना धर्म निभाव का दू नहीं अज्या का पलन हो यह कैसी विवस्ता है आप अपनी संतान को मंता प्रदान करती है और मैं कैसी मां हूँ मैं मैं विश्द दे रही हूँ अपनी संतान को आप मोक्ष प्रदान करती है और मैं मैं अपने पुत्र को अपने हाथों प्रत्य प्रदान कर रही हूँ क्यादु भोजन ठंदा हो रहा है प्रणाम प्रभु क्यादु के हृदे की पीड़ा मुझसे सही नहीं चाती मा के हातों पुत्र को विश्ट देना ये तो मम्ता के साथ अन्याय है एक ऐसा अविश्वास चिसे कान सुनना नहीं चाहेंगे मातरी जाती के पलिदान का परिहास है ये मैं नहीं देवी वो हिरन्य कशब कह रहा है कयाधु को प्रहलात के भोजर में विश्ट मिलाने के लिए लीला तो आप ही कर रहे है प्रभू तो लीला को लीला समझ कर देखो गंगे कयाधु का परीक्षा काल है तो मैं क्या समझो प्रभू क्या हिरन्य कशब अपने मनोरत में सफल हो जाएगा क्या अपनी संतान को अमरित में दूद पिलाने वाली माता उसे विश्ट पिलाएगी आपकी उत्सुकता देखकर लगता है कि आप ये नहीं चाहती नहीं संदे परंतु प्रहलाद को अपने पिता हिरन्य कशब के पापों की वृद्धी का कारण बनना है देवी उनको तो परिक्षाएं और परिक्षाएं देनी पड़ेगी और परिक्षाओं में सफल भी होना पड़ेगा जब भक्त अपनी परिक्षाव में सफल होता है तो उसकी भगती का प्रकाश अधिक्ते जस्वी होता है और उनके कारण सांसारियों का भगवान पर विश्वास द्रिढ़ होता है अब जाओ और अपने हाथों से अपने बेटे को ये भोजन खिलाकर मेरे उस शत्रु विश्णु के अंश प्रहलाद का नाश करतो प्रानेश्वर प्रानेश्वर मुझ पर दाया कीजिए वयाद यही तंड है तुम्हारे अप्राधों का तुमने गुर्देव की आज्या की तुमने प्रहलाद पर अश्रू के संस्कार नहीं डाले तुम्हें अपने किये कर्मों का भल तुम मिलना ही चाहिए ना उठाओ उसे गंगा मैया प्रहलाद की रक्षा करना मेरा अंतियम प्रणाप्स विकार करो मां कि अपने हाथों से अपने बच्चे को विष्ण नहीं दे सकती बच्चा नहीं सपोला है वो जो संपूर असुर्लोक का नाश करने आया है परंतु मैं ऐसा नहीं होने दूंगा अलहाद आग्या सुरीश्वर पहलाद को किसी उचे परवत की चोटी से नीचे फैग दो जो आगे पिधा शीचे जो आगी है पिधा शीचे पिधाश्री प्राताश्री अलाद मुझे परवतों की सेर कराने अपने साथ ले जा रहे हैं आप भी साथ चलिए ला माताश्री अपरो क्यों रही हैं मैं सदा के लिए नहीं जा रहा हूं नहीं प्रहलाद तुम मच जाओ यह तुम्हें परवत से किरा डालेंगे तो क्या हुआ माताश्री यह लोग तुम्हें मार देना चाहते हैं माताश्री किसी के चाने से कुछ भी नहीं होता, जो भी होता है प्रभु के चाने से होता है, प्रभु ही सर्वशक्तिमान है, जन और मरण उन्ही के ही हाथ में है, वो जो चाहेंगे वही होगा माताश्री, आप भी प्रभु की शरण में जाए और कहिए ओम विश्नवे नमा, ब्रेलाण Samadham ड्रिलाण ड्रेलाण प्रेलाण हुआ ठीस हुआ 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 है महाराज की आग्या का पालन कीजिये ओम विष्ण वे नमा ओम विष्न वे नमा ओम विष्न वे नमा जताओको, उधा कर फेखडो बहाँ दो इस विष्नुन अभगो बाल झाल पिश्कषी नहीं यह संभो नहीं यह संभो हो ही नहीं सकता है कैसे माल्लु मैं पहार से तरे नीचे फेगे जाने के बाद भी यह बच गया कैसे बच जाता है ये, कैसे बगवान विष्णु जाने, फिर वही भगवान विष्णु प्रेलाज, मात उठा उसे प्रेलाज, ये असुरकुल का नाश करने के लिए जन्मा हे, पुत्र पिदा के हत्य कैसे कर सकता है? प्रेलाज, प्रेलाज! जातस यही दुरुवमृत्युहा जो जन्मा है उसका नाश तो हो गया ही माताश्री देख लिया सुन लिया कया यह जब तक जीवित रहेगा इसी भात यह अपनी विचली बातों के डंग मारता रहेगा मैं स्वयम इसका नाश ब्राता श्री यह क्या कर रहे हैं आप ब्राता श्री आप एक बालक पर प्रहार कर रही है वो भी तल्वार से प्रहार कर रही है एक एतनी हथे बालक पर होलिका तम इसे नहीं जानती मैं सब जानती हूं ब्राता श्री सब जानती हूं आप आप इस बालब प्रहलाद के जीवन का अंत करना चाहते हैं ना तो फिर आपके ये बहन पोली का किस दिन काम आएगे बस बस एक चिता तयार करने की अग्या दीचिए चिता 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 इसमें आश्चरी की ऐसी कौन सी बात है अरे क्या आप नहीं जानते मुझे वर्दान है मुझे अगनी नहीं जला सकते मैं आप सब के सामने इस बालब प्रहलाद को अपनी गोद में बिठा कर जलती चिता पर बैठ चाओंगी और उसके पश्चाथ उसके पश्चाथ उसके पश्चाथ असुरेश्वर के सारी चिंताओं को उस चलती चिता में नश्च कर दोगी परन्तु ये वर्दान ओ तो आपको संदे है तो देखिए परन्तु ये वर्दान ओड़ कि उसके पश्चाथ नश्चाथ अजिए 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 आजिए अजिए कर दिए तेरी जै हो जै हो जै हो तंगा भैया हे गंगा मैया तेरी शरण में जो भी प्राणी आया उसका बेडा पार लगाया गंगा मैया गंगा मैया निर्बल का बल तेरा ये जल अमरत जैसा सब के लिए इसमें नहा के तन निर्मल हो मन पावन हो जो इसको पिये डूबे कभी न उस पाणी की नए जिसकी तू बन जाए ठे वया गंगा मैया तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया बढला गंगी जै हो जै हो गंगा मैया कर रहे हैं आप आप एक बालक पर प्रहार कर रहे हैं वो भी तलवार से प्रहार कर रहे हैं एक निहत्य बालक पर अरे क्या आप नहीं जानते मुझे वर्दान है मुझे अगनी नहीं जला सकते मैं आप सब के सामने इस बालक प्रहलाद को अपनी कोद में बिठा कर जलती चिता पर बैठ जाओंगे असुरेश्वर के सारी चिंताओं को उस चलती चिता में नश्च कर दोगे परंतो ये आपको संदी है तो देखिए अगनी मुझे नहीं जला सकती देखा, देखा, अकनी हॉलिका को नहीं चला सकती अकनी हॉलिका को नहीं चला सकती परंतू, मेरी कोद में बैठा ये प्रहलाद महराज, अपनी बहन को रोकिये महराज, अपनी बहन को रोकिये महराज, उस पर दा कीजिये महाराज इस पर रहके जिये चेता का प्रबंद किया जाए चेता को आग लगाई जाए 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 जा वू मिष्न मेनमु तरहें? प्रहलाओ! प्रहलाओ! वू मिष्न मेनमु तरहें? झाल जिए जया की जडिए हुआ है यह आपके वर्दान के साथ कैसा फिरस्कार हो रहा है पुलीके परमपिता ब्रमा जी की अनुसार तुमने उनके वर्दान का दुरुपयोग किया है वर्दान का उपयोग अध्वा प्रयोग किसी के प्राणों की रक्षा के लिए करना चाहिए किसी के प्राण लेने के लिए नहीं अतैफ तुम्हें मिले वर्दान का प्रभाव नश्ट हो गया है प्राण बचाये प्रप्राम बचाये प्रप्राम बचाये किये हुए पापो का दंट तो भूगना ही पड़े गश्ट नहीं कि वर्व नहीं नहीं वर्या ट्रप्राम बचाये वर्प्राम कि अग्ड़ों पापोन जहीं अग्जरॉण कि प्राईर बचाये प्राम झाल झाल कि आल, दजल बता जैसा। प्रेलाईट। प्रहलाद, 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 तुम जीवित हो पुत्र, हाँ माताश्री, कहीं मैं, स्वापन तो नहीं देख रही, नहीं माताश्री, मैं जीवित हूँ, परंटु, परंटु, हो लिका, भगवान वर्दान अवश्य देते हैं माताश्री, परंटु, वर्दान का दुरुपयोग नहीं होने देते, वो अपने ही वर्दान की आहुती बन गई है, मा, तुमारे पुत्र के सर पर स्वयम प्रभू का हाथ है, पिताश्री, जान भूच कर, अपने ह अहम में भगवान को मानने से इंकार करते हैं, माताश्री, आप मेरी चिंता मत कीजिए, जब तक भगवान चाहेंगे, तब तक तक तुमारे प्रलाद को कुछ नहीं होगा, तुम सच कह रहे हो पुत्र, परंटु मैं मा हूँ ना, मा का हरीदे ही ऐसा होता है, मा अपनी संत अनर्थ सोच कहीं डर जाती है, तुम नहीं जानते पुत्र, जब जब तुम पर अत्यचार हुए है, तब तब तुम्हारी ये मा अपने प्रान त्याग चुकी है, मैं तुम्हें नहीं खो सकती, मैं तुम्हें नहीं खो सकती, प्रहलाद, मैं तुम्हें नहीं खो सकती, प और मृत्युदाता वही हैं, उनके अतिरिक्त और कोई नहीं है, उनके अनुमती के बिना एक पत्ता भी नहीं हिल सकता, वो चाहें तो एक शण में पूरी स्रिष्टी को मिटा दें, और वो चाहें तो एक शण में नहीं स्रिष्टी पैदा कर सकें, वो सर्वशक्तिमान है, इ तो फिर वो तेरे शत्रु क्यों बन गए ये उस लीला धर की लीला है वो स्वयम क्रिया है स्वयम करता है और स्वयम हमें सारी शक्तियां प्रदान करता है स्वयम ही छीन लेता है वो अवश्य पिताश्री के साथ कोई खेल खेल रहा है अन्यथा वो बार-बार मुझे क्यों ब नहीं तो कल वो जरूर मानेंगे माताश्री आप प्रभू की प्रातना कीजिये उनकी आखे शीग रही खुल जाएंगी और वो प्रभू की सत्ता के सामने अपना सिर जरूर जुकाएंगे गदा भी नहीं यह सिर किसी भगवान के आगे नहीं छुकेगा मैं तेरे भगवान का सर छुका के रहूंगा अपने सामने नहीं, नहीं, नहीं प्रेला, प्रेला, प्रेला रुप जाएए सौमी, रुप जाएए सौमी सौमी मैंने आज तक आप ही को अपना पर्मेशर माना है परंतु प्रालात के साथ घटी-घटनाए प्रतेक्स प्रामान बनकर सामने खड़ी है उन्हें देखकर और उनके बारे में सोचकर भगवान की अपार शक्ति के सामने अपने आप सिर जुक जाता है सौमी मेरी आपसे प्रात्ना है कि आप प्रालात पर दया कीजिए उसे अपना जीवन अपनी इच्छा अनुसार जीने दीजिए मानने दीजिए उसे अपने भगवान को आप इसे और दन मत दीजिए आखिर आखिर यह आपका पुत्र है चमा कर दीजिए चमा कर दूँ ताकि यह उस पाखंडी विश्रु को असुर लोक का स्वामी बना दे सारी असुर जाती को देवताओं और उनके भगवानों के सामने घुटने टेकना सिखा दे मेरी शक्ती, मेरा सामर्द, मेरे बल दौरा प्राप्त, मेरी सब लोकों पर विजए को व्यर्थ कर दे मेरा अरजित यश, मेरा अरजित नाम सब कमा दे जब तक मेरे शरीर में एक भी श्वास है मैं उस परमशत्र विश्णू के श्वास निश्वास को साधर रतया नहीं चलने दूँगा इस प्रहलाद को अपना अंश बोलता है न वो तुम देखना तुम सब अपनी आखों से देखना उसके इस अंश के साथ साथ मैं उस विश्णू को भी कैसे समाप्त करता हूँ विश्णू ये त्रिलोग विजेता हिरनकश अब तुझे चतावनी दे रहा है बचा सकता है तो बचा के दिखा अपने इस अंश को प्रहलाद की रक्षा कीजे प्रभू असुर राज ने यदि प्रहलाद की हत्या कर दी तो भक्तों की श्रद्धा और भक्ती का अस्तित्व संकट में आ जाएगा गंगे संकटों को निर्भय होकर जेलना ही तो भक्ती विश्वास और श्रद्धा है परन्तु कोई सीमा तो होती है प्रभू क्या हिरन कशब के पापों का घड़ा अभी तक नहीं भरा यदि भर गया होता तो हिरन कशब की जीवन लीला समाप ना हो गए होती तो क्या प्रहलाद को और कश सहने है पड़ेंगे क्या आप अपने प्रियव भक्त के लिए कुछ भी नहीं करेंगी जो होना है देवी वो तो होकर ही रहेगा विधी का विधान अटल है उसे मैं भी नहीं टाल सकता अर्थात आपके मुखार वरिंद पर चिंता मैं क्या करू प्रभू मुझसे नहीं देखी जाती प्रहलाद पर की गई यातना है प्रभू आप ही ने तो ब्रह्मदेव के माध्यम से असूर राज को वर्दान दिया था क्या आप उसे स्वेम निश्भल नहीं कर सकते नहीं ये क्रिया हिरन्य कशब द्वारा ही होगी और उसी की प्रतिक्रिया में होगा हिरन्य कशब का नाश ओम विश्णवे नमा ओम विश्णवे नमा बंद कर अपनी पक्वास यह जिसे तू नमनम कर रहा है बुला सकता है तो बुला ले उसे वो तुझे मरने से बचा सकता है तो आकर बचा ले मैं अभी तेरा जीवन समाप्त करता हूँ जीवन समाप्त करना और जीवन देना वो केवल इश्वर के हाथ में है, पिताश्री कौन इश्वर? कहा है इश्वर? वो सरवत्र हैं, यहां वहां, मुझमें, आप में, इन दिवारों में इस खंबे में भी है? जी हां तुझे तिखाई देता है? जी हां तो बुला उसे अपनी रक्षा के लिए मैं तुछ पर प्रहार कर रहा हूँ बुला उसे वो मेरे पास हैं पिता श्री मैं उनके चल्णों में हूँ अच्छा तो तू उसके चल्णों में है तो ले पहले मैं तेरे इश्वर को ही नश्ट किये देता हूँ विश्णो तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया कर दो कर दो एई गंगा मैया तेरी शरण में को भी प्राणी आया उसका बेडा पार लगाया गंगा मैया गंगा मैया voyez गंगा मैया व्रभर व्रगंपी निरभली आप तेरा ये जल अमर्त जैसा सब के लिए इसमें नहा के तन निर्मल हो मन पावन हो जो इसको पिये जूबे कभी ना उस पाणी की नया जिसकी तू बन जाए खे वैया गंगा मैया तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया मैशनौम्ल Опर तूपलया झाल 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 gestures माँ माँ प्रअल वत्स तुम इस ब्रह्म में क्यों पड़ गए जीवन मृत्य तो प्रभु की लीला है तुम्हारे पिता श्री को जितने दिन जीवित रहना था वो रह चुके अब उनके जीवन का अंत समय आ गया है नहीं मा नहीं इस अंत समय का कारण मैं ही हूँ वत्स तुम अपने पिता के पापों और अप्राधों को नहीं जानते क्या अपराद है उनका यही ना कि वो भगवान विश्णु को नहीं मानते इससे भगवान क्यों क्रोध करेंगे कब कहते हैं भगवान कि जो उनकी भक्ति नहीं करते उनको वो मार डालेंगे मा भगवान तो बड़े से बड़े अपरादों को भी शमा कर देते हैं तो मेरे पिताश्री के इस अपरात को क्यों शमा नहीं करते देवी मा एक पुत्र के सिर से उसके पिताश्री की छत्र जाया मत छीनिये मुझ भालक पर दया कीजिये मेरी प्रात्ना को सभीकार कर लिजिये उन्हें बचा लीजिये अमयया बचा लिजिये तुम तो ज्याने हो पुत्र जीवन के संबंधों को इतनी महत्वता नहीं देनी चाहिए ये संबंध चीज़ थाई नहीं ये तो जन्मों के साथ मिटते बनते रहते हैं इन संबंधों को अपनी भावनाओं से मत जोड़ो अब तक घटी घटनाओं को स्मरण करो जो आज होने जा रहा है क्या स्वैम तुमने ये नहीं चाहा था मैंने अपने पिटा शरी की मृत्यों कभी नहीं जाही थी मैं तो केवल उनको प्रभु के दर्शन कराना चाहता था उनके मन में भगवान की भक्ति भरना चाहता था परंतु सुना अपने माँ मेरे पिटाश्री की हध्या बगवान आज ही कर देंगे उन्हें बचा लीजे, माँ उन्हें बचा लीजे, मैं ही अप्रादी हूँ, मैं ही पापी हूँ, नाश करना है तो मेरा नाश कर दो, मेरे जीते जी ये हत्या हुई, तो मैं अब कभी नहीं जी सकूँगा माँ, कभी नहीं यह तुम क्या कह रहे हो? तुम स्वयम विश्नु अंश हो भगवान के बहुत प्रिय हो उनकी लीला को उसी दृष्टी से देखो तुम्हारे लिए तुम्हारे पिता की मृत्यू शोख है यह तुम्हारे पिता की मृत्यू नहीं वत्स एक श्राप से मुक्ति है इसके लिए भगवान को प्रणाम करो उनका गुंगान करो और उन्हें अपनी लीला करने दो प्राप है अजय एए एए! ए आसुरवजी ह्यनका श्यप उस्प पले ब्रह्मा का वर्दान था कि तू किसी कि ब्रह्मा की पुज़ से नहीं मरेगा तो भगोण नरु शिंग ब्रह्मा की पुज़्श से नहीं है यह नर्हे न पशुड़ नसुख है न ड़ैत इस समय न धिम है नराद, संध्या बेला है, तुझे अस्त्र से मारा जा रहा है, नशस्त्र से, तुझे नर्शिंग भगवान अपने नकों से मार रहे हैं, अर्षो नर्षो नर्याद नर्याद, तुझे नर्षो 31ार्ष, तुझे नर्षो ए जाओ सेंदोर्छ जए钓 में, ़र कर दिंदLook जाओ सो बमयों जाओ सेंदिन सेंदी कासओ स título भетр के बमयों जाओ स्मयर प्रुट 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 प्रुटृ प्रुट हे नरसिंग डेव आपका प्रुट्र hem संपूर्ण उन लोकों को शाम्ति प्रदान करने वाला आपका ये अलोकिक रूप हमने आज ही देखा है आपने इस दुष्ट हिरन्य कशप को मार कर इस ब्रह्मांद पर उपकार किया है हे दुखरता आप धन्य है आपको मेरा कोटी कोटी नमस्कार हे स्रिष्टी रचाइता हे परमात्मन हम सब आपके भक्त हैं आपके सेवक हैं आपका ये क्रोधित रूप देखने का हमारा सुभाव नहीं है और ना ही आपका ये भयानक रूप आपके कोमल और मंद मुस्कान सशुचोबित मुखार बिंद को शुभा देता है आपने अपनी लिला समाप्त कर दी है प्रभू अब आप हमें अपने शांत सुरुप के दर्शन कराइए है जगत पालक है रिपुदमन है सर्वगंसंपन है मुट्थी दाता है भय हर्ता आपके इस रूप को बार बार नमस्कार भय से मुक्त होने के लिए भक्तिजिन आपके इस रूप का सदस्मरण करेंगे आपने अपने भक्तों पर अपार दया की है अपने क्रोध को शांत कीजिए भगवन अपना विश्नु रूप दिखाकर हमें आनंदित कीजिए प्रभू भगवान के इस क्रोध का कारण तुम्हारे पिता थे एक तुम ही हो जो भगवान के क्रोध को शांत कर सकते हो प्रणाम दिन बंदू प्रणाम भक्त वत्सल प्रणाम परम्पिता अपने इस पूत्र पर पा करो मैं घोर असुर जाती में जन्मा एक अयोग्या अबोध बालक आप से हाथ चोड़ कर प्रातना करता हूं कि जिस असुर को मारने के लिए आपने क्रोध किया था वो मारा जा चुका है प्रभू इस जगत के कल्यान के लिए आपने बड़े सुंदर सुंदर अवतार ग्रहर करके अनेक प्रकार की लीलाएं की हैं मेरे पिता की इस संहार लीला से सभी को बड़ा सुख मिला है ब्रह्मा आदी सभी देवता आपके आज्याकारी हैं हम दैतियों की तरह ये आपसे द्वेश नहीं करते इनकी भी यही कामना है कि आप अपने शान स्वरूप के हमें दर्शन कराईये प्रभू आपने अपना कर कामल मेरे सिर पर रखा जो आपने ब्रह्मा जी, शंकर, लक्ष्मी जी, गंगा मया किसी के भी सिर पर नहीं रखा आप में छोटे बड़े का भेदभाव नहीं है आप ही सब की आत्मा हैं आप ही संपूर्ण जगत हैं इसके आदी में आप ही कारण रूप से थे और अंत में आप ही शेश रहेंगे तुम्हारा कल्यान हो, दैतिश्रेश्ट, मैं तुम पर अत्यंत प्रसन हूँ तुम्हारी जोई चाहो, मुझसे मांग लो आप वर्दान के लिए मुझे क्यों प्रेरित कर रहे हैं? क्या आप ये जानना चाहते हैं प्रभू? कि मुझमें आपके भक्त के लक्षन है या नहीं? यदि आप मेरी परिक्षा लेना चाहते हैं? परिक्षा उसकी ली जाती है, जिसके मन में कोई कामना हो तुम्हें तो इस लोग की क्या पर लोग की भी किसी वस्तो की कोई कामना नहीं है तो यही वर दीजिये मुझे प्रभू कि मेरे रदय में किसी भी कामना का बीज अंकुरित ही न हो प्रहलात मेरी प्रसंदता के लिए तुम्हे इस जन्मे असो लोग का ये सिहासन सम्हाल कर दैती अधिपती के सभी भोग स्विकार करने होंगे भोग के द्वारा पुन्य कर्मों के भल और निश्काम पुन्य कर्मों के द्वारा पाप का नाश करते होई समय शरीर का त्याग करके सारे बंधनों से मुक्त होकर तुम मेरे पास आजाओगे देवलोग में भी तुम्हारी कीर्ति का गुणकान होगा महेश्वर आप वर देने वालों के स्वामी है मैं आप से एक और वर मांग सकता हूँ मेरे पिताश्री अपने क्रोद के वेग को सहन करते असमर्थ हो गए थे उन्होंने आपके ईश्वर या तेज को भी नहीं जाना आपके सदा निंदा की आपका भक्त होने के कारण उन्होंने मुझपर भी क्रोद किया हे दीन बंधू मेरे पिताश्री को उस दोश से मुक्त कर दीजिए वच्स तुम मेरे सभी भक्तों के आदर्श हो यद्यभी मेरे अंगों का स्पर्ष होने से तुम्हारे पिता पूर्म रूप से पवित्र हो गए हैं तथा भी तुम उनका अंत्यष्टी संसकार करो तुम्हारे जैसी संतान के कारण उन्हें उत्तम लोगों की प्राप्ति होगी वच्स तुम अपने पिता के पत पर स्थपित हो जाओ तजिनर सुंभावतार शांताकार रूपधार सह में पहलाद पर दुलार प्रभु लुटा रहे धन्य वहललाट जिस पे तिभवन सम्राठ आज राज तिलक अपने शुब हाथ से लगा रहे पूलिका की गोद में जो अगनी बीच बैठा था उसको सिंभासन पर नाथ शी बिठा रहे भक्त और भगवान का पिता और संतान का निभा रहे हैं नाता राजा भक्त को बना रहे जीनो लोक भगवन का ये तो गानी बारे हैं तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया अजया आण कर दो आण कर दो कर दो कर दो अद्ग कर दो दो अद्ग कर दो यह गंगा मैंया तेरी शरण में जो भी प्राणी आया उसका बेड़ा पार लगाया गंगा मैया गंगा मैया ये गंगा मैया जरहर गंदी जय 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 जरहर गंदी निर्बल का बल तेरा ये जल अमर्त जैसा सब के लिए इसमें नहा के तन निर्मल हो मन पावन हो जो इसको पिये दूबे कभी न उस पारी की नया जिसकी तू बन जाए खे वैया गंगा मैया तेरी जय हो जय हो जय हो गंगा मैया तजनर सुंभावतार शांतातार रूपधार सह में पहलाद पर दुलार प्रभु लुटा रहे जन्य वहल लाट जिस पे तिभवन सम्राठ आज राज तिलत अपने शुब हाथ से लगा रहे ही जन्य वहलाद रहे स्ट्वावता रहे स्ट्वावता हिरन्य कश्यप के बाद प्रहलाद असुरों के राजा बने उन्होंने असुरों को भक्ति मार्क का दर्शन कराया प्रहलाद के बाद उनके पुत्र विरोचन राज सिंग हासन पर वैठे उनकी धार्मिक प्रवत्ति के कारण तामसिक असुरों में भी धर्म और भक्ति की भावना पैदा होना शुरू हो गई विरोचन के बाद उनके पुत्र बली समराड बने बली में असुरों का बल भी था और अपने दादा प्रहलाद की धर्म भावना भी भरपूर थी जब असुर समराड बली का राज्या भिशेख हो रहा था तब असुर कुल गुरु भारगो शुक्राचार्य पुना तपोबल अर्जित करने के लिए कठोर तपस्या में लीन थे और उनके तपस्या से प्रसंद होकर ब्रह्म देव उनके सामने प्रकट हुए भारगो प्रणाम पितामा तुम्हारी तपस्या सफल हुई जिस मनो कामना के लिए तुमने इतनी घौर तपस्या की हम उसे पूरा करेंगे वर मांगो पितामा मुझे संजीवनी मंत्र की सिध्धी का वर्दान दीजी भारगो संजीवनी विद्या और मंत्र से दूसरों का भला होता है अपना नहीं अपने भले के लिए कुछ मांगो विधाता मैं रिशी हूँ एक रिशी के जब तब नियम और संयम से प्राप्त सारे भल दूसरों के लिए ही होते हैं अपने लिए नहीं इसी प्रविर्ति के लिए ही तुम असरों के बीच रहते हुए भी स्रेश्ट रिशी बने रहे हो तुमने जो वर मांगा है उसके लिए तथास्तु प्रणाम ब्रह्मधेव गंगे देख मैंने पहले से अधित अपवल अर्जित कर लिया है मैं मृत शरील को फिर से जीवित कर सत्ता हूं मैंने वो संजीवनी विद्या और संजीवनी मंद्र प्राप्त कर लिया है जो तीनों लोकों में किसी के पास नहीं है बढ़ाई हो वत्स तुम मुझे बढ़ाई दे रही हो या शाप गंगे दिखावे के लिए ही सही अपनी वाणी में प्रसन्नता तो ला सकती हो ये तुम नहीं बोल रहे वत्स तुम्हारे मन के भावों का प्रतिबिम बोल रहा है तुम सदह यहीं सोचते हो ना कि तुम्हारी गंगा मैया तुमसे अपने पुत्रों जैसा व्यवार नहीं करती अन्यथा अपनी संतान की सफलता की प्रसनता किस मा को नहीं होती मेरे लिए तो तुम भी मेरी ही संतान हो तो अपनी संतान धेवताओं को जेदावनी दे दो उन्हें बता दो कि मैं कितना बलशाली हो गया हूं संतान को बल और शक्ति माही प्रदान करती है, माही संतान को मनुबल देती है जैसे मुर्तिकार मिट्टी को आकार देकर उसकी सुन्दर मुर्ति बना देता है उसी प्रकार मा अपने पुत्र को चरित्र रूपी आकार देकर उसे सुपुत्र बनाती है तुम मुझे सुपुत्र कहोगी या कुपुत्र संजीवनी विद्या का दुर उप्योग करोगे तो सुपुत्र कैसे कहलाओगे सुनो गंगरी मैं संजीवनी विद्या का उप्योग असरों के लिए केवल असरों के लिए ही करूँगा विश्णू में चल करके समद्र मंधन से निकले अमरित को केवल देवताओं में बंटकर असरों को अमर होने से वंचित कर दिया था मैं अपनी संजीवनी विद्या के माध्यम से असरों को अमर बना दूँगा वत्स तुम्हारी दृष्टी में क्या ही संजीवनी विद्या का सदुप्योग होगा यही सुनना चाहता था मैं यही तुम्हारे सब्दों की आढ़ में छिपी चेतावणियों को सुने अभ्यास्टा हो गया है मुझे गंगी चेतावणी और सावधानी में अंतर होता है तौह करता हूं गंगी समय आ गया है तुम्हा Gen 2kg को खोड़कर पाताद लोग में आने का और ये शुब घार मेरे ही हातों होगा ये शस्वी भवव पुत्र दीदी आपने भार्गव शुक्राचारे को ये शस्वी भव ऐसा अशिर्वत क्यों दिया उमा भार्गव शुक्राचारे की विजय में ही मेरा मनुरत छुपा हुआ है अर्थाग मेरा स्वर्ग लोग से नीचे अफ्तरित होने का समय आ रहा है समस्तस्रिष्टी के विकास और कल्यान के लिए मैं भी उतनी ही उत्सक हूं जितने भार्गव शुक्राचारे हैं पर नाम गुर्देव आयुश्मान भाग अखंड सवभाग्यवति भाग महाराज प्रहलाज के पवत्र विरोचन पुत्र बली मुझे खेद है कि असुरवंश रोमणी महाराजा हिरन्य कशप्ने जो अन्य लोकों में असुरूं का कीरती धोज लहराया था जिस अपार शक्ति से उन्होंने अपने शत्रों के दाथ खटे किये थे और देवताओं को अपना सर्च छुपाने के लिए सर्ग लोक से भाग जाने के लिए विवश किया था वो शक्ति वो किरती असुरूं का वो गर्व आज विलील हो गया है गुरुदेव मैं इसे तुम्हें पूरा करने के लिए नहीं कह रहा हूँ मुझे कोई उत्तर नहीं चाहिए उसमें तुम्हारा उतना दोश भी नहीं है भूल तुम्हारे पूरोजों ने की है लेकिन मैं चाहता हूँ कि तुम वो भूल मत दोहराओ राजा भली असुरूं का गुरूब होने के ना दे मेरा जो नाम असुरूं के साथ जुड़ा हुआ है मुझे उस नाम की और असुर्शत्री की जैजाएकार चाहिए अना जैसे मुझे उतनी ही टिड़ है जितनी देवताओं के छल कपड से जितनी विष्णू के नाम से महाराज हिरनकश्चप के राज्यकाल से लेकर आज तक जिस शक्ति को पाने के लिए मैंने कठोर तपस्या की आज वो शक्ति मेरे पास है अब मेरे होते हुए कोई भी असुर मरेगा नहीं यह आप क्या कह रहे हैं गुर्देव आप क्या असुरों को पिलाने के लिए अम्रित लाएं हैं यही समझ लो महाराज यही समझ लो समुद्र मंधन के समय तो देवताओं ने चल करके असुरों को अमरित पाने से वंचित कर दिया था परन्तु मैं अब मिरा चल किये देवताओं को असुरों के हाथों से पराजित होते देखना चाहूंगा शत्रू के रूप में देवताओं का सामना ऐसे अविनाशी असुर जो धाओं से होगा जिनका कभी नाश नहीं होगा नाश नहीं होगा अर्थात अर्थात असुर से न जीवित रहेगी कि देवता युद्ध में जिस असुल नुद्धा को मारेंगे मैं उसे फिर सजीवित कर दूगा ये कैसे संभाव है गुरुदेव कैसे संभाव है ये संजीवनी विद्या से जो विद्या मैंने स्वयम ब्रह्मा जी से प्राप्त की है महराज बनी तुम त्रिलोक विजयता बनने की तैयारी करो और अपनी सेना को एकत्रित करके स्वर्ग लोग पर आक्रमन कर दो जाओ मेरा आशिर्वाद तुमारे साथ है जो आग्या गुरुदेव जो आग्या विज युरुदेव थे ही राइल नाराय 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 प्रणा मुनिवर अरे ? निरत्ती क्यां बंद कर दिया ? अब सराओ निरित्य करती रहो करती रहो नहीं तो स्वर्ग लोक अधिपती के आनंद विलास में बादा पहुचाने के अपराद में राजा इंद्र मुझे ही दंडित कर देंगे और ये बाद भी सत्य है कि जब राज्य में चारों और शांती हो कहीं कोई कोला हल कहीं विद्रोह कहीं अशांती और विश्वट और युद्ध की आशंका न हो तो आनंद विलास तो होना ही चाहिए ये तो राजा और उसके सेना पतियों तथा सभासदों का अधिकार है है न महराज हाँ वो और बाद है कि उनके आनंद और विलास में उनके गुप्तचर और राजदूर इतने मस्थ हो जाएं इतने मस्थ हो जाएं कि उनका करतव्य निद्रा देवी की गोद में जाकर सोज कि उन्हें इस बात का भी पता ना चले कि उनका शत्रू कहां सिर उठा रहा है इसकी सेना आक्रमन करने के लिए स्वर्ग लोग के द्वार की और बढ़ती चली आ रही है कि इसके भाग्य फूटे हैं जो देव लोग को चुनोती देने आ रहा है सेना पती जी महराज मैं अभी जाके देखता हूँ ना रायन ना रायन देवर्शी इस अंतुरिक्ष में ऐसा कोई लोग नहीं जिस पर इंद्र ने विजर ना पाई हो किसी राजा में इतना सामर्थ्य और शक्ति नहीं जो हमें युद के लिए ललकारे वो कौन है वो कौन मूर्ख है जो अपना और अपनी सेना के संघार करवाने सुर्क लोग की तरफ आ रहा है महाराज की जय हो असुर राजबली अपनी असुर सेना के साथ आ रहे है तो फर युद का शंख पजा दो जो असुर राजबली अपनी जिवा बाहर निकाले चले आए देवेंद्र मेरी ये जिवा तुम्हारे रख का स्वाद चखने के लिए आई है अब स्वर्ग लोग पर तुम्हारा नहीं मेरा राज होगा मेरा राजबली का राज होगा साथान मैं तुम्हें और तुम्हारे इन समस्त देवताओं को बाताल लोग पहुचाने के लिए आया हूँ आक्रमर्ण आवर्ण तुम्हें बाताल व कर्भ़rock दोक बाताल गार्ण ग्द करना एह रहार ऑगारMiss गह एह! रूह! ऐूह वह वोग decided not! झाल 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 युदेव, वरुण देव, वरुण देव, अपने आपको सर्वश्रेष्ट समझने लगे हैं, इससे पहले के हंकार में आकर वो कुछ अनुचित कर बैठें, उन्हें ताड़ना चाहिए, प्रव्रु, नहीं तो वो अपने आपको सर्वशक्तिमान समझने लगें और ये आपका अपमान होगा, हे प्रम्हदेव, वे अज्ञानी हैं, परन्तो मेरे विचार में उन्हें थोड़ा दण्य देना आवशक है, हे महादेव, आप तो भली भाती जानते हैं, कि देवी गंगा ने उन्हें ख्रमा कर दिया है, फिर भी प्रभू, उनके अज्ञान का नाश करके, उनके अहंकार को मिटा कर, उन्हें सत्य का अज्ञान तो कराही दिजी, हे महादेव, हे ब्रह्मदेव, देवी गंगा ऐसी माँ हैं, जो अपनी संतान का बुरा और भला जानती हैं, और जो भूले भटको को उचित मार्क पर ला सकती हैं, तो हमें व्यर्थी चिन्ता ग्रस्थ होने की क्या आवशक्ता है? आप चिन्ता छोड़ दीजे रिशिवर, माँ अपनी संतान को बहगने नहीं देगी, मैं देवताओं को सत्य के दर्शन करा दूँगी. प्रडाम मा पिश्वरी. वाँ मा, तेरी लीला अप्रम पार है. अब राजा देविंद्र की सवारी आ सकती है. चलो, चल कर उनको सूचित करते हैं. हाँ. सारा प्रभुन पढ़िया हो गया, सब कुछ ठीक आ गया. अरे, यह लड़की यहां कहां से आ गई? देविंद्र की सवारी आने वाली है, चल कर इसको अठाते हैं यहां से. चलो, चलो. ए लड़की, यह राजमार्ग है. क्या है? राजमार्ग है, राजमार्ग. यहां राजा की सवारी आने वाली है. रास्ता छोड़ो. तोड़ू? यहां मैं क्या तोड़ू? यहां तो तोड़ने के लिए कुछ भी नहीं है, तुम्हारा सर तोड़ू क्या? लगता है, कम सुनती है, अरे कम क्या बिल्कुल नहीं सुनती है? फिर भी इसे रास्ते से अटाना तो पड़ेगा ना? देखो, यहां राजा की सवारी आने वाली है मारी जाने वाली है, कौन मारी जाने वाली है? मेरी माँ, तुम यहां से हट जाओ अच्छा, बैठ जाओ, वैसे तो मुझे नहीं बैठ ना था लेकिन तुम कहते हो, तो बैठ जाती हूँ, यह लो अरे, यह क्या समझ गई? देखो, तुम यहां से जाओ जाओ क्यों जाओ मैंने कहा ना यहां राजा की सवारी आने वाली है अच्छा ठीक है पहले मैं अपनी बकरी को घास खिला दू फिर चली जाओंगी अरे तुम अपनी बकरी को घास कहीं और ले जाकर खिलाओ तुम यहां से जाओ गाओ अच्छा वैसे तो मुझे गाना नहीं आता लेकिन तुम कहते हो तो मैं गाह देती हूं हमारे पास समय नहीं है अज समय नहीं है तो इसको स्वर्ग लोग से उठा कर फेको यहां से चलो चलो अरे यह तो कोई मायावेलर की लगती है चलो चल कर अगनी देव को बताते हैं चलो अरे तुम दोनो राजमार की सुरक्षा छोड़कर यहां क्या कर रहे हो हम तो राजमार की सुरक्षा का उतरदाईत वह निभा रहे थे परन्तु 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 क्या एक लड़की नहमें अपने हाथ से अंत्रिक्ष में उड़ा दिया क्या एक लड़की ने हाँ तुम्हें इसको भी हाँ तुम दोरों को हाँ एक हाथ से अंतरिक्ष में उड़ा दिया देव यह कोई साधरन लड़की नहीं है यह मायावी लड़की है मायावी मायावी वो देखी रास्ते के बीचों-बीच बैठी अपनी बखरी के साथ चलो मैं उसे अपने हाथ दिखाता हूँ चलो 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 देखा देव बकरी को घास के ला रही है आपको तो घास यह नहीं डाल रही है मेरा मतलब है आपको को मैत नहीं दे रही है यह लड़की यह उचा सुनती है अच्छा ए लड़की कौन हो तुम मैं भीलनी हूँ यह स्वर्ग लोग में क्यों आई हो अपनी बकरी को घास चराने पेचारी बहुत भूकी है पता है मैं असुर लोग भी गई और नाग लोग भी गई लेकिन इसका पेट ही नहीं भरा इसलिए यहां आ गई वैसे यह कौन है अरे इनको नहीं पहचानती यह अगनी देव है अगनी देव प्रणाम करें करती ॹा अगराम करना है तो आप मुझे प्रणाम कर सकतें मैं आपको आशरवात भी दूगी तो मुझे आशरवात दोगी जानती हो मैं कौन हूँ एक पल में सारे ब्रहमांड को आग लगा कर राक कर देने की शक्ति है मुझ में शक्ति भक्ति किसकी भक्ति नहीं शक्ति शक्ति जाओ जाओ यहां से मेरी बकरी का पेट भर जाए तुम एक खुच चली जाओंगी ठीक है हटाओ इस बकरी को हटाओ और उठाओ उस लड़की को तुम मुझे यह से नहीं उठा सकते तुम इतनी भारी हो तुझे मेरी शक्ति का अनुमान नहीं है हां है अभी तो तुमने कहा था कि तुम पूरे ब्रहमान को जलाकर राक कर सकते हो कहने से कुछ नहीं होता कर के दिखा आइक पूधा डीरे और तुम मिर दो जाने है वैसे ब्रहमान तुम दूर की बात है तुम अगर एक तिनके को भी जलाकर दिखा दो तो मैं मांझाओंगी ही हिसार कुनी टुम अबमान कर रही हो हम मैं तुम्हारा अपमान कर रही हूं मैं तो सिर्फ तुम्हे एक नहीं दिश्टी, दिश्टी तो मैं तुम्हे देता हूँ, देखो मैं इस तिनके को कैसे जला देता हूँ देवी, मुझे ख्षमा कर दो, आप निश्चे ही कोई सामान ने भीलणी नहीं है, आप अवश्य कोई भगवान का अंश है, मुझे ख्षमा कर दो तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया तेरी शरन में जो भी प्राणी आया उसका बेडा पार लगाया गंगा मैया जै गंगा मैया जै गंगा मैया जै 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 बहर हर गंगी निर्बल का बल तेरा ये जल अमृत जैसा सब के लिए इस में नहा के तन निर्मल हो मन पावन हो जो इसको पिये दूबे कभी न उस पाणी की नया जिसकी तू बन जाए खे बहिया गंगा मैया तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया मैस तिंगे को कैसे जलादे तंग कि देवी मुझे ख्षमा कर दो आप निश्चे ही कोई सामान ने भीलनी नहीं है आप अवश्य कोई भगवान का अंश है मुझे ख्षमा कर दो अगनी देव के अंकार के आप तो बुझ गए देव लोप में और भी तो देवता है महादेव वो भी अपना बलप्रयोग करेंगे देवी गंगा कभी तो उनका अंकार दमन करेंगी वो देखिए वायू देव स्वर्ग लोग के राजमार्क की ओर जा रहे हैं अगनी देवता ने भी इस लड़की को राजमार्क से नहीं हटा सके हां हो क्या देव आप तो परम शक्तिशाली है आपने बड़े बड़े राक्षासों को अपनी फूख से उड़ा दिया है आप इस लड़की को भी फूख से उड़ाईए ना अब ही उड़ाता हूं ए दड़की तुराजबाल से उड़ती है या मैं तुझे उड़ाकर सुर्ग लोग से नीचे फेग दूँ क्या सेग दूँ अरे यह सेखने क्लिए हैं ही क्या ना चूला है ना आग है क्या सेखू तेरा सेखू देव यह कब से मेरे सर के पीछे है बिखे न से इंकी एक भूख से पुरे ब्रह्मान में प्रलाय मत जाती आ सही बोल्रहा हो ना आ ड़ेğ, बड़े परवत, रेतका धेर हो जाते है, धेर जाते हैं, धेर क्या हो जाते हैं, बेर, कहां है बेर, बहुत भूक लग रही है देव, भूक दो मुझे भी लगिये है, पाढ देव, इससे अपनी शक्ति दिखाये ना, हाँ है लड़की, टेक मेरी शक्ती, मैं क्या क्या कर सकता हूँ मैं क्या क्या जाता हूँ झाल-खिया जितन की तुर सकता हमला शृब है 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 कि थnew यहाँ तरी आया सुछ कर संदा त disp optimize कि इnica का ज्या थम्या थिल्रिंग कि तूल-खिया झीश, टूल-भ्रिंग जह रता है उन्प कमेने हैं शुर icus रहुता है कि देखा मैंने समुद्र को कैसे प्रलेकारी बना दिया अब बोल तू मार्ग छोड़ती है या मैं तुझे अंतरिक्ष में उड़ा दूँ अवश्य छोड़ दूंगी महराज पर बोला ना एक बार मेरी बकरी घास खाले फिर मैं खुच चली जाओंगी नहीं अपनी बकरी को लेकर चली जा यहां से नहीं तो मैं तेरी बकरी को अंतरिक्ष में उड़ा दूंगा हां सुना नहीं तुमने तुम्हें बकरी चाहिए या नहीं जैसे प्रभू की इच्छा अभे प्राय प्रभू की इच्छा से ही तो सब कुछ होता है है न अगर प्रभू की इच्छा होगी तो तुम्हें इस बकरी को क्या इस चोटे से तिनके को भी नहीं उड़ा पाओगे मुझे चुनाती देती है जैसे प्रभू की इच्छा अच्छा वाहां वायुदेव वाहा तुम तो बड़े बलवा निकले इतनी शक्ति इतना सामर्थ्याएं तुम्हें कि एक छोटे से तिनके को नहीं उड़ा सके वाह वायो देव तुम्हें मेरा कोटी-कोटी प्रणाम देवी आपने मेरा अहंकार भंग किया है आप जो भी है आपको मेरा कोटी-कोटी प्रणाम आप मुझे एक शमा कर देजिए अच्छा तो आप भी खाली हाथ लोटाएं वायुदेव क्यों क्या है उस भीलनी में जो अगनी देव और वायुदेव जैसे बल्शाली देवता भी उसका पार नहीं पा सके ठीक है अब मुझे ही अच्छा अच्छा तो तु ही ए वो लड़की जिसे अगनी देव और वायी देव अपने मार्क से हटा नहीं सके कुछ कहा तुमने कया शक्ति है तुझ में तनिक मुझे तो दिखा क्या क्या खांँ यहां खाने के कि ननचे में यूदार के देदो ना किδώ में नौन का तिंका से तेरा निइभर जायगा एक अडे का अरिव वह तिंक्य देखने में छोटा सा लऔ लेकिन इस तिनके में बहुत शक्ती है पूरे स्वर्ग लोग के खाद्य पदार्त का निचोड है वो तिनका पता नहीं तुम वो तिनका उठा भी पाओगे कि नहीं तू मेरा हस्य कर रही है तू जानती है मैं कौन हूं इस नगरी का राजा हूं मैं क्या है स्वर्ग लोग का राजा हूं राजा इंद्र हूं मैं महाराजा इंद्र इंद्र महाराजा मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई मुझे शमा कर दीजिये राजा जी महाराज पर मैं क्या करूं मुझे बहुत भूख लग रही है और मेरे शरीर में इतनी भी हिम्मत नहीं है कि मैं वो तिनका उठा सकूं, आप मुझे वो तिनका उठा कर दे दीजे ना, आप तिनका उठाएंगे तो मैं आपको प्रणाम भी करोंगी, इसकी कोई आवशक्ता नहीं, ना ही आवशक्ता उस तिनके को उठाने की, तु एक काम कर। तु उस पेड की छाय में जाकर बैठ ते तरगलों के राजा है, एक राजा होके बिरनी का सपर्श करेंगे, नहीं महाराज, आप मुझे पापे न कीजिए, महाराज, आप मुझे बस वो तिन का उठा कर दे दीजे, मैं खोद यहां से चली जाओंगी, वो तिन का इतना प्यारा हो गया है तुझे, तो ले, मैं उठा क घर दिताम। महाराज लगता है तिनका लज्जा के मारे जमीन से चिपक गया है उठी नहीं रहा है महाराज यह आपने क्या किया आपने तो इस तिनके का अहंकार ही बढ़ा दिया अब तो वो अपने आपको आपसे भी ज्यादा शक्ति शाली समझने लग गया है वो तो यह समझ रहा है कि एक स्वर्ग लोग का राजा उसके सामने जुग गया महाराज यह आपने क्या किया एक तुछ तिनके की इतनी हिम्मत उठाकर काट देजिए इसकी गर्दन काट देजिए इसका गला महाराज एक तिनके की इतनी हिम्मत कैसे हो सकती है कि यह क्या माहराज आप एक भिलनी के सामने हाथ जोड़ रहे हैं आप निश्य ही कोई देवी है जो भिलनी का रूप धारण करके हमारा एहंकार नश्ट करने आई हैं कि अगर देवी आप अपना मूल स्वरुप धारन करके हमें करतार्द करें कर दो कद दो कि अपने मुख से अपने प्रशंत सा करना देवताओं को शोभा नहीं देता देवेंद्र इतने मद्मत हो गए थे अपनी विजय में कि मैया की आर्थी करना भी भूल गये क्षमा देवी क्षमा मैं सब देवताओं के ओर से भी आपसे क्षमा मांगता हूं हे देवी आपने हमें शिक्षा दी हमारा एहंकार तोड़ा इसके लिए आपकी सेवा में यह क्या हो रहा है देवी यह क्या हो रहा है अवशी ही शुक्राचारे अपने कार्यों में सफल हो गया है शुक्राचारे ओम आव्हमृम् ख्रॉवाशी मन्रत्शरी रे प्राणासंतू देवी देवी अम्रतं धां फ्रान संतु एही आत म्रथ तंथ ओ्राम् पीम् ड्रौ अस्मन नत्षरी ब्रानसंतु एही एही आत म्रथ तंथ एक मरंहीं को लगा समन नत्षि जँ जेवालन को ल asthma है वालास अंजहीं हम जाओको है को लगा समन नत्षिप जेवालन को ल टivenessो है पालर आट, पालर आटकी उसमान ऑथे, कर दिया जा, जा ही उत Дंग हाँ खाल toolbar संधाट लगषाट कारीश दीया थ संधाट लगषा लगषा मन पें हो आगदो झाल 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 विजजई पाव विजजई पाव विजजई पाव महराज बली जीवित हो गए महराज बली जीवित हो गए महराज बली की जीवित हो गए महराज बली की जीवित हो गए कुरू बली की जीवित हो गए बली की जीवित हो गए महराज बली की जीवित हो गए माराज बलिगा बुरू सुक्राचारि की तो किम गुट मोर्ण बलीगं बुरु शुक्राचारी की, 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 बुरु तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया